नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम Steel Design रिवाइज करने वाले हैं। Steel Design का रिवीजन सेशन है ये। क्विकली हम देखेंगे कि क्या हमने पढ़ा है अब तक और कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, कौन से टॉपिक्स को आपको एज इट इज याद कर लेना है। लेकिन यहां पर जो क्वेश्चंस होंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, हर टॉपिक से एसोसिएटेड काफी सारे न्यूमेरिकल बनते हैं, तो उस पर्टिकुलर पोर्शन को या जो कोड वाला पोर्शन है उसे एक बार फिर से हमें करना पड़ेगा कि कोड के जो प्रोविजंस है वो कैसे एप्लीकेशन में आएंगे। तो Steel Design को एक बार में हम पढ़ लेंगे, अभी तो रिवाइज कर लेंगे, फिर उसके बाद फिर उसके जो कोड के प्रोविजन है वो, वो हम अलग से एक बार फिर से करेंगे। Similarly it will be for RCC. तो फटाफट से Steel Design को रिवाइज करते हैं और उसके बाद कोड के प्रोविजंस जो हैं उनके लिए एक अलग सेशन रखेंगे हम। वो कोड के प्रोविजन यहां भी आ जाएंगे, वहां भी हम पढ़ेंगे उनको दोबारा से, ताकि कोड के प्रोविजन हमें अच्छे से याद रहें और उनके क्वेश्चंस कैसे आएंगे वो भी हम अच्छे से समझ पाएं। सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग। हाँ जी, सभी को नमस्कार। आपके बाकी मित्र जो हैं उन्हें भी आप बता दीजिए so that they can also join live. A very good morning to all of you. Let's begin. दोस्तों अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो अनअकैडमी ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए, जिससे कि अनअकैडमी के ऊपर जो भी सेशंस होते हैं वो आप लाइव अटेंड कर पाएं और साथ ही साथ में वहां पर जो Special Classes हैं, पेड क्लासेस हैं, वो भी सारी आप देख पाएंगे। अनअकैडमी के ऊपर अलग-अलग बैचेस चलते हैं एज पर जो जो एग्जाम्स आते हैं उनके अकॉर्डिंग। तो आप सबसे पहले अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा, गोल सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, और उसके बाद आप कोड यूज कर सकते हैं SANDEEP11 to get 10% instant off. हाँ जी, सभी को नमस्कार। हाँ जी, पेड क्लासेस में अभी बैच जो है वो कोई स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि एग्जाम आने वाला है अभी। लेट्स बिगिन, फटाफट से डिस्कस करते हैं दोस्तों।
चलिए लेट us discuss questions जो हैं उन्हीं टॉपिक को टच करेंगे अभी यहाँ पर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। काफी सारे दोस्त आ चुके हैं, बाकी वीडियो शो नहीं कर रहा है। बाकी वीडियो इसलिए नहीं शो कर रहा है दोस्त क्योंकि वीडियोस अपलोडेड नहीं थी, वो, वो था लाइव सेशंस। तो यूट्यूब ने अभी अपडेट लिया है, तो जिसमें आप चैनल के ऊपर जाएंगे, home section, videos, shorts, live, तो लाइव के ऊपर जा करके आपको पहले के सेशंस जो हैं वो दिखाई देंगे। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि बाकी वीडियोस नहीं आ रहे या फिर प्राइवेट हो गए हैं क्या, वो वहाँ मिल जाएंगे। न्यू कोर्स जल्दी स्टार्ट होगा, एग्जाम के बाद फिर से स्टार्ट कर लेंगे। हाँ जी, thank you so much everyone, let's begin. Steel versus concrete की बात करते हैं। ये चैप्टर जब, अ, स्टार्ट करते हैं, हम Steel Design पढ़ना शुरू करते हैं तब, तो steel और कंक्रीट के अंदर क्या फर्क है? Steel और कंक्रीट में बेसिक डिफरेंस एक तो ये है कि steel जो है वो कम अमाउंट ऑफ वेट के अंदर ज्यादा स्ट्रेंथ देता है। कम अमाउंट ऑफ वेट आप अगर लेंगे steel का तो वो ज्यादा स्ट्रेंथ देगा एज कंपेयर टू कंक्रीट। और इसके अलावा इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है वो कंक्रीट के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा होती है। अलग-अलग एप्लीकेशंस होते हैं इसके, इन्हें आप शीट्स की फॉर्म में यूज कर सकते हैं, इन्हें आप फ्रेम्स की फॉर्म में आप यूज कर सकते हैं। स्ट्रक्चर जो आपके पास है, फ्रेम्ड स्ट्रक्चर या फ्रेम्ड बिल्डिंग्स आप इसकी बना सकते हैं। जो भी आप वेयर हाउसेज देखते हैं, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स देख सक-, देखते हैं, उनके अंदर इसका इस्तेमाल होता है। आजकल घर के अंदर भी हम व्हीकल्स को पार्क करने के लिए या फिर स्टोरेजेस के लिए इनका यूज करने लग, लग गए हैं। इसके अलावा आप इनको ब्रिजेस के अंदर देखते हैं, जो स्टोरेज टैंक्स हैं इनके अंदर आप देखते हैं इनको, टावर्स, चिमनीज, इनके अंदर आप देखते हैं इनको। और आपको जो बात याद रखनी है अब उनके ऊपर फोकस करेंगे। सबसे पहली बात आ जाती है लोड्स की। तो लोड्स जो आप अगर बात करेंगे I S eight seven five, I S eight seven five आपको स्टैंडर्ड लोड्स के बारे में बताता है जो जो आपको कंसीडर करने हैं। 875 का पार्ट 5 है टोटल, टोटल 5 पार्ट्स हैं जिनसे रिलेटेड एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पार्ट फर्स्ट की अगर हम बात करें तो ये आता है आपका डेड लोड से रिलेटेड। फिर पार्ट 2 की अगर हम बात करें तो इम्पोज लोड, पहले डेड लोड आया, फिर लाइव लोड आया, फिर उसके बाद क्या हुआ, हवा चली, विंड लोड, फिर उसके बाद snow, and last one is, सबसे लास्ट में क्या हो जाता है, कुछ स्पेशल लोड्स आते हैं। तो आपसे एग्जाम में अगर पूछता है I S eight seven five part 3, तो आपको पार्ट थ्री के अंदर बताना है विंड लोड। ये आपसे ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछ सकता है वो बहुत ही सिंपल वाला कि Steel Design के लिए हम कौन सा कोड यूज करते हैं, तो I S eight zero zero हम Steel Design के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप? B I S, Bureau of Indian Standard via B S B Edge आप सर्च करेंगे। ये इतनी टर्म यूज करके आप अगर नॉर्मली सर्च करेंगे ना I S eight zero zero Google पे सर्च करेंगे तो पता नहीं कितनी सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी, उन पे कितना पुराना कोड पड़ा हुआ होगा। आप simple B I S via B S B Edge ऐसे करके फिर उसके बाद कोड का नाम अगर आप सर्च करेंगे तो इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स की वेबसाइट ही खुलेगी, वहां से आपको ऑथेंटिक लेटेस्ट कोड जो है वो आपको मिल जाएगा। उसकी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप सिर्फ एजुकेशन पर्पज और पर्सनल यूज के लिए अगर आप उसे ले रहे हैं तो। हाँ जी, सभी को नमस्कार। Let's begin. तो ये कोड अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। Steel Design के अंदर दोस्तों हमने बात की थी रोल्ड steel सेक्शंस क्या होते हैं, तो ये एज सच एग्जाम में डायरेक्टली आपसे नहीं पूछेगा, ये हमारी समझ के लिए है कि जहां पे भी आपको दिखता है कि रोल्ड steel जॉइस्ट है, रोल्ड steel कोई सेक्शन है, तो रोलिंग के प्रोसेस के थ्रू जो steel मैन्युफैक्चर किया जाता है वो रोल्ड steel सेक्शन कहा जाता है। उसके बाद अलग अलग शेप्स के अंदर हम steel को देखते हैं, जैसे I section हमारे पास आता है, चैनल सेक्शंस जो कि सी शेप के अंदर आपको नजर आते हैं, इसका टॉप मोस्ट पोर्शन को हम बोलते हैं flange, bottom most portion bottom flange हो जाएगा, बीच में जो पोर्शन आपको दिखाई देता है इसे हम वेब कहते हैं। सिमिलरली चैनल सेक्शन के अंदर ये टॉप फ्लेंज, ये बॉटम फ्लेंज और ये आपका वेब हो जाता है। तो आपको अगर क्वेश्चन में दिया हुआ होता है कि depth of web is this much, आपको थिकनेस ऑफ वेब दे रखी है और आपको विड्थ ऑफ फ्लेंज दे रखी है, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि कंपोनेंट की कौन से डायमेंशन की बात वो कर रहा है हमसे। Angle section easy to understand कि एंगल सेक्शन क्या होता है, एल शेप का होता है। टी सेक्शन नाम ही काफी है। उसके बाद आते हैं ट्यूबुलर सेक्शन। ट्यूबुलर सेक्शन जो आपके होते हैं सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का भी हो सकता है या फिर स्क्वायर या रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन का भी हो सकता है। बार जो हमारे पास होती हैं ये सॉलिड होती हैं और इनके क्रॉस सेक्शन भी स्क्वायर या सर्कुलर शेप के हो सकते हैं, रेक्टेंगुलर भी हो सकता है। बेसिक सा डिफरेंस फ्लैट के बीच में और प्लेट्स के बीच में वो ये है आपका कि प्लेट्स जो होती हैं और फ्लैट्स जो होते हैं इनकी थिकनेसेस तो कम ही होती है as compare to their other dimension, लेकिन प्लेट्स की विड्थ जो है वो 900 mm से ज्यादा होती है। फ्लैट्स किसको बोलते हैं? फ्लैट्स ऐसी प्लेट्स जिनकी थिकनेस 400 mm से कम है तो उनको क्या बोल देते हैं? फ्लैट्स बोल देते हैं। तो कई बार ये वर्ड हमें नहीं पता होता है, एग्जाम में आपको दिया हुआ होता है कि एक फ्लैट के डायमेंशन सो एंड सो है, तो हमें समझ में नहीं आता कि ये फ्लैट होता क्या है। तो फ्लैट बेसिकली एक प्लेट ही है जिसकी विड्थ बहुत कम है। आगे बढ़े अगर हम तो आयरन जो है इनसे रिलेटेड आपसे पूछा जाता है कि steel ऑब्वियसली आयरन का एलॉय ही है, तो उसी में आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि iron, carbon, chromium, copper, magnesium, nickel, silica, manganese, इन सब के कॉम्बिनेशन से आप फर्दर आयरन को यूज करके और एलॉय बना सकते हो, जिसमें steel जो है वो आयरन, कार्बन, क्रोमियम, इन सब का कॉम्बिनेशन बना करके हम steel बनाते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं डायरेक्टली कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछेगा। पिग आयरन ने कास्ट आयरन से कहा कि steel का कार्बन हाई, मीडियम, लो क्यों हो रहा है, तो रॉट आयरन ने बताया कि वो प्योरिटी की तरफ जा रहा है। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है कि which out of the following has least carbon content या मोस्ट कार्बन कंटेंट, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। तो आपको ये अगर सीक्वेंस याद है तो आप इजीली बता पाएंगे कि कौन से steel के अंदर कार्बन कंटेंट ज्यादा था, किसमें कम था। एग्जैक्ट वैल्यूज अगर नहीं भी याद है तो भी चल जाएगा। एक चीज आप एग्जैक्ट वैल्यूज में ये याद रख लीजिएगा बस कि अगर कार्बन का परसेंटेज 0.25 से कम है तो लो कार्बन वाला होगा, 0.25 से 0.6 है तो हाई मीडियम वाला, 0.6 से 1.4 है तो आप उसे हाई कार्बन steel बोलेंगे। कार्बन का रिलेशन बेसिक सा इतना होता है कि जितना ज्यादा कार्बन कंटेंट होगा किसी steel के अंदर, जितना ज्यादा कार्बन कंटेंट होगा उतनी ही डक्टिलिटी कम हो जाएगी और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ और हार्डनेस उतनी ही इंक्रीज हो जाएगी। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगी उसकी, हार्डनेस इंक्रीज हो जाएगी उसकी। ये आपसे ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चन में वो पूछता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो माइल्ड steel के अंदर लगभग 0.23% ऑफ कार्बन होता है और स्टेनलेस steel की अगर हम बात करें तो 18% क्रोमियम, 8% उसके अंदर निकल रहता है। Young's modulus of elasticity of aluminium and steel, इनके बीच में कंपैरिजंस आपसे पूछे जाते हैं। For all types of steel Young's modulus of elasticity होता है E for steel is 2 into ten raise to the power five M P A, 2 into ten raise to the power five M P A, ये आपको याद रखना है। इसका 1/3 अगर आप कर लेंगे तो एल्यूमिनियम के अंदर आ जाएगा। सिमिलरली फॉर इलोंगेशंस की अगर आप बात करेंगे, डेंसिटी की बात करेंगे, डेंसिटी एल्यूमिनियम की जो है वो steel के 1/3 हो जाएगी। 7850 केजी पर मीटर क्यूब steel की डेंसिटी होती है, एल्यूमिनियम का इसका 1/3 हो जाएगा। Modulus of rigidity 0.769 into ten raise to the power five M P A याद रखना है। पॉइजन्स रेशियो steel का इलास्टिक रेंज में भी प्लास्टिक रेंज में भी दोनों ही केस में आपको याद रखना है। इलास्टिक रेंज के अंदर 0.3, प्लास्टिक रेंज के अंदर 0.5 होता है। दोनों ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछा हुआ है या पूछा जाता है अक्सर। डिफ्लेक्शन की अगर हम बात करें तो डिफ्लेक्शन जो माइल्ड steel में आएगा वो एल्यूमिनियम के 1/3 के बराबर आता है। Young's modulus, sorry, coefficient of thermal expansion जो है वो steel और कंक्रीट का तो आपको पता ही है 1.2 into ten raise to the power minus five.
एल्यूमिनियम की अगर आप बात करेंगे तो 23 three into ten raise to the power minus six. ये कंपेरेबल से हैं तो इसीलिए इनको अच्छे से याद रख लीजिएगा आप। नेक्स्ट आगे बढ़े अगर तो ये सारे के सारे कोड्स जो है अपने आप में एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। हर साल इस स्लाइड से एक क्वेश्चन फिक्स्ड है, आता ही आता है, चाहे वो आपसे फाइन और कोर्स एग्रीगेट से रिलेटेड कौन सा कोड है, I S three eight three, जिसके अंदर चार जोन्स हमने बताए थे ना, zone one, zone two, zone three, zone four, ये एग्रीगेट से रिलेटेड। I S four five six eight zero zero ये आरसीसी के लिए, steel के लिए। थर्टीन फोर्टी थ्री आपके पास प्री स्ट्रेस के लिए आ जाता है, वन जीरो टू सिक्स टू आता है डिजाइन मिक्स के लिए, थ्री एट थ्री एग्रीगेट्स के लिए, और एट सेवन फाइव अभी हमने डिस्कस किया था। आवाज सभी को आ रही होगी, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज ये याद रखनी है, बेंडिंग इक्वेशन। जब भी बेंडिंग स्ट्रेसेस की बात करें तो बेंडिंग स्ट्रेसेस के अंदर आपको sigma by Y equals to M by I equals to E by R, sigma by Y equals to M by I equals to E by R, ये आपको बेंडिंग इक्वेशन बेसिक याद रखनी है। इससे आप बेंडिंग स्ट्रेसेस पता कर सकते हैं कि सिग्मा की वैल्यू को अगर आप कंपेयर करेंगे तो sigma will be equal to M by I into Y. जितना ज्यादा न्यूट्रल एक्सिस से डिस्टेंस बढ़ेगा, वाई की वैल्यू बढ़ेगी, उतना ही ज्यादा बेंडिंग स्ट्रेस आएगा। न्यूट्रल एक्सिस से दूर जाएंगे तो बेंडिंग स्ट्रेसेस बढ़ेंगे। बेंडिंग स्ट्रेस मैक्सिमम कहां पर आ रहा है? फ्लेंजेस के ऊपर आ रहे हैं मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस, इसीलिए फ्लेंज को डिजाइन किया जाता है किसके लिए? बेंडिंग के लिए। शियर स्ट्रेस की अगर आप बात करेंगे तो tau equals to F A Y bar upon I B. तो शियर स्ट्रेस अगर आप देखेंगे तो it is inversely proportional to width of the section. जहां पर सेक्शन की विड्थ ज्यादा वहां पर शियर स्ट्रेसेस कम लगेंगे, जहां पर सेक्शन के विड्थ कम वहां पर शियर स्ट्रेसेस ज्यादा लगेंगे। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेब को किसके लिए डिजाइन करते हैं, क्योंकि वेब के ऊपर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आता है, इसीलिए वेब को शियर के लिए हम डिजाइन करते हैं। ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। फिर उसके बाद दोस्तों आपको डेजिग्नेशंस पता होने चाहिए, नाम पता होने चाहिए कि I S L B three zero zero का मतलब क्या होता है। तो Indian standard light beam section होता है, फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। थ्री हंड्रेड जो है वो उसकी ओवरऑल डेप्थ है, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। I S M B Indian standard medium beam, ये आपको बस डेफिनेशंस जो हैं ये आपको पता होनी चाहिए, इतनी सी चीज है। जैसे चैनल सेक्शन की अगर मैं बात करूं, चैनल सेक्शन के अंदर <coughs> I S M C three hundred ये आपसे पूछा गया। I S M C three hundred के अंदर व्हाट इज थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड उसकी ओवरऑल डेप्थ होती है, Indian standard medium medium channel section. तो इस प्रकार के बस क्वेश्चंस आएंगे, इनको आप डेफिनेशन इनकी पूरी आप याद कर लीजिएगा। I S W B क्या है, Indian standard wide flange beam हो जाएगा। I S J B जो है वो इंडियन स्टैंडर्ड जूनियर बीम हो जाएगा। I S H B Indian standard heavy beam. अब नाम ही बता रहा है, ऑब्जेक्टिव में एक क्वेश्चन आया था which out of the following is the heaviest section, चार नाम दे दिए और उसके अंदर एक था I S H B, तो ऑब्वियसली I S H B इनमें से सबसे हैवीएस्ट सेक्शन होगा। एंगल सेक्शन, अगर एंगल के दोनों लेग्स अनइक्वल है तो अनइक्वल एंगल सेक्शन, इक्वल है तो इक्वल एंगल सेक्शन हो जाता है। एंगल सेक्शन के डायमेंशंस में एक चीज जो दे रखी, दो, दो दे, जो डायमेंशंस होती हैं फर्स्ट एंड सेकंड, वो तो दोनों लेग्स के डायमेंशन होते हैं, थर्ड जो लिखा होता है वो होती है उसकी थिकनेस। तो अगर आपको क्वेश्चन में पूछता है हंड्रेड हंड्रेड टेन में टेन क्या है, तो टेन इज द थिकनेस ऑफ जो प्लेट्स हम यूज कर रहे हैं इस एंगल को बनाने के लिए, उनकी थिकनेस है। फिर टी सेक्शन में I S H T Indian standard wide flange T section या फिर Indian standard long leg section आपके पास I S S T. Channel section हमने डिस्कस कर लिया। बॉक्स सेक्शन जब भी आपको कॉम्बिनेशन चाहिए हो, बिल्ट अप सेक्शन चाहिए हो, जैसे आप असेंबल कर रहे हैं, आप खुद चाह रहे हैं कि मार्केट के अंदर ऐसा सेक्शन अवेलेबल नहीं है कि जितनी हमें स्ट्रेंथ चाहिए, तो आप खुद वो सेक्शन डिजाइन कर रहे हैं, तो बॉक्स सेक्शन का उसमें यूज कर सकते हैं। बॉक्स सेक्शन होगा, कॉलम्स के अंदर जनरली ये यूज किया जाता है। ऑब्जेक्टिव में सेम एज इट इज यही एग्जांपल वाला क्वेश्चन आया था फ्लैट सेक्शन के लिए कि 50 I S F 8 के अंदर व्हाट इज 8, तो आपको पता होना चाहिए कि एक फ्लैट है, उसकी विड्थ जो है वो 50 एम एम है और उसकी थिकनेस जो है वो 8 एम एम है। एक फ्लैट है जिसकी विड्थ जो है वो एक फ्लैट है जिसकी विड्थ 50 एम एम है और उसकी थिकनेस 8 एम एम है। बस ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। Next, uniaxial tension test. Uniaxial tension test के अंदर आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जाते हैं उन्हीं के ऊपर फटाफट से चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है stress is directly proportional to strain कहां तक होता है, तो वो होता है ए पॉइंट तक, प्रोपोर्शनल लिमिट तक होता है। सिर्फ ए पॉइंट तक आपकी ये स्ट्रेट लाइन फॉर्म होती है। फिर ए बी जो है वो नॉन लीनियर है, स्ट्रेट लाइन नहीं है। बी पॉइंट वो पॉइंट है जहां तक अगर लोड लगाकर लोड हटा दिया जाए तो मटेरियल वापस अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में आ जाता है। C upper yield point, C dash lower yield point, yield point वो पॉइंट जिसके बाद मटेरियल में परमानेंट डिफॉर्मेशन आना शुरू हो जाता है। सी डैश से लेकर के डी डैश बहुत ज्यादा इलोंगेशन देखने को मिलता है आपको, कार्बन एटम्स की स्लिपेज होती है और उसके बाद एक बहुत ही ज्यादा इलोंगेशन देखने को मिलेगा सडनली उस पर्टिकुलर मटेरियल के अंदर। स्ट्रेसेस की वैल्यू लगभग उतनी ही रहेगी, स्ट्रेस जो उसमें आ रहा होगा वो उतना ही रहेगा, लेकिन यहां पर एकदम से बहुत ज्यादा इलोंगेशन आ गया जिसे हम क्या बोल देते हैं, यील्ड प्लेट्यू बोल देते हैं। इसके बाद डी पॉइंट के बाद फर्दर मटेरियल रेजिस्टेंस शो करता है इलोंगेशन को, तो इसमें स्ट्रेसेस बढ़ेंगे ज्यादा लेकिन उतना स्ट्रेन नहीं आ पाएगा। ई पॉइंट के बाद नेकिंग शुरू हो जाएगी और अल्टीमेटली फ्रैक्चर हो जाएगा मटेरियल का। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा आपसे, एक तो यही कि stress directly proportional to strain कहां तक होता है, Hooke's law is valid up to proportional limit, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। The strain at yield stress is about, yield stress के ऊपर यानी कि जब मटेरियल में परमानेंट डिफॉर्मेशन आना शुरू होता है जब मटेरियल में परमानेंट डिफॉर्मेशन आना शुरू होता है तो उस वक्त क्या होता है, 0.125% इतना अमाउंट ऑफ स्ट्रेन आ जाता है उसमें, या 0.00125 स्ट्रेन आ जाता है। उसके बाद अगर इस पॉइंट तक आप बात करेंगे कि यहाँ तक आते आते कितना स्ट्रेन आ जाता है, तो 1.5% या यूँ कह लीजिए कि 0.015, 1.5% बोले या 0.015 इतना स्ट्रेन आ जाता है, जो कि यहाँ के मुकाबले लगभग 10 से 15 गुना होता है। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछता है कि माइल्ड steel की प्रोपोर्शनल लिमिट कितनी होती है, इसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ कितनी होती है। यील्ड स्ट्रेंथ तो हमें पता है कि अगर 250 बोलते हैं तो 250 के आसपास ही है। फिर फ्रैक्चर स्ट्रेंथ 250 से लेकर के 300। इलोंगेशन, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है कि माइल्ड steel फेल होने से पहले लगभग कितना परसेंट इंक्रीज हो जाता है, तो लगभग 23 से 35% के बीच में इंक्रीज हो जाता है। बियरिंग स्ट्रेसेस ये तो हम पढ़ते ही पढ़ते हैं। परमिसिबल स्ट्रेसेस की अगर हम बात करें तो आप शॉर्ट में बस ये याद रख लीजिएगा कि अगर आपके पास कोई steel का सेक्शन है, वो अगर एक्सियल डायरेक्शन में उसके ऊपर लोड लग रहा है तो ए फॉर एक्सियल, अब वो एक्सियल चाहे बेंडिंग वाला हो चाहे एक्सियल कंप्रेशन वाला हो, अब एक्सियल चाहे वो बेंडिंग हो चाहे एक्सियल कंप्रेशन हो, सॉरी बेंडिंग नहीं, एक्सियल कंप्रेशन या एक्सियल टेंशन, एक्सियल कंप्रेशन या एक्सियल टेंशन दोनों ही केस के अंदर 0.60 FY। उसके बाद बी फॉर बेंडिंग, अब बेंडिंग में चाहे कंप्रेशन हो या टेंशन हो, तो माइल्ड steel पे जो आपने टेस्ट किया उसके टेस्ट से आपको उसकी यील्ड स्ट्रेंथ मिली FY, तो आप बोलेंगे कि 0.67 FY कंसीडर कर लीजिएगा, ये 0.66। फिर उसके बाद हम बात करते हैं शीयर स्ट्रेस की, और शीयर स्ट्रेस में भी कौन सा, एवरेज शीयर स्ट्रेस। तो एवरेज शीयर स्ट्रेस के लिए maximum zero point, maximum permissible stress की वैल्यू 0.40 FY है, और अगर मैक्सिमम शीयर स्ट्रेस के लिए मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू की बात करेंगे तो 0.45 FY है। और अगर बियरिंग स्ट्रेसेस की बात करेंगे, कॉलम बेस के अंदर बात करेंगे, तो वो 0.75 FY आपको याद रखना है। ऑब्जेक्टिव में डायरेक्टली यूज करवाएगा या इनडायरेक्टली क्वेश्चन में करवाएगा, 0.75 FY। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट आते हैं, इन्हीं की फॉर्म में इसे एक्सप्रेस करना, फॉर्मूले की फॉर्म में एक्सप्रेस करना, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वर्किंग स्ट्रेस अगर आपको बताना है तो कितनी उसकी यील्ड स्ट्रेस है अपॉन फैक्टर ऑफ सेफ्टी, कितना उसका एफ वाई यील्ड स्ट्रेस था डिवाइड किया फैक्टर ऑफ सेफ्टी से, तभी तो हमारे पास 0.6, 0.66 एफ वाई वो सारी वैल्यूज आ रही थी। तो इन्हीं को अगर हम देखें, ये सारी बातें जो अभी अभी हमने डिस्कस की हैं, इन्हीं की यहाँ पर ये वैल्यूज मेंशन्ड है, 0.66 F Y, 0.60 F Y, 0.40 F Y, 0.45। तो बस वो छोटी सी टेबल आपको याद रखनी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें परमिसिबल डिफ्लेक्शन गेंट्री गर्डर्स के अंदर या स्टील स्ट्रक्चर्स के अंदर अगर हम बात करें, सॉरी ये स्टील स्ट्रक्चर का है, गेंट्री गर्डर का बाद में आएगा। परमिसिबल स्ट्रेसेस अगर हम देखते हैं स्टील स्ट्रक्चर के अंदर, तो maximum permissible horizontal and vertical deflection W S M के अकॉर्डिंग स्पान बाय 325 दिया जाता है। ये स्टील स्ट्रक्चर्स वाले डिफ्लेक्शन है, आरसीसी वाले नहीं है। As per limit state method अगर क्रैकिंग आ सकती है या नहीं आ सकती, इसके अकॉर्डिंग वैल्यूज की बात करें। सपोर्टिंग एलिमेंट्स जो हैं are susceptible to cracking, not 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 susceptible to cracking, उस केस में स्पान बाय 300, अगर ससेप्टेबल टू क्रैकिंग है तो आपके पास स्पान बाय 360 आ जाता है। परमिसिबल स्ट्रेसेस गेंट्री गर्डर के अंदर अगर हम बात करें तो स्पान बाय 500, इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछता है कि एक इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड गेंट्री गर्डर है जो कि जिसके अंदर वेट लग रहा है 200 किलो न्यूटन का, जिसमें वेट लग रहा है 200 किलो न्यूटन का, तो उसमें परमिसिबल डिफ्लेक्शन कितना होगा अगर स्पान है 6 मीटर का। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि एक आपके पास इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन है 200 किलो न्यूटन, जिसका स्पान जो है वो 6 मीटर है, what is the permissible deflection? तो आपको ये याद रखना है 50 टन या फिर 500 किलो न्यूटन तक की लोड कैपेसिटी वाली जो क्रेन है उनके अंदर जो परमिसिबल डिफ्लेक्शन है वो स्पान बाय 750 है। तो आप कहेंगे कि वो स्पान बाय 750 है, स्पान बाय 750 है तो वैल्यूज पुट करिए, स्पान की वैल्यू 6000 mm डिवाइडेड बाय 750, तो आपके पास यहां पर आंसर आ जाएगा 8 mm। कंफ्यूज इसमें हो जाते हैं हम कि हम ये 50 टन वाला भूल जाते हैं, हमें लगता है 50 टन क्वेश्चन में दिया है 200, क्वेश्चन में दिया है 200 किलो न्यूटन, तो हमारे दिमाग में 50 टन चल रहा होता है और हम स्पान बाय 1000 यूज कर जाते हैं इस फॉर्मूले के अंदर, जबकि 50 टन या 500 किलो न्यूटन, ये 50 टन से अबव या 500 किलो न्यूटन से अबव यूज करेंगे। तो ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट फैक्टर ऑफ सेफ्टी, वही अभी हमने डिस्कस किया। एक्सियल स्ट्रेसेस के केस में अगर हम बात करें तो जो आपकी एफ वाई की वैल्यू थी उसे डिवाइड किया 1.67 से, तभी तो 0.60 एफ वाई आया था। अगर बेंडिंग स्ट्रेसेस की अगर हम बात करेंगे तो एफ वाई को डिवाइड किया था 1.5 से, तभी तो 0.60 एफ वाई आया हमारे पास, सॉरी ये 0.66। फिर उसके बाद अगर शियर स्ट्रेस की बात करें तो शियर स्ट्रेस के अंदर आपने 2.5 से डिवाइड किया अगर एफ वाई को, तभी तो 0.440 एफ वाई आया, एंड सो ऑन। नेक्स्ट आगे बात करते हैं डेफिनेशन की। डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है कि what is pitch distance, what, what is end distance, gauge distance, edge distance. Pitch distance होता है दो रिवेट्स के बीच में centre to centre distance, pitch distance in the direction of load. जिस डायरेक्शन में लोड लग रहा है उसी डायरेक्शन के अंदर दो रिवेट्स के बीच का centre to centre distance. Perpendicular direction में, जिस डायरेक्शन में लोड लग रहा है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में दो रिवेट्स के बीच का centre to centre distance, gauge distance. Edge distance जो है वो लोड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सबसे बाहर वाली रिवेट एंड से कितने दूरी पर है। एंड डिस्टेंस को बोलते हैं लोड की डायरेक्शन में सबसे लास्ट वाली रिवेट इस कॉर्नर से कितने डिस्टेंस के ऊपर है। बियरिंग स्ट्रेसेस का मतलब होता है कि कॉन्टेक्ट फोर्स, एक प्रकार की कॉन्टेक्ट फोर्स होती है। जैसे आपने एक प्लेट ये यूज की, दूसरी ये यूज की, इनके बीच में कोई फास्टनर यूज कर लिया। जब आप इसको खींचेंगे तो इस फास्टनर के इस सरफेस पर और आपकी प्लेट के ऊपर यहां पर एक तरीके के कॉन्टेक्ट फोर्सेस लगेंगे जिन्हें हम कहते हैं बियरिंग स्ट्रेसेस। अब ये फोर्सेस जो लगेंगे या स्ट्रेसेस जो लगेंगे ये प्रोजेक्टेड एरिया के ऊपर लगते हैं। इस पर टॉर्च अगर आप थ्रो करेंगे तो जो प्रोजेक्टेड एरिया होगा उस पर लगेगा। शियरिंग स्ट्रेसेस का मतलब कि दो पार्ट्स में वो तोड़ देता है। अब यहां पर शियरिंग स्ट्रेसेस कहां लगेंगे, इसके क्रॉस सेक्शनल एरिया के ऊपर लगेंगे। इस पे बियरिंग स्ट्रेसेस कहां लगेंगे, प्रोजेक्टेड एरिया के ऊपर लगेंगे। लैप जॉइंट कौन सा जॉइंट होता है, दो प्लेट्स को एक दूसरे के ऊपर रखा और जॉइंट कर दिया। Line of action of forces different है तो इसी कारण से इसेंट्रिसिटी इसके अंदर आएगी और एक शियरिंग प्लेन बनेगा, रिवेट एक जगह से कटने की टेंडेंसी बन रही है यहां पर। बट जॉइंट का मतलब है एंड टू एंड रख दिया। अब एंड टू एंड रखने के बाद एक कवर प्लेट यूज करेंगे तो सिंगल कवर बट जॉइंट, दो कवर प्लेट यूज करेंगे तो डबल कवर बट जॉइंट। हम कभी नहीं चाहेंगे कि जॉइंट फेल हो जाए, इसका मतलब हम चाहेंगे कि ये प्लेट और ये प्लेट इनकी जितनी स्ट्रेंथ है ना उससे ज्यादा स्ट्रेंथ इस कवर प्लेट की हो, मतलब thickness of cover plate should be greater than the greatest thickness of main plates. तो ये हम यहां पर ध्यान रखेंगे। फिर डबल कवर बट जॉइंट के अंदर एक प्लेट ऊपर एक प्लेट नीचे, दो कवर प्लेट यूज कर ली अगर हमने तो इसको डबल कवर बट जॉइंट बोल दिया। इसमें इसेंट्रिसिटी जो है वो हट जाती है, पूरा सेक्शन जो पूरा जॉइंट है वो एक यूनिफॉर्म बन जाता है, इसके सीजी के थ्रू ही लोड यहां से ट्रांसफर होगा। इसमें भी हम नहीं चाहेंगे कि, कि जो मेन प्लेट है इनसे पहले कवर प्लेट फेल हो जाए, तो इसीलिए हम कहेंगे कि कवर प्लेट्स की जो थिकनेस है वो ज्यादा होनी चाहिए एज कंपेयर टू जो मेन प्लेट की सबसे बड़ी थिकनेस है उससे भी। तो इसीलिए बोलेंगे थिकनेस ऑफ कवर प्लेट्स का जो सम है this plus this should be greater than जो मेन प्लेट की जो, अ, थिकनेस है उससे।
तीन प्रकार के हमें यहाँ पर कनेक्शंस पढ़ने हैं, रिवेटेड, बोल्टेड और वेल्डेड कनेक्शन। सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों रिवेट कैसे कैसे फेल होती है, तो रिवेट जो है वो एक तो बियरिंग में फेल हो सकती है, एक रिवेट शेयरिंग में फेल हो सकती है। रिवेट दो ही तरीके से फेल हो सकती है, शेयरिंग में मतलब इसका क्रॉस सेक्शन एरिया से यहाँ से कट जाएगी, बियरिंग में इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो सर्कुलर था वो इलिप्टिकल हो जाएगा, तो रिवेट ऐसे फेल कर सकती है। प्लेट कैसे कैसे फेल कर सकती है, प्लेट लोड की डायरेक्शन में अगर इसमें फेलियर आता है तो इसे बोलते हैं शियर फेलियर। अगर प्लेट स्प्लिट कर जाती है ऐसे दो पार्ट्स में ऐसे स्प्लिट कर जाएगी तो स्प्लिटिंग फेलियर बोलेंगे। अगर प्लेट का मटेरियल आगे ऐसे पुश हो गया फर्दर, प्लेट का मटेरियल मतलब ये रिवेट थी या बोल्ट था, फास्टनर था जो भी आपका, उसने प्लेट के मटेरियल को ऐसे आगे की डायरेक्शन में और ज्यादा पुश कर दिया यहां पर, तो बियरिंग फेलियर आ गया उसके अंदर। और क्या हो सकता है, टीयरिंग फेलियर। टीयरिंग और स्प्लिटिंग फेलियर में अंतर क्या है, जो टीयरिंग और शियर फेलियर में, शियर फेलियर में लोड की डायरेक्शन में फेलियर आ रहा था और टीयरिंग फेलियर के अंदर लोड हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है तो वर्टिकल डायरेक्शन में प्लेट के अंदर फेलियर यहां पर आ रहा है। तो अब इन सब में से ये पहले तीन फेलियर अवॉइड किए जा सकते हैं अगर रिवेट्स को हम यहां से एंड से दूर रखें, रिवेट्स को दूर रख देंगे तो ये तीनों फेलियर अवॉइड किए जा सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ हमें डिजाइन अगर करना होगा तो वो जो टीयरिंग फेलियर है या टेंशन फेलियर है उसके लिए डिजाइन करेंगे। प्लेट शियर में फेल हो सकती है, बियर में हो सकती है, स्प्लिटिंग में हो सकती है, टीयरिंग में हो सकती है, लेकिन इन तीनों फेलियर को हम अवॉइड कर सकते हैं by providing sufficient end distance. और रिवेट जो है उसको शियरिंग में और बियरिंग में हम फेल होने से बचाएंगे। तो हमारे डिजाइन के अंदर रिवेट की शियरिंग, बियरिंग और टीयरिंग जो है वो प्लेट की हम डिजाइन करेंगे। फिर उसके बाद रिवेटेड कनेक्शन के अंदर बात आ जाती है कि आपके पास रिवेट जो है इनकी वैल्यूज याद रखनी है आपको। पावर ड्रिवन शॉप रिवेट अगर है आपके पास तो एक्सियल टेंशन में, पावर ड्रिवन फील्ड रिवेट है तो एक्सियल टेंशन में कितना लोड कैरी कर सकती है या स्ट्रेस कैरी कर सकती है, और हैंड ड्रिवन फील्ड रिवेट है तो उस केस में कितना। आपको जो वैल्यूज याद रखनी है वो रखनी है इसकी शियरिंग और बियरिंग वाली, कि पावर ड्रिवन फील्ड रिवेट है या पावर ड्रिवन शॉप रिवेट है उनकी बियरिंग शियरिंग में कितनी स्ट्रेंथ होगी। पावर ड्रिवन शॉप रिवेट की बियरिंग में स्ट्रेंथ होगी 300 एमपीए और शेयरिंग में होगी 100। इन वैल्यूज को ऑब्जेक्टिव में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि इन वैल्यूज को कितने परसेंट से रिड्यूस कर देते हैं। इन वैल्यूज को 10% से रिड्यूस कर देते हैं हैंड ड्रिवन रिवेट्स के लिए, 10% से रिड्यूस कर देते हैं हैंड ड्रिवन रिवेट्स के लिए। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपसे पूछता है, सिंपल सा, वो ये है कि जो प्लेट के अंदर आप रिवेट को इंसर्ट करते हैं तो एक होता है आपके पास रिवेट का नॉमिनल डाया, एक होता है प्लेट के अंदर जो होल किया जाएगा, मतलब जिसे डायामीटर ऑफ होल कह लीजिए या ग्रॉस डाया कह लीजिए। तो ये ग्रॉस डाया कैसे पता करेंगे? अगर आपके रिवेट का नॉमिनल डाया 25 mm से कम या उसके बराबर है तो उस केस में 1.5 mm ऐड कर देंगे। अगर 25 mm से बड़ा है नॉमिनल डाया रिवेट का तो 2 mm आप यहां पर यूज कर लेते हैं। ये एक्स्ट्रा प्रोविजन जो प्रोवाइड किया जाता है वो क्यों प्रोवाइड किया जाता है? For the ease of installation. ये भी आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा था, इंस्टॉलेशन की आसानी के लिए हम करते हैं। इस पोर्शन को हेड कहा जाता है, ये टॉप मोस्ट पोर्शन को हेड कह देते हैं, ये शैंक होता है। The rivet is designated by its nominal dia. Objective में क्वेश्चन पूछेगा, rivet is designated by its nominal dia या शैंक का डाया, इसको शैंक बोलते हैं। आज तक ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन नहीं आया कि ये जो हेड होता है इसकी हाइट कितनी होती है और इसकी विड्थ कितनी होती है, फिर भी देख लीजिएगा 0.7 और 1.6 अगर फ्यूचर में हमसे क्वेश्चन पूछ ले तो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको डिजाइन की पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, क्या क्या चीजें याद रखनी है। रिवेट जो है उसकी शियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ कैलकुलेट करने के लिए सिंपली आपको ये करना है कि रिवेट शियर में फेल हो रही है तो रिवेट का आपको ये देखना है कि एक रिवेट थी और इस रिवेट का क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर मैं ये देखूंगा तो वो cross sectional area pi by four D square consider कर लिया। इतना एरिया है जो इसके फेलियर को बचाएगा। इस मटेरियल की मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू शियर के अंदर क्या है, वो सिग्मा एस लिख दिया। तो मतलब ये रिवेट जो है इस क्रॉस सेक्शन एरिया से इतना शियर का load, area into stress, load आ गया ना, तो इतना लोड जो है वो बियर कर सकती है शियर के अंदर। सिंपल। अब जितने नंबर ऑफ रिवेट्स है उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, तो इस तरीके से आपके पास शियरिंग स्ट्रेंथ आ जाएगी। फिर उसके बाद अगर हम बात करें बियरिंग स्ट्रेंथ की, तो बियरिंग स्ट्रेंथ के अंदर क्या करना है आपको कि इस रिवेट का प्रोजेक्टेड एरिया लेना है। प्रोजेक्टेड एरिया भी कौन सा, ये शैंक वाला। यहां पर आप टॉर्च थ्रो करिए, टॉर्च से अगर आप लाइट मारेंगे तो आपको ये प्रोजेक्टेड एरिया ये वाला दिखना चाहिए इसके अंदर। तो डी, ये डायामीटर वाला डी इंटू टी, ये D into T projected area आपको दिखना चाहिए, D into T thickness of thinner plate multiplied by bearing में इस मटेरियल की कितनी स्ट्रेंथ है, तो इतना लोड ये बियरिंग के अंदर ले पाएगा। सिंपल। तीसरा आता है, ये तो हो गया रिवेट की शेयरिंग के अंदर स्ट्रेंथ, ये हो गई रिवेट की बियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ। तीसरा होता है प्लेट जो है उसका फेलियर। अब प्लेट में आपको क्या देखना है, ये कोई प्लेट थी, इसके अंदर ऐसे रिवेट्स लगी हुई थी, मान लीजिए तीन रिवेट लगी हुई हैं, तो ये प्लेट ऐसे कट होगी ना टीयरिंग के अंदर, तो हम इसी सेक्शन को यहां पे खड़े होके अगर हम इसको देखेंगे, इसी सेक्शन को इस साइड से ऐसे ऑब्जर्व करते हैं, तो हमें ये कुछ ऐसा नजर आएगा कि ये जो तीन रिवेट्स थी ये कुछ ऐसी थी। अब कौन सा ऐसा एरिया है जो इसकी टीयरिंग को बचाएगा, इसे प्रोटेक्ट करेगा? यहां तो रिवेट्स है पहले ही होल कर रखे हैं, इसमें हमने इस शीट में पहले ही हमने होल्स कर रखे हैं, तो ये एरिया तो बचाएगा नहीं। ये जो मैंने आपको यहां पर हाईलाइट किया है या जो डॉट से शो कर रहे हैं, ये वाला वो पोर्शन है जो प्लेट की टीयरिंग को बचाएगा। तो वो एरिया कितना है, तो वो एरिया हो जाएगा, अगर टोटल विड्थ प्लेट की बी है, अगर प्लेट की विड्थ जो है वो बी है, इसमें से आपने diameter of hole, diameter of hole, diameter of hole, अगर आपने ये वाला डिस्टेंस डी के बराबर होगा, ये वाला डिस्टेंस डी के बराबर होगा, ये वाला डिस्टेंस डी के बराबर होगा, तो अगर आपने बी में से थ्री डी माइनस करके फिर आपने थिकनेस ऑफ प्लेट से मल्टीप्लाई कर दिया तो वो एरिया आ जाएगा जो उसे टीयरिंग में बचाएगा। और उस मटेरियल की टीयरिंग के अंदर एक्सियल टेंशन में जो क्षमता है कि कितना स्ट्रेस वो ले सकता है एक्सियल टेंशन में, उससे अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा कि ये प्लेट टीयरिंग के अंदर कितना लोड कैरी कर सकती है। चलें आगे, नेक्स्ट। तो यही बातें यहां पर लिखी हुई हैं। अब डिपेंड करता है किस टाइप का जॉइंट है, उस टाइप के जॉइंट के लिए उसे हम अप्लाई कर सकते हैं। अगर लैप जॉइंट है तो लैप जॉइंट के अंदर एक ही शियरिंग प्लेन बनेगा, प्लेट सिर्फ यहीं से ही कट, कट हो, जो रिवेट है वो सिर्फ यहीं से कट हो सकती है। अगर आपके पास डबल कवर बट जॉइंट आता है तो उस केस में दो शियरिंग प्लेन उसके बन जाएंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, दो एरियाज और आ जाएंगे। अगर आपको लिमिट स्टेट मेथड में पुट करना है तो लिमिट स्टेट मेथड के अंदर shear strength of rivets put करने के लिए आप यूज कर सकते हैं F U upon root three into one point two five. और डब्ल्यू एस एम अगर आपके पास है तो जो स्ट्रेसेस आपने अभी अभी याद किए थे, पावर ड्रिवन शॉप रिवेट के लिए बीयरिंग में तीन सौ, शीयरिंग में सौ, पावर ड्रिवन फील्ड रिवेट के लिए दो सौ सत्तर और नब्बे, हैंड ड्रिवन फील्ड रिवेट के लिए टू फिफ्टी एटी, वो आपको यूज करने हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फटाफट से। डबल कवर बट जॉइंट अगर, अगर हमारे पास आया तो उस केस में एक शियरिंग प्लेन यहाँ, दूसरा शियरिंग प्लेन यहाँ, इसीलिए हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे रिवेट्स जो है उनकी शियरिंग स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते वक्त, क्योंकि दो एरियाज यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। नंबर ऑफ रिवेट्स कितनी चाहिए, क्वेश्चन में ऐसे भी आए हैं, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम के अंदर आए हैं जिनमें आपको ये बोल दिया कि कोई सेक्शन है, उस सेक्शन के ऊपर टोटल लोड जो आने वाला है वो आ रहा है सिक्सटीन हंड्रेड किलो न्यूटन, और एक रिवेट है जिसकी शियरिंग के अंदर जो स्ट्रेंथ है वो है ट्वेंटी किलो न्यूटन, उसकी बियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ है फोर्टी किलो न्यूटन। तो कितनी रिवेट्स हमें चाहिए होंगी जल्दी से बताएं, कितनी रिवेट्स हमें चाहिए होंगी जल्दी से बताएं। हमें चाहिए होंगी, हम कहेंगे number of rivets will be total load कितना आ रहा है और एक रिवेट कितना बियर कर सकती है, तो रिवेट वैल्यू, और रिवेट वैल्यू जो होती है वो होगी minimum of these two. Rivet value जो होगी वो मिनिमम ऑफ दीज टू होगी। तो लोड टोटल आ रहा है सिक्सटीन हंड्रेड किलो न्यूटन और एक रिवेट अगर शियर में फेल कर गई तो वो फेलियर ही है ना उसका, तो रिवेट वैल्यू वही कंसीडर करेंगे, तो ट्वेंटी आपने ले लिया, तो आंसर हमारे पास आ गया एट्टी रिवेट्स।
सिंपल ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, 80 रिवेट्स। फिर उसके बाद एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट जब भी हम कैलकुलेट करते हैं तो एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट कैलकुलेट करने के लिए हम कहते हैं कि efficiency of joint will be the least strength of rivets in shearing and bearing, यानी कि रिवेट वैल्यू या फिर प्लेट की टीयरिंग स्ट्रेंथ। अब हम कहेंगे रिवेट फेलियर बहुत ज्यादा डेंजरस होता है, कोई वार्निंग नहीं मिलती, एकदम से टूट जाएगा और अनबटनिंग होगी कि अगर एक रिवेट फेल हो गई तो फिर उसके बाद ऐसा हो सकता है कि मल्टीपल रिवेट्स जो है वो फेल हो जाए, एक साथ बहुत सारे रिवेट्स फेल हो जाए। इसका एग्जाम्पल हमने पहले भी देखा है कि जैसे अगर लोड टोटल आ रहा है 10,000 किलो न्यूटन, लोड टोटल जो आपके पास आ रहा है वो आ रहा है 10,000 किलो न्यूटन, 10,000 नहीं चलो 1000 ले लेते हैं, 1000 किलो न्यूटन लोड आ रहा है और हमारे पास जो है वो 10 रिवेट्स हैं, 10 रिवेट, ये 10 रिवेट में से हर एक rivet individually 1000, 100 kilo newton load bear कर सकती है। तो अभी हमारा सेक्शन सेफ रहेगा। लेकिन अगर किसी कारणवश एक रिवेट भी फेल हो गई, अगर एक रिवेट भी फेल हो गई तो फेलियर से पहले तो ये सब मिल करके 1000 किलो न्यूटन की स्ट्रेंथ दे रहे थे। अब अगर एक फेल हुई किसी कारण से तो अब जो है वो हो जाएगी यहां पर माइनस हंड्रेड कर लीजिए तो 900 किलो न्यूटन बचा। अब एक्सटर्नली लोड आ रहा है 1000, ये अब बियर कितना कर पा रहे हैं 900, तो अब बाकी सारी रिवेट्स भी फेल हो जाएंगी। तो इसीलिए रिवेट फेलियर जो है वो ज्यादा डेंजरस होता है as compare to plate failure. तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि प्लेट फेलियर, रिवेट फेलियर जो है वो पहले हो। तो रिवेट्स जो है उनकी स्ट्रेंथ ज्यादा ही होनी चाहिए एज कंपेयर टू प्लेट। तो इसीलिए एफिशिएंसी जब हम बताते हैं तो कहते हैं least value of these rivet value and tearing. तो इनमें से लीस्ट खुद से ही यही मान लेते हैं अनटिल एंड अनलेस क्वेश्चन में ऐसा डेटा ना दिया हुआ हो जिससे कि इन दोनों में से कुछ लीस्ट आ जाए। Shear capacity obviously double cover butt joint में ज्यादा होगी क्योंकि ज्यादा एरिया कंट्रीब्यूट होगा ना वहां पे। शेयर के अंदर कैपेसिटी आप यूं समझ लीजिए कि चाहे बोल्ट है चाहे रिवेट है, एक आपके पास लैप जॉइंट था, एक आपके पास डबल कवर बट जॉइंट था, ऐसे कुछ। अब इस केस में रिवेट्स बना लेते हैं। यहां पे एक रिवेट ये थी और एक रिवेट यहां पे थी। अगर सेम अमाउंट ऑफ लोड लगेगा, अगर same P amount of load ही यहां पर आ रहा है और पी ही यहां पर आ रहा है, तो उस केस में शीयर में स्ट्रेंथ ज्यादा कौन सी रिवेट की होगी, आप ये पूछ रहे हैं। तो उस केस में आप ये देखिए कि ये जो पी लोड आएगा उसको लैप जॉइंट में तो सिर्फ और सिर्फ इसी एरिया को काटना है, शीयर ऑफ करना है, एक ही जगह उसको जोर लगाना पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पे उसे इधर से भी शीयर ऑफ करना है, इधर से भी शीयर ऑफ करना है, तो दो जगह जाकर के वो एक्ट करेगा, तो लोड यहाँ पर आकर के डिवाइड हो जा रहा है, तो इसकी स्ट्रेंथ जो है वो ज्यादा है। ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो दूसरे तरीके से समझ लीजिए। इसकी स्ट्रेंथ अगर शियरिंग में लिखेंगे हम तो कैसे लिखेंगे, pi by four D square, इसका एरिया जो शियर में काम कर रहा है, सिग्मा एस जो इसके मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू है इस रिवेट मटेरियल की, तो ये रिवेट इतना लोड बियर कर सकती है और एक ही सेक्शन है यहाँ पर, एक ही जगह से ये शीयर ऑफ हो रही है। इसकी अगर हम बात करेंगे तो शियरिंग में इसकी स्ट्रेंथ हम लिख सकते हैं कि pi by four D square, और ऐसे एरिया कितने हैं, एक एरिया यहां पर, एक एरिया यहां पर, दो शियरिंग प्लेन है तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर मल्टीप्लाइड बाय ये मटेरियल कितना स्ट्रेस ले सकता है, तो इसकी load carrying capacity in shear ज्यादा है as compare to lap joint. ठीक है, अब अगर हम बात कर रहे थे कि least value of shearing bearing of rivet and tearing of plate में से हम टीयरिंग ऑफ प्लेट को अगर मिनिमम ले लेते हैं तो इस तरीके से एफिशिएंसी का फॉर्मूला लिखा जा सकता है। गेज लेंथ के लिए अगर हम बात करेंगे, एक पर्टिकुलर रिवेट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो उस केस में G minus D by G into hundred, ये छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला याद कर लेना है। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में डायरेक्टली आपको दिया हुआ हो, फॉर्मूला भी पूछा गया है इंजीनियरिंग सर्विसेज तक में कि अगर गेज लेंथ या पिच लेंथ के लिए एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी हो तो क्या फॉर्मूला यूज करेंगे। एसएससी में भी आया हुआ है तो याद रखिएगा। न्यूमेरिकल आएगा तो सीधी सी वैल्यू पुट करनी है इसके अंदर, वो कैलकुलेट कर सकते हैं। चेन रिवेटिंग, डायमंड रिवेटिंग, इनसे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछता है? आउटर मोस्ट सेक्शन क्रिटिकल किसके लिए होता है? तो अगर लोड आएगा तो सबसे पहले इस आउटर मोस्ट के ऊपर अगर आएगा, इस तरफ से आएगा तो सबसे पहले इस आउटर मोस्ट पर आएगा। तो आउटर मोस्ट सेक्शन क्रिटिकल किसके लिए होता है? मेन प्लेट के लिए होता है। लोड आएगा तो सबसे पहले मेन प्लेट के इस सेक्शन वन वन पर एक्ट करेगा, फिर टू टू पर एक्ट करेगा, फिर थ्री थ्री पर एक्ट करेगा, फिर उसके बाद कवर प्लेट पे जाएगा। तो कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन थ्री थ्री होगा, फिर टू टू, फिर वन वन। तो मेन प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन आउटर वाले, कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन इनर वाले। ये आपको ऑब्जेक्टिव में ऐसे स्टेटमेंट फॉर्म में पूछता है। स्ट्रेंथ कैलकुलेट करनी जब भी आ जाए, मैं एक रैंडम एग्जांपल ले लेता हूं। स्ट्रेंथ कैलकुलेट करनी जब भी आ जाए तो कैसे स्ट्रेंथ कैलकुलेट करेंगे, आप उसे यूं समझिएगा कि अगर कोई भी जॉइंट है, मैं एक तरफ का जॉइंट बना रहा हूं, जैसे इसके नीचे एक प्लेट यहां पर यूज हो रखी होगी और एक प्लेट यहां पर ऐसे यूज हो रखी होगी, ये कवर प्लेट है जो बीच में आपको दिखाई दे रही है। इसमें अगर मैं कॉम्बिनेशंस की बात करूं, एक जनरल सा एग्जांपल ले रहे हैं हम, ऐसा कुछ चार बन गए। अब देखिए अगर मैं इसे बोल देता हूं कि ये सेक्शन आपका कौन सा वन वन, इसे मैं कह दूं section two two, section three three, section four four. Critical section for main plate is section one one, critical section for cover plate is section four four. ये हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब अगर मुझे यहां पर लोड कैरिंग कैपेसिटी बतानी हो कि section one one, section two two, section three three, four four, इनकी स्ट्रेंथ कितनी है, तो मैं एक एग्जांपल लूंगा यहां पर, strength of section three three for main plate. ये आपको लिख करके देखनी है कि क्या आप लिख पा रहे हैं, जल्दी से लिख के देखिए। Strength of section three three for main plate. Main plate के लिए अगर मैं थ्री थ्री सेक्शन की स्ट्रेंथ देखूंगा तो पहले तो मुझे खुद देखना होगा कि इस थ्री थ्री सेक्शन के ऊपर, इस थ्री थ्री सेक्शन के ऊपर कितने होल्स हैं, तीन है। इस थ्री थ्री सेक्शन की खुद की कितनी स्ट्रेंथ है, सबसे पहले तो ये देखेंगे कि थ्री थ्री सेक्शन की खुद की कितनी स्ट्रेंथ है। तो वो खुद की स्ट्रेंथ देखने के लिए आप क्या करेंगे, बी में से थ्री डी को माइनस करें, बी में से थ्री डी को माइनस करेंगे हम, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे इसे किससे, B minus three D into thickness of plate into जो एक्सियल स्ट्रेंथ है इस मटेरियल की जिससे ये प्लेट बनी हुई है। तो हमने वो क्रॉस सेक्शनल एरिया पता कर लिया। अब ये थ्री थ्री सेक्शन फेल कब होगा, जब इस थ्री थ्री सेक्शन तक इतना लोड पहुंच जाए जितना ये खुद बियर कर सकता था, प्लस इससे आगे तीन रिवेट्स और खड़ी हुई हैं जो उस लोड को रेजिस्ट कर लेंगे। जैसे दुश्मन ने हमला किया, जब दुश्मन ने हमला किया, जैसे दुश्मन ने हमला किया, आप जो खड़े हैं आप इस थर्ड लाइन में खड़े हैं, आपके पास तीन सिपाही हैं, तो ये तीन सिपाही जो हैं ये कब हारना शुरू होंगे? ये तब हारेंगे जब इनकी जितनी खुद की क्षमता है लड़ने की उतना, प्लस इससे आगे ये जो तीन सैनिक और खड़े हैं, ये जितने लोगों को या इनकी जितनी स्ट्रेंथ है, जब इन सब की मिलाकर के स्ट्रेंथ से ज्यादा अगर दुश्मन इधर आ जाएगा तब ये हारेंगे, तब तक नहीं हारेंगे। तो इसका मतलब इस सेक्शन थ्री थ्री पे खुद की स्ट्रेंथ कितनी, B minus three D into T into sigma A T, plus इसमें आप क्या कर दीजिए, इसके आगे तीन रिवेट्स और लगी हुई हैं। फटाफट से मैं सारे सेक्शन के लिए भी लिख देता हूं। सेक्शन वन वन के लिए अगर हम देखेंगे, अभी किसके लिए देख रहे हैं, मेन प्लेट के लिए देख रहे हैं। अभी हम किसके लिए देख रहे हैं, मेन प्लेट के लिए देख रहे हैं। सो मेन प्लेट के लिए सेक्शन वन वन पे अगर हम देखेंगे तो सेक्शन वन वन पे बी माइनस कितने होल्स प्रेजेंट है, एक ही प्रेजेंट है, तो B minus D into T into sigma A T, इससे आगे कोई रिवेट्स नहीं प्रेजेंट थी। सेक्शन टू टू पे अगर हम देखेंगे तो बी में से कितने होल्स में माइनस करूं टू टू की खुद की स्ट्रेंथ देखने के लिए, तो टू डी कर लीजिए into T into sigma A T. Section two two से आगे कितने रिवेट्स हैं, तो एक रिवेट है, तो इसे प्लस आर we कर देंगे। फिर सेक्शन फोर फोर पे अगर हम देखेंगे तो कितने होल्स प्रेजेंट है सेक्शन फोर फोर पे, B minus four D into T into sigma A T plus four four से पहले अगर मेन प्लेट के ऊपर ऐसे लोड आ रहा था तो फोर फोर से पहले कितने आपके पास रिवेट्स प्रेजेंट है, तो एक दो तीन और दो पांच और एक छह, सिक्स आरवी। इस क्वेश्चन में एक छोटी सी चीज और चेंज कर लीजिएगा कि बी जो है वो कवर प्लेट की थिकनेस है, और अगर एम मैं इसे बी एम से मेंशन कर दूं तो बी एम मेन प्लेट की थिकनेस है, तो आपको इसमें चेंज ये करनी है, बी की जगह बी एम लिख लेना है सारी, क्योंकि दोनों की थिकनेस, दोनों की जो मैंने यहाँ पर विड्थ है प्लेट्स की वो बहुत अलग अलग दिखा रखी है, मेन प्लेट की बहुत ज्यादा, कवर प्लेट की कम, तो इसीलिए इसे बी एम कर लीजिएगा। सिंपल। अब अगर कवर प्लेट की स्ट्रेंथ की बात करी जाए तो कवर प्लेट की स्ट्रेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये मैं क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया, ये डायग्राम दे दिया और आपको सिर्फ ऐसे बोल दिया कि सेक्शन थ्री थ्री पे बताओ कितनी स्ट्रेंथ होगी मेन प्लेट के लिए, तो हमें लिखना तो आना चाहिए ना कि कैसे लिखेंगे। बी में से पहले इसकी खुद की स्ट्रेंथ देखी, फिर इससे आगे कितने रिवेट्स हैं वो देख लिया हमने। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ऑब्वियसली ये दिया हुआ होगा कि रिवेट की शेयरिंग में स्ट्रेंथ इतनी, रिवेट की बियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ इतनी, तो मतलब उनसे हम रिवेट वैल्यू डिसाइड कर सकते हैं दोनों में से जो लीस्ट होगा, और फिर बी और डी की वैल्यूज आपको दे रखी होंगी थिकनेस की और इनकी, वो पुट करना है, आंसर आएगा हमारा। रिवेट वैल्यू होती है दोस्त कि एक रिवेट शेयरिंग में जब कट जाएगी, अब ये रिवेट थी आपके पास, ये रिवेट थी आपके पास। अब इस रिवेट पे मैंने इतना लोड लगाया, एक प्लेट ऐसे थी, एक प्लेट ऐसे थी। अब इतना लोड लगाया कि ये ऐसे अलग हो गया, शियर ऑफ हो गया, ये शियरिंग में। तो ये जो क्रॉस सेक्शन था इसके ऊपर लगा, तो ये रिवेट की शियरिंग के अंदर स्ट्रेंथ थी। दूसरा क्या हुआ कि इसका क्रॉस सेक्शन एरिया क्या है, सर्कुलर है। अब इसके ऊपर बहुत ज्यादा ऐसे इतना लोड लगा कि इसका क्रॉस सेक्शन एरिया सर्कुलर से अब इलिप्टिकल हो गया, तो वो बियरिंग के अंदर उसकी स्ट्रेंथ है कि मैक्सिमम कितना लोड वो बियरिंग में ले सकती है। रिवेट वैल्यू हम बोलते हैं कि रिवेट वैल्यू रिवेट की स्ट्रेंथ बता रहे हैं। तो रिवेट अगर शियर में फेल हो गई तो भी फेल ही है, अगर बियरिंग में फेल हो गई तो भी फेलियर ही कहा, कहा जाएगा उसको। तो रिवेट वैल्यू होती है मिनिमम ऑफ शियरिंग या बियरिंग स्ट्रेंथ उसकी। तो रिवेट की कितनी क्षमता है, क्लियर। बीएम इसीलिए ही लिया क्योंकि मेन प्लेट की स्ट्रेंथ बता रहे हैं, तो मेन प्लेट के एरियाज कंसीडर किए जाएंगे ना। इस मेन प्लेट को ऐसे साइड से देखेंगे कि मेन प्लेट में कितने होल्स हो रखे हैं, मेन प्लेट की विड्थ कितनी है, तो उसका एरिया ऑब्जर्व करना होगा हमें। चलो अब बात करते हैं कवर प्लेट के लिए। कवर प्लेट की अगर हम बात करेंगे तो कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन कौन सा होता है? कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन, ये आपकी कवर प्लेट थी, ये एक मेन प्लेट यहां से आ रही थी, ये एक मेन प्लेट यहां पे थी, इसके ऊपर और नीचे आपने ये कवर प्लेट्स यूज कर रखी होंगी। फिर ये फर्स्ट लाइन ऑफ रिवेट, ये सेकंड वाली, फिर उसके बाद ये थर्ड वाला, ये फोर्थ वाला, सिमिलरली चार यहां पर। अब आप ये देखिए कि कवर प्लेट के लिए लोड जो आएगा वो लोड कैसे आएगा। लोड सबसे पहले ऐसे आया, फिर ऊपर गया, फिर इधर आया। तो क्रिटिकल सेक्शन कवर प्लेट के लिए कौन सा है? क्रिटिकल सेक्शन कवर प्लेट के लिए है फोर फोर सेक्शन। तो इसीलिए P मैं फोर फोर अगर लिखूंगा तो वो कैसे लिखूंगा, P four four will be written as B minus four D, और यहां पर B की जगह B P use, cover plate के लिए हम बी सी यूज कर लेते हैं, minus four D into T into जो भी एक्सियल टेंशन में स्ट्रेंथ कवर प्लेट की दे रखी है। अगर मैं पी थ्री थ्री के लिए बात करूंगा तो वो हो जाएगा thickness, uh, width of cover plate minus three D plus three D into T into sigma A T plus, अब थ्री थ्री सेक्शन पे ऐसे लोड ऐसे आ रहा है, जब लोड इस तरफ से अब आ रहा है इसके ऊपर, तो पहले सेक्शन पे हमने कैलकुलेट कर लिया, थ्री थ्री पे अगर आएगा तो चार रिवेट्स थ्री थ्री सेक्शन से पहले प्रेजेंट होंगी। अब अब की बार लोड कैसे आ रहा है, ऐसे जा करके ऊपर से ऐसे आ रहा है, तो थ्री थ्री पर आते आते चार रिवेट्स पहले प्रेजेंट होंगी। फिर उसके बाद अगर मैं पी टू टू की बात करूं तो कवर प्लेट की जो विड्थ है उसमें से माइनस कर दीजिए, टू टू सेक्शन पर दो होल्स प्रेजेंट हैं, B minus two D into T into sigma A T टू टू की अगर हम बात करें तो width of cover plate minus two D into T into sigma A T plus, अब कितने रिवेट्स इससे आगे प्रेजेंट है, इससे आगे चार और तीन, सात रिवेट प्रेजेंट है। पी वन वन पे चलते हैं। Width of cover plate minus D into T into sigma A T plus one one से पहले चार और तीन सात और दो नौ। सेक्शन वन वन से भी तो लोड ऊपर जा सकता है, ऐसे नहीं जाता है ना दोस्त। ये प्लस नहीं है दोस्त, टी है, ये टी है, मल्टीप्लाई नहीं है, ये प्लस नहीं है, टी है। पीडीएफ मिल जाएगा इसका। पीडीएफ इरिगेशन का भी वैसे अपलोडेड था, लेकिन लेटेस्ट वाला आपको विद क्वेश्चंस वाला जो है वो भी मिल जाएगा, वो भी अभी इस सेशन के बाद साथ में ही प्रोवाइड कर देंगे। डन, आगे चले। D diameter of hole obviously. देखिए कवर प्लेट के अंदर सबसे पहले आप ऐसे समझ लीजिएगा कि एक किला है, आप राजा हैं उसके, वहां पर अटैक हो रहा है, आपको उसे सुरक्षित करना है। तो जब अटैक होता है तो सबसे पहले दुश्मन एकदम डायरेक्ट थोड़ी ना मेन जो है आपका फर्स्ट फ्लोर है उसी के ऊपर ही आ जाता है। पहले के किले का जो मेन गेट है वो मेन गेट से एंटर करता है, उसको तोड़ने की कोशिश करता है। अब जब मेन गेट से वो ऐसे आएगा, यहाँ तक जाएगा, फिर उसके बाद ऊपर, फिर इस तरीके से यहाँ पे। तो जब मेन गेट से दुश्मन आएगा तो सबसे पहले जो सबसे आगे यहाँ पर आपके सिपाही या सैनिक खड़े होंगे उन पे अटैक होगा, फिर उसके बाद इन पे, फिर इन पे, फिर इन पे, फिर इन पे, फिर उसके बाद वो अंदर एंटर कर चुका है, फिर उसके बाद वो सीढ़ियों से जाएगा फर्स्ट फ्लोर पे। फर्स्ट फ्लोर पे जाते ही सबसे पहले जो सीढ़ियों के पास खड़े हुए सैनिक हैं उन पे अटैक होगा, फिर नेक्स्ट पे एंड सो ऑन।
फिर उसके बाद आप बोलेंगे नहीं अगर बाहुबली हुआ तो, हाँ वही बस मैं यही वेट कर रहा था कि बाहुबली हुआ डायरेक्ट अगर आ गया तो फिर तो क्या ही कर सकते हैं। <coughs> फिर steel लगा दीजिए, टाइटेनियम लगा दीजिए, सब फेल होना ही है। न्यू स्केड्यूल यही है दोस्त, civil 101 पर सुबह पढ़ेंगे, शाम को प्रैक्टिस सेशन करेंगे। चलो आगे बढ़े। ये आई होप समझ में आ गया होगा आपको। एग्जाम में चांसेस हैं कि ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसमें ऐसे डायग्राम दिया हो और सिर्फ एक पर्टिकुलर सेक्शन का कोई पूछा हो, तो अगर आपने ये प्रैक्टिस कर रखा है तो समझ में आ जाएगा कैसे करना है। फिर उसके बाद एग्जाम में बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। देखो कोड के प्रोविजन ना वैसे बहुत भारी लगते हैं, लेकिन है बहुत सिंपल और बहुत प्यारे डायरेक्ट क्वेश्चन। मिनिमम एज और एंड डिस्टेंस कितना, चाहे आप बोल्ट के लिए बात कर लीजिए चाहे रिवेट के लिए बात कर लीजिए, ये वैल्यू सेम रहेंगी। एज डिस्टेंस जो है या एंड डिस्टेंस 1.5 टाइम्स ऑफ ग्रॉस डाया अगर आपके एलिमेंट्स जो हैं वो मशीन कट हैं। अगर आपने हैंड कट किया है या फिर <coughs> हैंड ड्रिवन एलिमेंट्स है तो उस केस में 1.7 टाइम्स ऑफ ग्रॉस डाया, कम से कम इतना एज या एंड डिस्टेंस इतना तो होना ही चाहिए। डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम डिजाइन करेंगे तो 2 ले लेंगे, लेकिन आप ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से 1.5 मशीन कट के लिए 1.7 आप यूज कर लीजिएगा हैंड कट एलिमेंट्स के लिए। फिर उसके बाद पिच, पिच से रिलेटेड बहुत सिंपल और बहुत ही प्यारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं। वो आपसे क्या पूछता है कि मिनिमम पिच ऐसे मेंबर्स के लिए जो कि कंप्रेशन में है, अगर आपको ये दिया गया है कि प्लेट की थिकनेस है 8 mm, तो उस केस में मिनिमम पिच कितनी होनी चाहिए। तो कंप्रेशन के केस में अगर आप बात करेंगे तो कंप्रेशन के केस में ये होनी चाहिए 12T या फिर 200 mm। और इन दोनों का भी क्या कंसीडर करेंगे, अगर आप ये कह रहे हैं कि मैक्सिमम पिच ज्यादा से ज्यादा इतनी दूरी पे रखिएगा, तो इन दोनों का आपको क्या अडॉप्ट करना होगा। जब आप किसी चीज का मैक्सिमम बताते हैं कि मैक्सिमम पिच, तो इनका मिनिमम लेना है आपको, तो मिनिमम ऑफ दीज टू, तो मिनिमम ऑफ दीज टू ले लीजिए, तो 12 इंटू एट या फिर 200, कितना आंसर आ जाएगा। सिमिलरली टेंशन का भी कैलकुलेट करके बताएं, 16T या 200, 96।
और टी यहां पर अगर दो प्लेट दे दी जाती आपको, एक प्लेट और 10 mm वाली दे दी जाती, तो थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट ही कंसीडर करते, थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट ही कंसीडर करते। नेक्स्ट टेंशन में भी बता दीजिए जल्दी से। टेंशन में अगर आपको कैलकुलेट करना होता तो मिनिमम ऑफ 16 टी या फिर 200 mm, 16 टी, 16 इंटू 8, 128 आ जाता। याद रह पाएंगे ये प्रोविजन? एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है आपसे, ये भी पूछ लेगा या न्यूमेरिकल पूछ लेगा, इतना छोटा सा न्यूमेरिकल। याद रखिएगा ये बात है मैक्सिमम पिच की। मिनिमम पिच तो 2.5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया कंसीडर करते हैं, मैक्सिमम पिच इतनी होगी। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछेगा कि अगर रिवेट हमने जो यूज की है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि रिवेट हमने यूज की है, उस रिवेट का क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि एक रिवेट हमने यूज की है, उस रिवेट का नॉमिनल डाया जो यूज किया गया वो 20 mm है, तो आप ये बताएं what is, two plates are joined through a lap joint using a rivet of nominal dia 20 mm, what is the maximum pitch if it is in compression, what is the min, uh, minimum pitch, minimum और मैक्सिमम पिच पूछ लेगा इस तरीके से आपसे। तो आपको मिनिमम पिच जो आपको बतानी है वो तो कम से कम कितनी बतानी है, पिच मिनिमम वाली जो होगी, इसे ऐसे वाले पी से डिनोट कर लेते हैं, पी जो मिनिमम होगा दैट विल बी 2.5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया, 2.5 टाइम्स ऑफ 20, 50 mm। तो ये पूरा एक क्वेश्चन भी पूछ सकता है आपसे। आपसे ये पूछ लेगा कि what is the maximum pitch of rivet, maximum pitch अगर इतनी रिवेट का नॉमिनल साइज है, और आपसे ये बोलेगा कि मिनिमम पिच कितनी होनी चाहिए। SSC je का एडमिट कार्ड आ गया क्या? दो तीन रीजन्स के लिए आ चुका है। आप एक बार एसएससी की वेबसाइट पे जा करके जो रीजन आपका है आप, अ, S S C dot nic dot in पे जाएंगे, फिर एडमिट कार्ड में जाइएगा तो वहाँ पे वेबसाइट्स खुल जाएंगी, जो आपका रीजन है उस रीजन पे जा करके क्लिक करिएगा और उसकी वेबसाइट पे चेक करिएगा, वहाँ पे मिल जाएगा आपको। मैक्सिमम ले रहे हैं तो मिनिमम क्यों कंसीडर कर रहे हैं? क्लास में बहुत डिस्कस किया दोस्त इसको। मैक्सिमम ले रहे हैं तो मिनिमम क्यों कंसीडर करेंगे?
जैसे एक बात सुनो, आपने कोई चीज़ परचेज करनी है, आप अपने घर वालों को बोलते हैं फ़ोन लेना है, कौन सा फ़ोन लेना है, अब आप बता नहीं रहे हैं डायरेक्टली कि फ़ोन लेना है, थोड़े पैसे लगेंगे उसके लिए। तो आपके घर वाले आपको क्या बोल देते हैं कि तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये मिलेंगे या उतना मिलेगा जितने का फ़ोन आया। आपके घर वाले आपको क्या बोलेंगे कि तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये मिलेंगे या उतने मिलेंगे जितने का फ़ोन आया। तो इट मीन्स दैट कि आपको क्या मिलेगा, मिनिमम ऑफ, मिनिमम ऑफ किसका मिलेगा कि जो फ़ोन का प्राइस है या फिर दस हज़ार। अब अगर आप दस हज़ार से कम का फ़ोन लेंगे, मान लीजिए आठ हज़ार का लिया आपने, तो अब आपको घर वाले क्या बोल रहे हैं कि मैं तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम से maximum fund allocated to you would be either the phone price और टेन थाउजेंड। तो आपने क्या कर लिया, इनका मिनिमम ही चूज किया ना, जब ऐसे बोला गया कि ज़्यादा से ज़्यादा इतने पैसे मिलेंगे तुम्हें। तो जब हम ऐसे बोलते हैं ना कि किसी चीज़ का मैक्सिमम से मैक्सिमम इतना हो सकता है, तो आपको इनमें से मिनिमम ही चूज करना होगा। अब आप बारह हज़ार का अगर फ़ोन लेने चले जाएंगे तो भी आपको मिनिमम इनमें से दस हज़ार मिलेंगे। पिज़्ज़ा आ गया, हाँ सही है। जब भी बेल बजती है तो सामने पिज़्ज़ा वाले भैया ही खड़े होते हैं। बहुत डर लग रहा है, पहली बार पेपर दे रहे हैं। डरने वाली क्या बात है इसमें, पहली बार दे रहे हैं, एकदम मस्त चिल होकर के जाएं। अगर मेहनत की है तो उस पर विश्वास रखिएगा, और सीमित संसाधनों के साथ अगर आपने तैयारी की है तो उसका कॉन्फिडेंस और अलग होता है कि हाँ भाई मैंने इतनी सिचुएशन, इतनी ख़राब सिचुएशन में या इतनी कम फैसिलिटीज़ में भी मैंने इतनी तैयारी अगर कर ली है तो डेफिनेटली मैं उसको और बेहतर तरीके से यूटिलाइज करने जाऊंगा वहाँ पे। सर आप मेरे क्वेश्चंस पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, आप भी मेरे क्वेश्चंस पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो इसीलिए मुझे भी बुरा लग गया। मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, आप उस पर क्यों नहीं ध्यान कर रहे हैं? दोस्त कई बार स्किप हो जाता है, कुछ और है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट। देखो एग्जाम टाइम में ना सिंपल सी बात सोच करके जाना, अगर आपने पढ़ा है तो आप आराम से आंसर कर पाएंगे, और अगर आपने पढ़ा है और आप आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब बाकी सबके साथ भी सेम ही हो रहा है। कंपटीशन एग्जाम है, रिलेटिव खेलना है, किसने ज़्यादा मेहनत की है वो सेलेक्ट होगा, सिंपल सी बात है। बाकियों के कंपैरिजन में किसने ज़्यादा मेहनत की है वो होगा। तो आपको पता है कि अगर आपने मेहनत अच्छी खासी कर रखी है तो आप डेफिनेटली एग्जाम में अच्छा ही परफॉर्म करेंगे। अब वो अच्छा परफॉर्मेंस ये नहीं होता कि टेक्निकल के सौ में से सौ ही आपके आ रहे हैं, टेक्निकल में बाकियों के हिसाब से आपके कितने आ रहे हैं वो आपको देखना है कॉम्पिटिशन एग्जाम में।
तो चिल मारना एकदम मस्त, टेंशन फ्री होके जाना है। बस आप ऐसे सोचिएगा कि आप कोई, जैसे वो मूवीज में नहीं दिखाते एक्शन मूवीज के हीरो हैं आप कोई, कि आपके पास टूल्स, बाहुबली का एग्जाम्पल ले लीजिए कि बाहुबली में आपको सबसे खराब हथियार भी अगर दे दिए जाएं तो कैसे युद्ध में आपको विजय प्राप्ति करनी है। तो वही चीज़, वही माइंडसेट लेकर के जाना है। जितना आपके पास संसाधन है इन टर्म्स ऑफ जो भी आपने अब तक सीखा है, जो भी आपका नॉलेज और जो भी एक्सपीरियंस है, उसको कैसे बेस्ट यूटिलाइज करना है। मान लीजिए आपकी तैयारी थी 60 टू 70%, लेट से 70% थी, तो आपको टारगेट यही करके चलना है। आपको खुद को एक आइडिया लग जाता है ना हमें कि भाई मेरी तैयारी जो है वो इतनी है लगभग, कि जितना पढ़ा पढ़ना चाहिए था मुझे उसका लगभग इतना परसेंट मैंने पढ़ लिया। सो लेट से कि 70%, आप में से मैक्सिमम लोग 70, 80, 90, 100 और उससे ऊपर भी निकल गए हैं, मुझे पता है, लेकिन मैं ऐसे दोस्तों की बात कर रहा हूँ जो मेरे जैसे हैं, एवरेज से एवरेज या बिलो एवरेज वालों की। तो 70% अगर आपने तैयारी कर रखी है तो आपको पता है कि मेरी 70% तैयारी है, तो दिमाग में यही होना चाहिए कि 70 तो मुझे करने ही करने हैं। अब मुझे उस 100 में से वो 70 वाला पोर्शन ढूंढना है, पहली चीज़ तो ये, तो वो 70 वाले पोर्शन को डील करना है। फिर उसके बाद जब टाइम बच जाएगा तब हम उस चीज़ पे फोकस करेंगे कि जो बचे हुए 30-20% जो रह गया उसमें और कैसे कर सकते हैं, कौन सी ऐसी कैलकुलेशंस हैं जो मैं कर सकता हूँ जिनमें मैं अब टाइम देकर कुछ और एक्स्ट्रा मार्क्स गेन कर सकता हूँ। <coughs> चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, तो पहली चीज़ तो हमने ये बात कर ली, अगर रिवेट्स हैं कंप्रेशन में है तो मैक्सिमम पिच जो है वो 12T या फिर 200 mm हो सकता है। अगर स्टैगर्ड रिवेट है तो इसका 50% इंक्रीज कर दो तो 18T या 300 mm हो जाएगा। अगर टेंशन में है तो 16T या 200 था, अब अगर स्टैगर्ड रिवेट दी हुई है तो 24T या 300 कर दो, इंक्रीज कर दीजिए आप यहाँ पर। Gauge length should not be more than 100 plus 40 या फिर 200 mm से ज़्यादा गेज लेंथ नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम एज डिस्टेंस जो है वो 12T एप्सिलॉन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जहां पर epsilon root of T two fifty by F Y के बराबर है। आपसे ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट्स पूछ सकता है, अगर एग्जामिनर थोड़ा सा निर्दयी निकला तो वो ऐसी चीज़ें स्टेटमेंट्स में पूछेगा, तीन स्टेटमेंट देगा, which out of the following specifications regarding the rivets are true. तो उनमें तीन स्टेटमेंट दे देगा। पहली स्टेटमेंट ये दे देगा कि आपको maximum pitch for a rivet in compression is 12T और 200 mm। सेकंड स्टेटमेंट आपको देगा कि maximum pitch for a rivet in compression is 18T और 300 mm if it is staggered riveting. तीसरा आपको दे देगा कि gauge length should not be more than 100 plus 40 या फिर 200 mm। Which out of the following are correct? All three are correct. Sir आप बिलो एवरेज होकर के भी मास्टर कैसे बन गए? पहली चीज़ मैंने ये मान लिया कि मैं बिलो एवरेज हूँ, फिर मैंने उस तरीके से सोचा कि एक बिलो एवरेज स्टूडेंट को क्या-क्या परेशानियां आ सकती हैं, कैसे उसे समझ में नहीं आती है चीज़ें, तो फिर उसको कैसे समझानी चाहिए ये चीज़ें। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है।
आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं next. Sorry, The maximum pitch provided in case of tack rivet when two angle section are placed back to back using gusset plate is 1000 mm in case of tension, less than 600 mm in case of compression. ये आपको याद रखना है। जब दो प्लेट्स को अटैच कर दिया गया तो उस केस में 32T या 300 mm। ऊपर वाले रिकमेंडेशंस जो थे आपके पास वो टैक रिवेट जब दो एंगल सेक्शन को प्लेस किया गया या फिर चैनल सेक्शन को प्लेस किया गया तो उन्हीं के लिए ये प्रोविजन वैलिड है सेम नीचे वाला प्लेट्स के केस में, जो आपको याद रखना है। फिर Unwin's formula objective point of view से बहुत ही फेवरेट सा क्वेश्चन बन जाता है कि अगर आपके पास एक प्लेट है जिसकी थिकनेस जो दी हुई है आपको, एक प्लेट है उसकी थिकनेस दी हुई है हंड्रेड नहीं सिक्सटीन एम एम दी हुई है, तो उस केस में नॉमिनल डाया ऑफ रिवेट क्या यूज किया जाना चाहिए? तो 6.04 इंटू रूट ऑफ 16, तो आप 24 एम एम अडॉप्ट कर सकते हैं। हाँ जी, बहुत ही बढ़िया। अगर सेंटीमीटर में टी की वैल्यू आप अगर एम एम में ना पुट करके सेंटीमीटर में पुट करें तो इसका वैल्यू आएगा 1.91। सेंटीमीटर में अगर पुट करना हो, क्वेश्चंस में सेंटीमीटर में दे रखा हो, या आपसे एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एसएससी में ये भी दिया हुआ था, ऑब्जेक्टिव में एक क्वेश्चन ये भी दिया हुआ था कि फॉर्मूला पूछा था आपसे अनविन्स फॉर्मूला का इन टर्म्स ऑफ सेंटीमीटर, तो 1.91 रूट टी। यहाँ पर तो ये फॉर्मूले में आप एम एम में पुट करेंगे 1.91 रूट टी सेंटीमीटर में। नेक्स्ट, अब एक आप जो पूछ रहे हैं सर ये कंफ्यूजन क्लियर कर दीजिए मेरे दोस्त, आप पूछ रहे हैं मिनिमम, अ, जो पिच है और मैक्सिमम पिच की बात कर रहे हैं, मिनिमम पिच और मैक्सिमम पिच की बात कर रहे हैं, तो वो मिनिमम पिच जो है वो 2.5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया, मैक्सिमम पिच थी 12 टी या 200। दो रिवेट्स को कम से कम कितनी दूर रखना है, तो ये तो मतलब क्या हो गया, मिनिमम पिच हो गई ना कि इतनी दूरी तो कम से कम रखो, कितनी रखो, 2.5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया के बराबर। दो रिवेट्स के बीच में ज्यादा से ज्यादा दूरी कितनी हो सकती है, ये तो थी कि कम से कम कितनी, ये है आपके पास कि ज्यादा से ज्यादा, इससे ज्यादा दूर मत रखना, तो मैक्सिमम पिच। तो इसकी बात कर रहे हैं कि 12T या 200, 16T या 200, डिपेंडिंग अपॉन वो कंप्रेशन लग रहा है या टेंशन लग रहा है। ये है आपके पास एज और एंड डिस्टेंस। एज और एंड डिस्टेंस का मतलब कि ये जो बिल्कुल सबसे लास्ट वाली रिवेट रखी जाएगी, ये एज और एंड डिस्टेंस कितना होना चाहिए। एक बार फिर से क्लियर कर लीजिए, मिनिमम एंड और एज डिस्टेंस, ये लास्ट वाले रिवेट कितने डिस्टेंस से होनी चाहिए, ये क्वेश्चन था। फिर बीच में जो रिवेट्स लगी हुई हैं उनकी बात कर रहे हैं कि पिच जो है वो कम से कम कितनी, ज्यादा से ज्यादा कितने। मैक्सिमम पिच में अगर टेंशन और कंप्रेशन मेंशन नहीं होगा तो कौन सा अडॉप्ट करेंगे, तो उस केस में आप 12T वाला अडॉप्ट करिएगा। अगर कोई ऐसा मेंबर है जिसमें रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस आ सकता है, उसमें टेंशन भी आ सकता है, कंप्रेशन भी आ सकता है, तो हम क्या कहेंगे, ज्यादा दूर मत प्रोवाइड करो। कंप्रेशन वाला कहता है 12T, tension वाला कहता है 16T, सबका मिनिमम लेना है तो सबका मिनिमम आ जाएगा 12T, वो अडॉप्ट कर लीजिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। ये वैल्यूज आई होप आपको याद हो गई होंगी, आगे बढ़ते हैं फॉरवर्ड। अनविन्स फॉर्मूला हो गया। For field rivet permissible stresses की वैल्यू को 10% से रिड्यूस कर लेते हैं, ये ऑलरेडी हम देख चुके। Permissible stresses in rivet under wind load condition, अगर विंड लोड्स लग रहे हैं सिर्फ, तो उस केस में आप 25% से स्ट्रेंथ को या जो रिवेट्स के अंदर जो वैल्यू आ रही है उनकी परमिसिबल स्ट्रेस की, उसको 25% से बढ़ा सकते हैं। Permissible stress in rivet under wind and earthquake, same he statement है वो। थिकनेस ऑफ कवर प्लेट अगर नहीं गिवन हो आपको, तो उस केस में thickness of cover plate five by eight times of main plate की जो थिकनेस है उससे कम नहीं होनी चाहिए, कम से कम इतनी तो हो, five by eight times of thickness of main thinner plate. फिर उसके बाद what are the assumptions in design of riveted joint, तो अजम्पशन सारे ध्यान से पढ़ लेने हैं, नीचे लिखा होगा ऑल ऑफ द अबव, तो अगर सारे अजम्पशन सही हैं तो ऑल ऑफ द अबव आप टिक कर दीजिएगा, ऐसा ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपसे पूछता है। ग्रिप लेंथ जो है लिमिट स्टेट मेथड के अंदर, ये जो ग्रिप की लेंथ है 5 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और 8 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डाया से ज्यादा नहीं होनी चाहिए लिमिट, uh, वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर। Most important consideration, G minus D into T into F T should be less than equal to N into R V. इसका मतलब है कि रिवेट फेलियर नहीं होना चाहिए। इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है कि रिवेट फेलियर नहीं होना चाहिए, टेंशन के अंदर जो स्ट्रेंथ है वो कम रहनी चाहिए एज कंपेयर टू रिवेट्स की जो स्ट्रेंथ है उसके अंदर।
ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में जब भी आपको ऐसा दिया हुआ हो कि सिंगल रिवेटेड जॉइंट है, तो सिंगल रिवेटेड जॉइंट का मतलब एक लाइन ऑफ रिवेट है, अब उस लाइन में कितनी भी रिवेट हो सकती है। डबल रिवेटेड जॉइंट अगर दे दे तो मतलब दो लाइन ऑफ रिवेट है। आपसे ऑब्जेक्टिव में वो बोलेगा double riveted double cover joint, double riveted double cover joint, तो इसका मतलब दो लाइन ऑफ रिवेट है और डबल कवर जॉइंट जो है यहां पर यूज किया गया है, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता है। फिर ऑब्जेक्टिव में ये इसेंट्रिक लोड जो है इनसे एज सच कोई क्वेश्चंस नहीं बन पाते हैं क्योंकि क्वेश्चंस थोड़े से लेंदी हो जाते हैं वहां पर। तो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ये इसेंट्रिक कनेक्शन वाले इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आपने अगर मेंस के क्वेश्चन कर रखे हैं इसके तो फिर आप इजीली उसको हैंडल कर पाएंगे। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि फॉर्मूला मुझे देखना है तो एक तो ये होगा डायरेक्ट शियर लोड कैसे कैलकुलेट किया जाता है, पी लोड जो आया डिवाइड कर दीजिए आप जितनी रिवेट्स हैं उनमें, तो एक रिवेट पर डायरेक्ट शियर लोड उतना आएगा। दूसरा ये आएगा ट्विस्टिंग के कारण कि ये जो रिवेट जो थी, अब आप ऐसे समझिएगा यहां पर ये इसेंट्रिक लोड है तो इस रिवेट की मैं बात कर रहा हूं, ये डायरेक्ट शियर लोड जो लगेगा ना पी, इसका डायरेक्ट शियरिंग का इफेक्ट क्या होगा, ये इस रिवेट को ऐसे काट देने की कोशिश करेगा, तो ये रिवेट यहां से क्या हो जाएगी, ऐसे कट हो जाएगी, ऐसे रिवेट कट जाएगी। तो ये तो क्या हो गया, इसका डायरेक्ट शियर का इफेक्ट हो गया। दूसरा क्या होगा कि इसके ट्विस्टिंग का इफेक्ट होता है। दूसरा क्या होगा, ये रिवेट ऐसे लगी हुई थी और ये इसेंट्रिक लोड इसको ऐसे क्या करेगा, ऐसे ट्विस्ट कर देने की कोशिश करेगा, ऐसे ट्विस्टिंग वाला इसके ऊपर इफेक्ट लगाएगा। तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। आप कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप प्री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आप कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप प्री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इस रिवेट के ऊपर दो इफेक्ट आए थे, एक तो डायरेक्ट शियर का इफेक्ट जो उसको डायरेक्टली ऐसे कट दे, कट कर देने की कोशिश कर रहा था, और एक ये सीजी ऑफ द ग्रुप से कुछ इसेंट्रिसिटी के ऊपर ये लोड लग रहा है। तो आपको सिंपल याद रखना है कि ये ट्विस्टिंग वाला जो फोर्स लगेगा वो लगेगा P R E upon summation of R I का स्क्वायर। पी आर ई का मतलब पी कितना लोड है, आर जो आपके पास होगा सीजी ऑफ द ग्रुप से इस रिवेट का डिस्टेंस कितना है, तो वो आपके पास आर आ जाएगा। ई इसेंट्रिसिटी कितनी दी हुई है, और इसेंट्रिसिटी याद रखिएगा सीजी ऑफ द ग्रुप से कैलकुलेट करते हैं। आर वन ये डिस्टेंस, आर टू ये, आर थ्री ये, आर फोर ये, R five six seven eight. R one calculate करना है, इसका स्क्वायर करना है, प्लस आर टू का स्क्वायर, प्लस आर थ्री का स्क्वायर, प्लस आर फोर का स्क्वायर एंड सो ऑन। सारे स्क्वायर्स कैलकुलेट करके फिर सबको ऐड करके इसमें पुट करना है। तो कैलकुलेशन बहुत बड़ी हो जाती है, इसीलिए ऑब्जेक्टिव में पूछने के चांसेस कम हो जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको ये बोल दे वो कि सारे डिस्टेंसेस ऐसे दे दिए, सिर्फ चार रिवेट ही दे दी जिनका डिस्टेंस कैलकुलेट करना ही बहुत आसान है, तो आपको आंसर आना चाहिए उसका सॉल्व करना।
नेक्स्ट, फिर जब F1 आ गया डायरेक्ट वाला और ट्विस्टिंग वाला आ गया, इन दोनों के बीच का एंगल जो है वो कॉस थीटा आप पुट करके कैलकुलेट कर सकते हैं। और कॉस थीटा कैसे आएगा, ये वाला एंगल होता है, ये वाला एंगल कॉस थीटा आप कैलकुलेट कर सकते हैं। एक्चुअल में होता क्या है कॉस थीटा, वो तो ये होता है कि जितना ये वर्टिकल डायरेक्शन में लोड आया और इन दोनों के परपेंडिकुलर वाली लाइन, ये वाला इस रिवेट के ऐसे जो यहाँ से सीजी ऑफ द ग्रुप से इसको ज्वाइन कर रही है इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, तो this is your F1, this is your F2, इन दोनों के बीच का एंगल ये थीटा होता है। अब ये थीटा कैसे आया, ये थीटा है, ये 90 डिग्री है तो ये 90 माइनस थीटा, ये 90 है तो ये 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा अपने पास आ गया। दोबारा से सुन लीजिए क्या बोला मैंने। अगर ये एंगल थीटा है, ये 90 माइनस थीटा हो गया, ये 90 माइनस थीटा है, ये 90 है तो ये थीटा हो गया, तो ऐसे ये थीटा आ जाता है। ये थीटा कैलकुलेट करके F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. Next आगे बढ़ते हैं। ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्स टू मैक्स बस ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा, और वो भी फिर लास्ट में ही करना है क्योंकि थोड़ा सा टाइम कंज्यूम कर जाएगा। कि अगर आपके पास चार रिवेट्स हैं और चार रिवेट्स के बीच में यहाँ पे डिस्टेंसेस भी ऑब्वियसली उसको ऐसे ही देने पड़ेंगे जो आप इजीली कैलकुलेट कर पाए। यहाँ पे लेट से इन दोनों के बीच का centre to centre distance 50 mm, यहाँ से यहाँ तक का 100 mm, तो ये 100 mm है अगर, तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, this will be 25, this will be 50, और इसके सीजी से इसेंट्रिक लोड, ये कोई ब्रैकेट था ऐसे, इसके सीजी से इसेंट्रिक लोड लग रहा है 100 किलो न्यूटन का, और ये कितने डिस्टेंस के ऊपर लग रहा है, ये 160 mm के डिस्टेंस पे लग रहा है, या फिर 400 ले लेते हैं। अब आपको कैलकुलेट करना होगा। अब ऐसे कैलकुलेट करने के लिए सिंपली सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि एक रिवेट के ऊपर फोर्स कितना आ रहा है। एक रिवेट पे फोर्स आ रहा है कि अगर 100 किलो न्यूटन लोड लगा, डिवाइड बाय 4 किया तो 25 किलो न्यूटन तो वैसे आ रहा है। फिर F2 की बात करेंगे तो F2 आप लिखेंगे P R E upon submission of R I का स्क्वायर। अब P की वैल्यू की बात करते हैं तो सबसे पहले 100 क्रिटिकल रिवेट के लिए कैलकुलेट करते हैं। क्रिटिकल रिवेट ये वाली होगी सबसे बाहर वाली, तो R की वैल्यू इस क्रिटिकल रिवेट के लिए पुट की जाएगी। तो 100 किलो न्यूटन इंटू R की वैल्यू, R की वैल्यू जब आप कैलकुलेट करेंगे, R की वैल्यू देखिएगा, <coughs> सॉरी, R की वैल्यू आपके पास ये रूट ऑफ 25 प्लस 25 का स्क्वायर प्लस 50 का स्क्वायर, 55.9, ये डिस्टेंस आया 55.9, तो 55.9 into eccentricity 400 divided by summation of R one का स्क्वायर। अब ये भी 55.9, ये भी 55.9, ये भी 55.9, ये भी 55.9, ये आ जाएगा। तो आपके पास ये सबमिशन ऑफ आर स्क्वायर के अंदर आ जाएगा 4 इंटू यहाँ से एफ टू आ जाएगा। थीटा की अगर हम बात करेंगे तो ये छोटा सा ट्रायंगल था जिसके अंदर ये 50 था, ये 25 था, ये थीटा था, तो और ये था 55.9 cos theta base upon hypotenuse. अब फॉर्मूला लगा दीजिए रिजल्टेंट फोर्स का, एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos theta. जो आंसर आए वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए रिवेट वैल्यू से, जो आंसर आएगा वो रिवेट वैल्यू से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। F R should not be greater than rivet value. अब सॉल्व कर लीजिएगा, जो भी आए तरीका बता दिया, लेकिन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं आप कि टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, उसके बाद आते हैं बोल्टेड कनेक्शन पर। बोल्टेड कनेक्शन के अंदर भी क्या-क्या चीज़ें आपको याद रखनी है, किन पर कितना फोकस करना है, ये अब आपको डिसाइड करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको यहाँ दिख रहा है ये बोल्ट है, इस बोल्ट के ऊपर इन थ्रेड्स के थ्रू यहाँ पर नट टाइटन कर दिया जाता है। इस बोल्ट का ये पोर्शन है शैंक, इस पोर्शन को भी शैंक बोलेंगे, लेकिन इस शैंक के इस पोर्शन में यहाँ पर ये थ्रेड्स बना दिए हमने, ये थ्रेड्स बना दिए। थ्रेडेड एरिया का जो रूट होता है, मतलब इसके बिल्कुल ये बॉटम वाले पोर्शन पे जाएँ तो वहाँ से अगर आप एरिया मेजर करते हैं तो नेट एरिया जो उसका आता है वो आता है 0.78 टाइम्स ऑफ जो बोल्ट का एरिया यहाँ पर है इसके बराबर। अब इनमें से क्या-क्या चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, बोल्ट के अंदर क्या चीज़ ज़्यादा प्रेफर करेंगे, बोल्ट का जो होल किया जाएगा, एक तरीका आपके पास है पंच कर दें डायरेक्टली, एक कर दें आप ड्रिल। पंचिंग है सिंपल, लेकिन इंडियन स्टैंडर्ड क्या रिकमेंड करता है कि punching should be done only in material with yield stress less than six fifty, uh, three sixty M P A and where thickness does not exceed 5600 by F Y. तो ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे स्टेटमेंट्स बस पढ़ लीजिएगा, अभी तक तो क्वेश्चन नहीं आया लेकिन हो सकता है पूछ ले।
स्ट्रक्चरली ड्रिल्ड होल्स जो हैं वो ज़्यादा बेटर होते हैं, इन्हीं की तरफ जाना चाहिए। कोड कहेगा कि अगर मटेरियल की यील्ड स्ट्रेंथ 360 एमपीए से ज़्यादा है तो उसके अंदर ड्रिल ही करें, पंच आप ना करें उसके अंदर। बोल्ट साइज क्या है और उसके बाद उनका टेंसाइल एरिया क्या है। मेंस के अंदर कहीं ना कहीं क्वेश्चंस जो हैं उनके अंदर आपको ये डेटा हो सकता है ना दे, लेकिन प्री के अंदर दिया जाना चाहिए बोल्ट साइज और टेंसाइल स्ट्रेसेस की वैल्यू। ये पूछ लेता है कि अगर आपके पास 4.6 ग्रेड का बोल्ट है तो इसका मतलब उसकी यील्ड स्ट्रेंथ जो है वो 240 है, 0.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अल्टीमेट स्ट्रेंथ उसकी 400 है, यील्ड स्ट्रेंथ 240 है, 400 को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, 0.6 से, तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पर 240। 8.8 ग्रेड का है तो उसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ जो है वो 800 है, 0.8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए आप तो 640 आ जाएगा, तो यील्ड स्ट्रेंथ उसकी 640 है। ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछता है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें, ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर ही लिया जो ऑब्जेक्टिव में पूछता है। नेक्स्ट आगे देखें अगर हम, अलग अलग टाइप के बोल्ट होते हैं। टर्न बोल्ट कौन से होते हैं? टर्न बोल्ट जो होते हैं <coughs> या फिर आप कोई किसी प्रोजेक्ट के लिए पर्टिकुलरली डिजाइन करवाते हैं, इनकी स्ट्रेंथ जो है वो हाई होती है, स्लिपिंग जो है वो बहुत लीस्ट होती है इसकी। जॉइंट्स की बात करें तो सेम जो जॉइंट्स हमने वहां पर बात की, जो रिवेटेड कनेक्शन के अंदर जैसे जॉइंट्स होते हैं वही सेम टाइप के जॉइंट्स यहाँ पर होते हैं। आईएस कोड के प्रोविजंस भी सारे के सारे सेम ही हैं यहाँ पर, जो भी पिच से रिलेटेड अगर हम बात करेंगे एंड डिस्टेंस, एज डिस्टेंस, इनसे रिलेटेड वो भी सेम। ब्लॉक शियर फेलियर एक ऐसा फेलियर होता है, लोड की डायरेक्शन में फेलियर शियर, लोड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फेलियर टेंशन, तो टेंशन और शियर फेलियर प्लेट का एक साथ होता है जिसे बोलते हैं block shear failure. Block shear failure के अंदर बोल्ट जो है या रिवेट जो है उसने मना कर दिया कि मैं तो फेल हो नहीं रहा, तो बोल्ट स्ट्रेंथ भी हाई है और मटेरियल जो है वो क्या कह रहा है कि मैं बियरिंग में नहीं फेल होऊंगा, मैं चाहे शियरिंग या टीयरिंग में हो जाऊं। ये जो आपका प्लेट का मटेरियल था ये कह रहा है कि मैं बियरिंग में फेल नहीं होऊंगा, मैं चाहे टीयरिंग में हो जाऊंगा शियरिंग में हो जाऊंगा। तो हमने कहा हो जाओ, तो उसने शियर में वो ऐसे फेल हो गया, टीयरिंग में ऐसे फेल हो गया, इसी वजह से ये इतना कंपोनेंट अलग हो गया। लेकिन रिवेट या बोल्ट कह रहा है कि मैं तो फेल होऊंगा ही नहीं, तो वो रिवेट एज इट इज वहां पर बना हुआ है। तो फेलियर जो होता है ब्लॉक शेयर फेलियर, उसके अंदर एक तरफ टेंशन फेलियर होता है और एक तरफ शेयर फेलियर होता है, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा ब्लॉक जो है वो हट जाता है। Next objective point of view से आपको बोल्टेड कनेक्शन में ये वाली चीज याद रखनी ही रखनी है कि अगर नॉमिनल डाया ऑफ बोल्ट जो है वो 20 एम एम है तो आप कितना ऐड करेंगे उसमें 2 एम एम ऐड कर देंगे होल के लिए। सो, 12 से 14 है तो प्लस वन, 16 से 24 है तो प्लस टू, 27 से 36 है तो प्लस थ्री आप करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया था कि एक बोल्ट है उसका नॉमिनल डाया 36 एम एम है तो उसका होल का डायामीटर कितना होना चाहिए।
क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। Minimum pitch 2.5 times of diameter, D is diameter of bolt, D is diameter of bolt. Full length test आज शाम को 9 बजे करेंगे, 100 क्वेश्चंस वाले। नेक्स्ट गेज डिस्टेंस क्या है, मैक्सिमम पिच क्या है, मिनिमम पिच क्या है, ये हम सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। टेंशन के लिए sixteen T two hundred, compression के लिए ट्वेंटी, अ, ट्वेल्व टी टू हंड्रेड, फिर उसके बाद रोज नियर द एज के लिए फोर टी हंड्रेड, स्टैगर्ड पिच के केस में 50% से बढ़ा देंगे इन वैल्यूज़ को। मैक्सिमम गेज 32 या 300 आपके पास। हाँ, बोल्ट के अंदर गेज डिस्टेंस जो आपके पास है 32 या 300 है, मैक्सिमम 32 टी या 300। आगे बढ़ते हैं। एज डिस्टेंस, एंड डिस्टेंस 1.7, 1.5, ये सेम एज इट इज चलते आ रहे हैं आपके मशीन कट या फिर जो हैंड फ्लेम कट है उनके लिए, यही आपको वैल्यूज याद रखनी है। Maximum pitch, plates are not expose to weather, ये नई चीज़ है। मैक्सिमम पिच जब प्लेट्स वेदर को एक्सपोज नहीं है तो उस केस में 32 टी या 300 एम एम टैकिंग बोल्ट्स के लिए है, ये टैकिंग बोल्ट्स के लिए। मैक्सिमम पिच 16 टी या 200 जब एक्सपोज टू वेदर है आपके पास। For two members place back to back maximum pitch tacking bolt की 1000 एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट से रिलेटेड अगर आप ये छोटे-छोटे प्यारे प्यारे फॉर्मूले याद रख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी कि अगर आप design shear strength of bolt क्या बोलते हैं कि जितनी उसकी स्ट्रेंथ शेयर के अंदर और बियरिंग के अंदर, जैसे रिवेट के अंदर बोला था हमने, design shear strength of bolt, design bearing strength of bolt, design shear strength of bolt को हमने किससे डिनोट कर दिया, V D S B. D मतलब डिजाइन, एस मतलब शेयर, बी बोल्ट के लिए। बियरिंग के अंदर हम पी से डिनोट करते हैं, D for design, P for bearing strength और बी जो आपके पास है बोल्ट की स्ट्रेंथ आ जाएगी। और अब ये डिजाइन वाली वैल्यूज कैलकुलेट कैसे करते हैं, डिजाइन वाली वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए नॉमिनल शेयर वाली जो वैल्यूज है उनको आप डिवाइड करेंगे partial factor of safety for material से, तो 1.25 वो कंसीडर करते हैं हम।
सिमिलरली वी नॉमिनल वाली बियरिंग के अंदर जो स्ट्रेंथ है मटेरियल की उसे डिवाइड कर देंगे partial factor of, uh, safety for material, material point of view से जो आप यूज कर रहे हैं 1.25 उससे। फिर शियर स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर कि F U B upon root three gamma M B multiplied by, ये तो हो गया एक तरीके से स्ट्रेस वाली टर्म। अब कितने एरिया के ऊपर लग रहा है वो एरिया आपको यहाँ से डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका जो बोल्ट है, आपका जो बोल्ट है उस बोल्ट के अंदर ये थ्रेड्स बने हुए हैं। तो अब फेलियर कहाँ से आ रहा है, शियरिंग जो है वो क्या यहाँ से हो रही है, क्या शियरिंग यहाँ से हो रही है, क्या दोनों जगह से हो रही है? तो दोनों जगह से हो रही है तो आप ये कंसीडर करेंगे कि एक शियरिंग प्लेन जो आ रहा है फेलियर का वो तो आ रहा है इस पोर्शन में, शैंक वाले पोर्शन के अंदर, एक आ रहा है थ्रेड वाले पोर्शन के अंदर। तो वन प्लेन यहाँ पर कंसीडर करेंगे और नेट एरिया यहाँ पर वन प्लेन कंसीडर करेंगे और जो आपका शैंक का एरिया है वो कंसीडर किया जाएगा। अगर आपके पास दोनों के दोनों फेलियर प्लेन इसी में ही आ गए, एक फेलियर प्लेन यहाँ एक यहाँ, तो ये वाला पोर्शन जीरो हो जाएगा, इसको कर देंगे टू फेलियर प्लेन्स आ रहे हैं और उनका एरिया आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। सिंगल शियर के केस में सिंपल वन इंटू, अगर आपकी शियरिंग कहाँ हो रही है, सिर्फ और सिर्फ थ्रेड एरिया के अंदर हो रही है तो थ्रेड वाला एरिया, सिर्फ और सिर्फ अगर शैंक वाले में हो रही है तो शैंक का दोनों हो रही है तो दोनों कंसीडर कर सकते हैं। बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट बहुत ही छोटा सा प्यारा सा formula, 2.5 K B into D into T into F U upon 1.25, जहां पर के बी की वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे E upon three D naught या फिर फाइव, अ, या फिर P upon three D naught minus point two five, F U B upon F U या फिर 1, इनमें से आप जो मिनिमम होगा वो कंसिडर करेंगे, यहाँ पुट करेंगे। फिर उसके बाद आप यहाँ पर डी टी एफ यू इनकी वैल्यूज पुट कर देंगे तो आपके पास बियरिंग स्ट्रेंथ आ जाएगी बोल्ट की। Tensile strength of bolt 0.9 F U B into net area upon 1.25। Shearing strength of plate, gross section yielding, अब ये आपके ऊपर है, ये सारी चीज़ें आप कहाँ तक कितना याद रख पाएंगे। बोल्टेड कनेक्शन को सबसे लास्ट में पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा है भी मुश्किल सा और इसमें चीज़ें जो है वो याद रहना और कैलकुलेशन जो है वो भी ज़्यादा आ जाएंगे। जैसे ब्लॉक शेयर फेलियर है, अब ब्लॉक शेयर फेलियर कब होगा, या तो शियर में यील्ड कर रहा है और टेंशन में वो पूरा कट गया, या फिर टेंशन के अंदर वो यील्ड कर रहा है और शियर में वो पूरा रप्चर कर गया। तो इसके अकॉर्डिंग ये हमारे कॉम्बिनेशन बनते हैं अलग अलग छोटे छोटे प्यारे प्यारे फॉर्मूले। आगे बढ़ते हैं, वेल्डेड कनेक्शन। वेल्डेड कनेक्शन पर फटाफट से चलते हैं कि सवाल कहाँ से पूछेगा। वेल्डेड कनेक्शन में क्वेश्चन हमसे कहाँ से पूछता है कि फिलेट वेल्ड जो है उसको किसके लिए डिजाइन किया जाता है। फिलेट वेल्ड को डिजाइन किया जाता है शियर के लिए, पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कि वीकेस्ट पार्ट कौन सा होता है किसी भी वेल्ड के अंदर, अगर हम बात करें तो वीकेस्ट पार्ट कौन सा होता है। एक प्लेट हमारे पास ये थी, एक प्लेट इसके ऊपर रखी, अब इन दोनों को करवाना है हमें वेल्ड। जब इन दोनों प्लेट्स को हमें वेल्ड करवाना है तो उस केस में इन दोनों प्लेट्स को वेल्ड करवाने के लिए कुछ इस प्रकार से वेल्ड कर दिया हमने। जब इस प्रकार से वेल्ड हमने कर दिया है तो अब आपको क्या ऑब्जर्व करना है कि इस वेल्डेड पोर्शन के अंदर वो एरिया कौन सा है। अब ये वेल्ड पता है कैसे फेल होगा, अगर ये रिवेट ऐसे, ये प्लेट्स अगर ऐसे खींची तो ये वेल्ड फेल होगा यहाँ से ऐसे, यहाँ से थ्रोट थिकनेस बोलते हैं इसे हम, तो यहाँ से वो फेल होगा। तो कितना वो एरिया है जो बचाएगा इस वेल्ड के फेलियर को, शियर कहाँ से होगा, ये वेल्ड यहाँ से ऐसे कट जाएगा, इस लाइन के अलोंग कट जाएगा। तो ये T T into length of weld, या फिर इसे इफेक्टिव लेंथ बोल देते हैं। तो effective length into throat thickness वाला ये जो एरिया है, ये एरिया कटेगा, इसी के लिए हम डिजाइन करते हैं। तो throat thickness into effective length, ये तो आ गया एरिया जो हमें बचाना है, और उस वेल्ड मटेरियल की जो शियर के अंदर स्ट्रेंथ है सिग्मा एस, उससे अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा कि वेल्ड मटेरियल जो है, ये वेल्ड जो है कितना लोड कैरी कर सकता है। यही आपसे ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चन पूछता है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या आते हैं कि अगर आपके पास लास्ट ईयर जैसे क्वेश्चन आया था, एक प्लेट ऐसे दी हुई है और इसके ऊपर दूसरी प्लेट जो है वो ऐसे हमने वेल्ड करवा दी। अब जब वेल्ड करवा दी तो आपको ये दिया गया कि ये अगर आपके पास 250 है, ये आपके पास 250 है और ये आपके पास 500 mm है, यहाँ पे लोड जो लग रहा है मैक्सिमम से मैक्सिमम वो कितना हो सकता है अगर वेल्ड मटेरियल की शियर के अंदर जो स्ट्रेंथ है वो 110 MPa है। तो size of weld given to you is, size of weld आपको दे रखा है 8 mm। तो आपको सिंपली क्या करना था, हमें पता है, हमें पता है कि इस मटेरियल की वेल्ड की जो लेंथ है वो वेल्ड की लेंथ कितनी हो गई टोटल इफेक्टिव लेंथ या लेंथ वेल्ड मटेरियल की आपके पास 250, 250, 500, 1000 mm हो गई। थ्रोट थिकनेस जो लिखी जाती है वो लिखी जाती है throat thickness will be equal to 0.7 times of S, 0.7 times of 8, तो 5.6 mm। तो आप यहां से मेंशन करेंगे कि P लोड कितना कैरी कर सकता है, throat thickness into effective length area हो गया, इंटू स्ट्रेस कर देंगे तो फोर्स आ जाएगा। तो ये हमारे पास थ्रोट थिकनेस की वैल्यू 5.6 इंटू 1000 इंटू वन वन जीरो लोड आ जाएगा यहाँ से, कितना लोड कैरी कर सकता है, 616 किलो न्यूटन। ऐसे क्वेश्चंस आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा। जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, आप सेशन को लाइक कर सकते हैं। इनका क्वेश्चन सेशन एक और रखेंगे अलग से, जिसमें कोड के प्रोविजन और ऐसे न्यूमेरिकल फिर से करेंगे। ठीक है, मुझे पता है Steel Design अब तक भी अगर आपने नहीं पढ़ा है और अब आप रिवाइज कर रहे हैं तो कुछ कुछ तो समझ में आ ही जाएगा आपको यहाँ पर, लेकिन याद नहीं रह पाएंगे सारी चीज़ें अगर पहली बार पढ़ रहे हैं, अब पढ़ रहे हैं पहली बार। एक बार और क्वेश्चन वाला सेशन करेंगे तो उसमें और फर्दर रिवाइज हो जाएगा। जिन्होंने पढ़ रखा है उन्हें फिर से एक बार पिन पॉइंट चीज़ें पता लग जाएंगी यहाँ कौन कौन सी चीज़ें रिमाइंड करनी थी हमें। 0.7 कैसे दोस्त, ये पहली बात तो 0.7 एस है साइज ऑफ वेल्ड। ये जो सिंधु घाटी सभ्यता की भाषा में लिखा है उस लिपि में लिखा गया है 0.75 एस। आपका क्वालिफिकेशन शेयर कीजिए दोस्त, मेल आईडी दे दीजिएगा, सीवी भेजता हूं मैं आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। फिलेट वेल्ड, फिलेट वेल्ड की अगर हम बात करें तो क्या क्या चीजें ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से अब आप याद रखिएगा। The effective length of fillet weld should not be less than 4 times the thickness of weld. जो जो objective question as it is direct पूछते हैं ना, वही हम मार्क कर रहे हैं यहाँ पर। 4 times the thickness of weld ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये जो फ्यूजन फेसेस है इनके बीच में एंगल कितना है, इस एंगल के अकॉर्डिंग के की वैल्यू आती है। जो थ्रोट थिकनेस कैलकुलेट किया ना हमने अभी 0.7 इंटू एस, तो के की वैल्यू 0.7 ली थी हमने यहाँ पर। तो throat thickness, size of weld क्या होता है, ये जो दोनों लेग है ना इस वेल्ड के, ये जो वेल्ड हमने किया, ये वाला लेग, ये वाला लेग, इन दोनों में से जो मिनिमम होगा वो साइज ऑफ वेल्ड कंसीडर किया जाएगा। Size of weld into K अगर हम कर देंगे तो हमारे पास यहां से थ्रोट थिकनेस आती है, और के की वैल्यू जो अडॉप्ट की जाएगी वो के की वैल्यू डिपेंड करता है angle between the fusion faces कितना है उसके ऊपर। Angle between the fusion faces के ऊपर अगर एंगल आपका 60 से लेकर के 90 डिग्री के बीच में है तो 0.7, 91 से 100 के बीच में है तो 0.65, 101 से 106 है तो 0.6, 107 से 113 है तो 0.55 और 114 से लेकर के 120 है अगर तो 0.5। ये आपको याद रखना है।
चले आगे, नेक्स्ट फिलेट वेल्ड से रिलेटेड अगला पोर्शन, ये वाली वैल्यू ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, पॉइंट सेवन इंटू एस आप याद रख लीजिएगा। Next question we have already discussed. Concave field fillet weld, अगर कॉनकेव शेप बन रही है, केव बन रही है जिस तरफ से हम देख रहे हैं, कॉन्वेक्स ऐसी शेप अगर इसकी बन रही है, मीटर्ड अगर एकदम फ्लैट शेप दिख रही है आपको यहाँ से, साइड फिलेट वेल्ड इसको बोल देंगे लोड की डायरेक्शन में जो लग रहा है आपका, डायगोनल थोड़ा सा इंक्लाइंड है, फिर उसके बाद आता है एंड वाला जो परपेंडिकुलर लग रहा है, तो इनको भी ऐसा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपके पास दो प्लेट हैं और उन प्लेट के साइजेस आपको दे रखे हैं कि एक प्लेट है एट एम एम की और दूसरी प्लेट है ट्वेल्व एम एम की। इन दोनों को करना है वेल्ड। जब इन दोनों को वेल्ड करना है तो आपको ये बताना है कि मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड कितना होगा और मैक्सिमम साइज ऑफ वेल्ड कितना होगा। जब मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड बताते हैं ना कि कम से कम, अब साइज का मतलब ये हो जाएगा कि ये जो ट्रायंगल बना, इस ट्रायंगल के अंदर ये वाली साइड, कि ये साइज ऑफ वेल्ड कम से कम कितना हो, इसकी बात कर रहे हैं। तो ये जो साइज ऑफ वेल्ड हम बताते हैं, ये बताते हैं थिकर प्लेट के अकॉर्डिंग मिनिमम वाला। तो मिनिमम वाला थिकर प्लेट, थिकर प्लेट क्या है, ट्वेल्व एम एम। ट्वेल्व एम एम किसके अंदर लाई कर रहा है, इलेवन टू ट्वेंटी अगर थिकनेस ऑफ थिकर प्लेट है तो आप फाइव एम एम कम से कम यूज करेंगे। तो आप मिनिमम, ये आपके पास यहां पर हो गई थिकर प्लेट, तो आप कहेंगे मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड जो अडॉप्ट किया जाएगा वो फाइव एम एम। याद रखना है three five six eight, zero to ten, eleven to twenty, twenty one to thirty two, greater than thirty two till fifty तो एट, फिफ्टी से भी ज़्यादा है तो टेन यूज़ कर सकते हैं उस केस में हम यहाँ पर। तो मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड जो हम बताते हैं वो थिकर प्लेट के अकॉर्डिंग बताते हैं। ठीक वैसे ही जैसे ऐसे समझ लीजिए कि आपके पास दो थर्मोकोल शीट्स हैं, उनको चिपकाना है अगर आपको, तो आप कैसे सोचेंगे, थिकर वाली के अकॉर्डिंग फेविकोल लगाए ना कि थिकर वाली भी चिपक जाए, तो थिकर के अकॉर्डिंग कम से कम इतना तो प्रोवाइड करो। ज़्यादा से ज़्यादा कितना प्रोवाइड करें, इतना भी मत प्रोवाइड करो कि थिनर वाली जो है वो बिल्कुल टॉप तक पहुंच जाए, उसमें से वन पॉइंट फाइव एम एम कम कर दो। तो अगर मैक्सिमम साइज ऑफ वेल्ड आपसे पूछे, मैक्सिमम साइज ऑफ वेल्ड, तो मिनिमम के केस में तो थिकर प्लेट देखी थी, इसमें कौन सी देखेंगे, थिनर प्लेट के अकॉर्डिंग। थिनर प्लेट में से वन पॉइंट फाइव एम एम माइनस कर देंगे, तो थिनर थी एट, इसमें से वन पॉइंट फाइव माइनस कर दो तो आ गया हमारे पास सिक्स पॉइंट फाइव एम एम। मतलब वेल्ड जो यूज किया जाना चाहिए इन दोनों प्लेट्स को ज्वाइन करवाने के लिए, उसका कम से कम साइज हो पाँच एम एम, ज्यादा से ज्यादा हो सिक्स पॉइंट फाइव, तो आप अडॉप्ट कर सकते हैं सिक्स एम एम। ऐसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आएगा। ठीक है, आगे चलें।
चलिए, सो यही अंग्रेजी में पूरी बातें लिखी हैं जो भी हमने टेबल फॉर्म में यहाँ पर देख ली। Maximum size of weld square edge के केस में आपका, स्क्वायर एज के केस में एक प्लेट ये दूसरी प्लेट जितना हो उसमें से 1.5 mm कम। राउंडेड अगर है तो उस केस में यहां पे अगर वेल्ड किया जा रहा है उस केस के अंदर 75% of the thickness of thinner plate जो भी ज्वाइन करवाई जा रही हैं उनमें से एक ये प्लेट आ गई आपके पास, एक प्लेट ये आ गई, जो भी ज्वाइन करवा रही जा रही है उनमें से थिनर वाले का 75%। इतना कैसे याद रखें, क्या बताएं दोस्त, कैसे याद रखें? अभी तक नहीं पढ़ा है तो एक ही तरीका है फिर तो सब कुछ याद रखने का। By God's grace and your mother's blessings आप सब इमीडिएटली याद कर लेंगे, वरना कुछ कुछ चीज़ें तो पहले से याद होनी चाहिए थी। दिव्य शक्तियां हैं आपके पास अगर। What do you mean by thickness of weld? Thickness of weld तो कुछ बोला ही नहीं हमने, थिकनेस ऑफ प्लेट बोल रहे हैं पहली चीज़ तो। और वेल्ड जो है, वेल्ड की तो हम साइज की बात करेंगे कि अगर ये S1 है, ये S2 है, तो इन दोनों में से जो मिनिमम होगा, minimum of these two will be the size of weld, जिसे S से डिनोट कर रहे हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। ये जिन दोस्तों ने दो चार चीज़ें याद कर रखी है ना, वो बड़े खुश हो रहे हैं कि हाँ अब कोई आया है हमारे छः महीने पास्ट जैसा, जिसे ये चीज़ें याद नहीं है, जिसे ये चीज़ें मुश्किल लग रही हैं। कोई बात नहीं दोस्त, सब सीख जाएंगे धीरे धीरे। चलो, effective length of weld, effective length of weld, sorry, effective length of weld होता है actual length of weld minus twice the size of weld. ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। आपने बोला L effective 4 times thickness, effective length कम से कम 4 times of size of weld के बराबर होनी चाहिए, वो कम से कम है। और हम बोल रहे हैं कि इफेक्टिव लेंथ होगी किसके बराबर, वो किसके बराबर होती है, टोटल या एक्चुअल लेंथ जो वेल्ड की है उसमें से दोनों तरफ से साइज ऑफ वेल्ड को माइनस कर देंगे।
चलो नेक्स्ट, उसके बाद ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। पिच ऑफ द वेल्ड की बात करें तो पिच ऑफ वेल्ड मैक्सिमम 12 टी या 200 या फिर टेंशन जोन में 16 टी या 200। अब पिच के मतलब क्या है यहाँ पर, वेल्ड में पिच की क्या ज़रूरत है? वेल्ड में पिच की ज़रूरत तब है जब वेल्ड करने की ज़रूरत कम हो और वेल्ड करने वाली जगह ज़्यादा हो। वेल्ड करने की ज़रूरत कम हो, वेल्ड करने वाली जगह ज़्यादा हो, तो उस केस में जैसे एक प्लेट ये थी, दूसरी प्लेट ये थी, इन दोनों को ज्वाइन करवाना था। इन दोनों को ज्वाइन करवाने के लिए इस प्लेट की लेंथ जो ओवरलैप कर रही है, लेट से ये थी 200 mm, और आपको सिर्फ और सिर्फ ज़रूरत थी वेल्ड करवाने के लिए लेट से 100 mm की, या 100 से भी कम ले लेते हैं, 100 ओवरऑल। तो अगर ओवरऑल 100 करवानी है तो ये 200, लेट से ये आपके पास अगर 50 है तो 200 प्लस 50 प्लस 200, तो 450 mm लेंथ अवेलेबल है आपके पास वेल्ड करने के लिए। और 100 mm ही अगर आपको वेल्ड करनी है तो आप थोड़ा यहाँ वेल्ड कर देंगे, फिर यहाँ कर देंगे, यहाँ कर देंगे, ऐसे कर देंगे, तो इंटरमिटेंट वेल्डिंग करेंगे। तो इंटरमिटेंट वेल्डिंग के केस में ये जो आपको यहाँ पर बीच में गैप देना है, इसकी बात कर रहे हैं। अगर कहीं पर ऐसा हो गया, ये तो कौन सा केस था कि लेंथ जो अवेलेबल है वो बहुत ज़्यादा है जितना लेंथ हमें वेल्ड करने की रिक्वायरमेंट है, लेंथ रिक्वायर्ड से ज़्यादा है। लेकिन अगर उल्टा हो जाए किसी केस में कि लेंथ रिक्वायर्ड जो है वेल्ड करने की वो ज़्यादा हो जाए एज कंपेयर टू वेल्डिंग, हम ये कह रहे हैं कि एक प्लेट दूसरी प्लेट के ऊपर ज़्यादा ओवरलैप ना कर पाए, ओवरलैप रिस्ट्रिक्ट हो जाए कि इतना वेल्ड, इतना वेल्ड, इतना वेल्ड अगर करते तो वो सफिशिएंट ना होता। इसके लिए फिर हम ऐसे स्लॉट्स बना लेते हैं। तो ये स्लॉट बनाया, फिर यहाँ स्लॉट बनाया, यहाँ स्लॉट बनाया, तो इससे एक लेंथ ये, दूसरी लेंथ ये, फिर ये और ये, यहाँ पर इतनी लेंथ और इंक्रीज हो गई स्लॉट वेल्डिंग की मदद से, जहाँ पे हम वेल्ड कर सकते हैं। तो इसमें स्लॉट वेल्डिंग करेंगे। ऑब्जेक्टिव में, स्टेटमेंट में अगर क्वेश्चन आए कि if length of overlap is restricted and available length for weld is less than the length required for weld, then we adopt, फिर चार ऑप्शन दिए हुए होंगे तो आपका आंसर होना चाहिए स्लॉट वेल्डिंग अडॉप्ट कर लेंगे हम। कि जब ज़्यादा वेल्ड करना है तो सिंपल सी बात है, फिर यहाँ से इस प्लेट को कट कर देंगे, इसको यहाँ से कट कर दिया, अब वेल्ड कर दो, तो हमारे पास लेंथ ऑफ वेल्ड ज़्यादा हो जाएगा। अब जो विड्थ है इसकी should not be less than maximum of 25 mm and 3T। Slot या प्लग वेल्ड कर सकते हैं। लॉन्गिट्यूडिनल शियर, अब आप इमेजिन करिएगा यहाँ पे जो वेल्ड लगा हुआ है वो वेल्ड कैसे लगा हुआ है, कुछ इस तरीके से। अब इसके ऊपर इस डायरेक्शन में ऐसे ये शीयर ऑफ करने की कोशिश कर रहा है इसको, तो लेंथ के डायरेक्शन में लॉन्गिट्यूडिनल शियर। यहाँ पे जो वेल्ड लगा हुआ है वो कैसा वेल्ड लगा हुआ होगा, कुछ इस प्रकार से। अब इसको ये कैसे शीयर ऑफ करवाने की कोशिश कर रहा होगा, इस डायरेक्शन से ऐसे शीयर ऑफ करवाने की कोशिश कर रहा होगा। तो अब इसकी लेंथ के, इस वेल्ड की लेंथ के ट्रांसवर्स डायरेक्शन में शीयर लग रहा है, इसको ट्रांसवर्स शीयर बोल देते हैं। ऑब्जेक्टिव में सिंपल से बस स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। अब वेल्ड अगर आया, वेल्ड पे इसेंट्रिक लोड लग गया तो ऑब्जेक्टिव में नहीं पूछेगा, पूछेगा तो बहुत लंबा हो जाएगा ये। इसेंट्रिक के अंदर फिर से वही पी लोड, वहां पर हम नंबर ऑफ रिवेट से डिवाइड कर रहे थे, यहाँ पर हम एरिया से डिवाइड करेंगे। कौन सा एरिया, वो थ्रोट थिकनेस इंटू लेंथ वाला एरिया, उससे डिवाइड करेंगे। तो ये इसका एरिया प्लस इसका एरिया प्लस इसका एरिया डिवाइड कर दिया, एफ वन डायरेक्ट शेयर आ गया। टॉर्जनल इक्वेशन से टॉर्जनल शियर स्ट्रेस पता करेंगे, जहां पर फिर से वही tau by R is equal to T by J is equal to G theta by L वाली इक्वेशन से आप यहाँ पर वैल्यू पुट कर रहे हैं। तो एफ टू यहाँ स्ट्रेसेस की टर्म्स में कैलकुलेट करेंगे, force upon area, force upon area वाली स्ट्रेसेस कैलकुलेट करेंगे, फिर आप इसमें इक्वेशन में पुट कर देंगे। आउट ऑफ प्लेन अगर आपके पास वेल्डेड कनेक्शन होता है, आउट ऑफ प्लेन के अंदर एक आपके पास यहाँ पर ये टॉप व्यू से देख रहे हैं, तो एक तो डायरेक्ट shear का इफेक्ट होगा ही होगा, दूसरा होगा बेंडिंग का, यहाँ पर ये बेंडिंग का इफेक्ट इसके ऊपर आता है, तो बेंडिंग स्ट्रेसेस कैलकुलेट करते हैं। क्योंकि ये डायरेक्ट वाला और बेंडिंग वाला दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगी, कॉस थीटा जीरो हो जाता है। आउट ऑफ प्लेन का मतलब हम ऐसे कनेक्शन की बात कर रहे हैं जिसमें अब लोड अगर ऐसे लगा तो एक तो इसको, इस वेल्ड को यहाँ से शीयर ऑफ करने की कोशिश ये करेगा ही डायरेक्टली, दूसरा क्या होगा कि बेंडिंग स्ट्रेस लगेगा इसके अंदर, ऐसे बेंडिंग के कारण शीयर आएगा यहाँ पर, तो वो बेंडिंग वाले शीयर की बात कर रहे हैं। चलो आगे बढ़े, अब आते हैं next chapter compression member. To the point questions. Questions कहाँ पूछेंगे? कंप्रेशन मेंबर में क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जा सकते हैं वो कॉलम क्या है, स्ट्रट क्या है, ट्रस क्या है, फ्रेम क्या है, एक तो इनकी डेफिनेशंस हो सकती है। कॉलम आपको पता है एक ऐसा स्ट्रक्चरल मेंबर जिस पर कंप्रेसिव लोड्स आ रहे हैं। कॉलम अगर steel का हो जाता है तो उसे स्टेंशन वर्ड यूज कर लिया जाता है। स्ट्रट की अगर हम बात करें तो स्ट्रट जो है वो एक कंप्रेशन मेंबर ही होता है, लेकिन वो इंक्लाइंड भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है वो वर्टिकल हो, इंक्लाइंड हो सकता है, लेकिन उस पर बेंडिंग मोमेंट जो है वो जीरो होगा। ट्रस के अंदर अगर हम बात करें तो ट्रस एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके अंदर टेंशन या कंप्रेशन आ सकता है, लेकिन ट्रस के अंदर भी बेंडिंग मोमेंट हर जगह पर जीरो होगा। फ्रेम की अगर हम बात करें तो फ्रेम के अंदर बेंडिंग मोमेंट भी आ जाएगा टेंशन कंप्रेशन के अलावा भी। स्टेंशन steel का कॉलम, बूम जो है वो principal compression member of crane जो है वो कहलाता है बूम। अब कॉलम स्क्वैश में पूरा का पूरा स्क्वैश हो गया एकदम, या लोकल बकलिंग मतलब कॉलम का वेब फ्लेंज इनमें से कुछ बकल कर गया, या टॉर्जनल बकलिंग टॉर्जन के अंदर वो बकल कर रहा है, या फ्लेक्सर भी है टॉर्जन भी है और बकल कर रहा है, ये सारे कॉम्बिनेशंस इनके बन सकते हैं।
ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से question, effective length of column is increased by 5% in case of laced column. तो लेस्ड कॉलम के केस में 5% से, बैटेंड कॉलम के केस में 10% से आप इफेक्टिव लेंथ इंक्रीज कर देते हैं। ऑब्जेक्टिव में इंजीनियरिंग सर्विसेज में क्वेश्चन आया कि effective length of column is increased by, एक ऐसा कॉलम जिसके दोनों एंड हिंज्ड हैं, तो बोथ एंड अगर हिंज्ड हैं तो उस केस में इफेक्टिव लेंथ तो एल के बराबर ही होती है, लेकिन बैटेंड कॉलम बोल दिया, effective length of a battened column whose both ends are hinged, तो ऐसे केस में उसकी इफेक्टिव लेंथ, तो आंसर टिक नहीं करना है 1, 10% बढ़ा करके करना है, बैटेंड कॉलम के केस में 10% बढ़ा देते हैं। तो ये दो बातें अलग से याद रखिएगा, ये टेबल अलग से याद रखिएगा। एक फिक्स्ड एंड, और दोनों एंड अगर फिक्स्ड है तो उस केस में अगर आपसे कंप्रेशन मेंबर जैसे शब्द यूज करें, दोबारा सुनिए, सुनिए, अगर क्वेश्चन ऐसा आता है फॉर अ कंप्रेशन मेंबर, तो मतलब समझना है कि Steel Design से पूछना चाह रहा है। अगर ऐसा आता है फॉर एन आरसीसी कॉलम, तो मतलब आरसीसी से क्वेश्चन पूछ रहा है। अगर सिंपल आता है कि Euler's load, buckling load, critical load के लिए इफेक्टिव लेंथ, तो समझ जाना है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से पूछ रहा है। अगर आरसीसी और steel से पूछता है तो आपको अडॉप्ट करनी होती है रिकमेंडेड लेंथ, जो कोड रिकमेंड करता है, जो थोड़ी ज़्यादा होती है थियोरेटिकल वैल्यूज से। अगर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अकॉर्डिंग पूछता है तो आपको ये वैल्यूज बतानी है। चार तो याद करनी ही करनी है, नंबर 1, 2, 3 एंड 7, बाकी याद हो जाएं और अच्छी बात है। Effectively held in position and restrained against rotation at both end का मतलब दोनों एंड फिक्स हो गए, तो 0.5 या फिर 0.65 L. Effectively held in position both end, एक अगर फिक्स है और दूसरा हिंज्ड है तो उस केस में 0.7 और 0.8। बोथ एंड्स हिंज्ड तो 1 आ जाएगा, एक फिक्स्ड और दूसरा फ्री तो उस केस में ट्वाइस द लेंथ। तो ये चार आपको याद करने हैं, चारों केस याद होने चाहिए, बाकी अगर याद हो जाए तो और अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। फिर उसके बाद ये चीज़ें ऑलरेडी 0.6, 0.66 एफ वाई ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अनसपोर्टेड लेंथ ऑफ कॉलम आपके पास आ जाता है, ये मैक्सिमम क्लियर डिस्टेंस दो फ्लोर्स के बीच का जो होता है उसे अनसपोर्टेड लेंथ ऑफ कॉलम बोलते हैं। इफेक्टिव लेंथ ऑफ कॉलम कहा जाता है पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर के बीच का डिस्टेंस या फिर distance between points of zero moments, उसे हम कहते हैं effective length of column. Slenderness ratio होता है effective length upon least radius of gyration. वैसे effective length upon radius of gyration ही होता है, लेकिन ये लीस्ट शब्द कहाँ पर यूज कर लेते हैं? लीस्ट शब्द वहां पर यूज कर लेते हैं जब हमें ये बताना होता है कि मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो इतना है।
जब हमें ये बताना होता है कि मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो इतना है। अब ये मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो की जरूरत हमें क्यों पड़ी? मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो की जरूरत हमें इसलिए पड़ी क्योंकि अगर आप कोई मान लीजिए कोई डिजाइन करना चाह रहे हैं तो एक लिमिट ही तो होगी ना। आप बोलते हैं ना कि हर चीज़ की एक हद होती है। आपका दोस्त आपके साथ कुछ मजाक कर दे तो आप मुंह सा बना के बोल देते हैं मजाक की भी हद होती है। तो वैसे ही यहाँ पे क्या कर रहे हैं आप कि अगर कोई मेंबर है जो कि कंप्रेशन में आ रहा है तो उसकी लेंथ जो है उसकी भी तो एक लिमिट होगी ना, उसकी लेंथ बताने की कि इसकी भी एक मैक्सिमम से मैक्सिमम भाई इतनी लेंथ ले लो आप, इससे ज़्यादा मत लो, वरना ये क्या कर जाएगा, ऐसे बकल कर जाएगा। तो बकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियोज जो है वो हम डिफाइन कर देते हैं। और वो मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो जब हम डिफाइन करते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा इस मेंबर की स्लेंडरनेस रेशियो इतनी होनी चाहिए, तो उस केस में हम ये बोलते हैं कि उसकी इफेक्टिव लेंथ कितनी है upon least radius of gyration कितना है। तो जब इसको लीस्ट करेंगे तभी तो इसकी मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू पर पहुंचना कि ज़्यादा से ज़्यादा ये इतनी हो सकती है बस। तो मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो यहाँ से हमने डिफाइन करके बताई। अब मेंबर्स जो हमारे पास हुए वो मेंबर्स के लिए आपको कौन-कौन सी वैल्यूज याद रखनी है ये आप देखिएगा। अगर आपके पास मेंबर कैसा है, सॉरी, और उसके ऊपर फोर्स या लोड्स का नेचर कैसा है और वो किसकी वजह से है, ड्यू टू किसकी वजह से है वो, और मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो की वैल्यू क्या है। अगर आपके पास एक कंप्रेशन मेंबर है जिसके ऊपर कंप्रेसिव ही फोर्स आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, डेड और इंपोज्ड लोड की वजह से आ रहा है, डेड या लाइव लोड की वजह से आ रहा है, तो उस केस में उसका मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो 180 अडॉप्ट किया जाएगा। अगर आपके पास मेंबर तो टेंशन वाला है, मतलब टेंशन मेंबर है, उसके ऊपर ऐसे दोनों डायरेक्शन में टेंशन्स लगती हैं यूजुअली, उसके लिए डिजाइन किया है हमने उसको, लेकिन इस टेंशन मेंबर के ऊपर आ क्या रहा है, कंप्रेशन आ रहा है, मतलब रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस हो गया इसके ऊपर। टेंशन मेंबर था लेकिन अगर उसमें कंप्रेशन आ सकता है, और किसकी वजह से आ सकता है, डेड लोड या फिर इंपोज लोड की वजह से आ सकता है, तो हम कहेंगे कि फिर इसको डिजाइन कर देते हैं कंप्रेशन के अकॉर्डिंग ही ले लेते हैं ना, इसका स्लेंडरनेस रेशियो मैक्सिमम से मैक्सिमम 180 लेना, उससे ज्यादा मत लेना। कि अगर बोल रहे हो कि टेंशन मेंबर है लेकिन रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस भी हो सकता है उसके ऊपर, तो उस केस में 180 अडॉप्ट करेंगे हम फॉर सेफ साइड। फिर उसके बाद बात आती है कि अगर कंप्रेशन मेंबर है और कंप्रेशन मेंबर के ऊपर कंप्रेशन ही आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, विंड लोड या अर्थक्वेक लोड की वजह से आ रहा है, लेकिन इतना आ रहा है कि वो मेंबर बाकी सारे जो स्ट्रक्चर के अंदर मेंबर्स है उनको ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो उस केस में आप इसको कहां तक लेकर के जा सकते हैं, 250 तक लेकर के जा सकते हैं। फिर उसके बाद आया कि अगर टेंशन मेंबर है लेकिन टेंशन मेंबर में कंप्रेशन आ सकता है, किसकी वजह से आ सकता है? विंड लोड या अर्थक्वेक लोड की वजह से आ सकता है, तब इसे 350 तक लेकर के जा सकते हैं। और फिर उसके बाद आता है कि अगर हमारे पास कोई टेंशन मेंबर है और उस पर हमेशा टेंशन ही आएगा, कंप्रेशन आएगा ही नहीं, तो किसकी वजह से? किसी भी लोड की वजह से, एनी टाइप ऑफ लोड, तो उस केस में 400। याद रह पाएगा ये छोटा सा टेबल? नहीं याद रह पाए तो एग्जाम देने जाने से पहले शीशे के सामने खड़े हो जाना, अपनी आंखों में आंखें मिलाना और बोलना, हाँ मुझे ये एक नंबर नहीं चाहिए। Member carrying compressive load resulting from dead loads and imposed loads 180. Tension member in which reversal of direct stress occurs due to loads other than wind or seismic forces 180. Member subjected to compression forces resulting from combination of wind या earthquake load 250. फिर उसके बाद a member normally acting as a tie, लेकिन उसके अंदर कंप्रेशन आ जाएगा विंड लोड्स की वजह से। मेंबर ऑलवेज अंडर टेंशन 400। ठीक है, उसके बाद compression flange of beam, compression flange of beam against load lateral torsional buckling, तो उस केस में 300 अडॉप्ट करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। इफेक्टिव लेंथ ऑफ स्ट्रट की अगर हम बात करें तो effective length of strut objective में आपसे क्वेश्चन पूछता है, उसके स्ट्रेस की टर्म्स में भी, लेंथ की टर्म्स में भी क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले समझना ये होगा कि कंटिन्यूअस स्ट्रट कौन सा है। कंटिन्यूअस स्ट्रट वो वाला स्ट्रट है जो कि इस जॉइंट से भी गया, इस जॉइंट से भी गया, यहां पर भी आ गया, तो इसे बोल दिया कंटिन्यूअस स्ट्रट। डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट जो सिर्फ दो जॉइंट्स के बीच में स्पान कर रहा है, तो कंटिन्यूअस डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट समझ में आ गया होगा डायग्राम के थ्रू ही हमें। फिर उसके बाद एज इट इज स्टेटमेंट्स आएंगी एग्जाम के अंदर, बस न्यूमेरिक वैल्यू दी हुई हो सकती है साथ में, जैसे कि अगर आपके पास सिंगल एंगल वाला, ये एंगल सेक्शन दिख रहा है बना हुआ, सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट है। डिसकंटिन्यूअस का मतलब कि ये सिर्फ दो जॉइंट्स के ऊपर यहां पर जुड़ा हुआ है। So single angle discontinuous strut connected by only one rivet at each end, दोनों एंड के ऊपर सिर्फ एक एक रिवेट लगी हुई है उसके अंदर, तो इस केस के अंदर उसकी इफेक्टिव लेंथ एक्चुअल लेंथ के बराबर ही काउंट की जाए और उसके अंदर आने वाले कंप्रेसिव स्ट्रेसेस की वैल्यू को परमिसिबल कितना आने देना चाहिए उसको आप रिड्यूस कर देंगे, कितने अमाउंट से, 20% से रिड्यूस कर देंगे। फिर ये वाली वैल्यू एज इट इज याद रखनी है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको दे देगा कि मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस उस एंगल सेक्शन के लिए कंप्रेशन के अंदर सो एंड सो है, वैल्यू दे देना, तो बस उसका 80% कैलकुलेट करके बता देना कि permissible stress in case of single angle discontinuous strut इतना है, उसका 80% है।
सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट को दो दो रिवेट से ज्वाइन कर दें या फिर एक तरफ रिवेट और एक तरफ वेल्ड कर दिया उसको, तो उस केस में अब इफेक्टिव लेंथ 0.85 एल हो जाएगी और परमिसिबल स्ट्रेसेस उतने ही रहेंगे जितने उसके ऊपर आ सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में कॉम्प्लिकेट करके कैसे सवाल पूछेगा, ऑब्जेक्टिव में कॉम्प्लिकेट करके ऐसे सवाल पूछेगा कि आपको कोई मेंबर दे दिया, एग्जाम्पल के तौर पे आपको कोई मेंबर दे दिया, स्टेटमेंट उसने वही यूज किया कि आपके पास सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट है जिसके लिए मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू 200 एमपीए है और उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है वो है लेट से 2000 mm स्क्वायर। तो आपको ये बताना है what will be the maximum load that can be allowed on this strut. Find maximum load allowed on this. अब इस केस में आपको ये देखना है सबसे पहले तो कि सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट अगर आपको दे दिया तो परमिसिबल स्ट्रेसेस की वैल्यू को रिड्यूस कर देना है 20% से। तो आप सिग्मा डैश बताएंगे कि sigma dash will be equal to 80% of 200, तो आप कहेंगे कि जी 160 एमपीए हुआ, 160 एमपीए इसकी परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू। लोड बताना है तो स्ट्रेस को मल्टीप्लाई करना है एरिया से, स्ट्रेस की वैल्यू 160, एरिया है आपके पास 2000, तो आपके पास आ गया 320 किलो न्यूटन। याद रह पाएगा? ऐसा क्वेश्चन पूछा था लास्ट ईयर, 320 किलो न्यूटन। तो ये वर्ड्स याद रखिएगा, single angle discontinuous strut. Short notes में इतना ही लिखो, ये कैलकुलेशन करने की तो जरूरत ही नहीं है ना, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि स्ट्रेस किसके बराबर, फोर्स किसके बराबर, ये तो पता ही है हमें। बस इतनी सी चीजें लिखो, सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट, क्योंकि फोकस वाला वर्ड वही है। शॉर्ट नोट्स में बड़ी बड़ी कहानियां अगर लिख देते हैं ना, मान लीजिए ये पूरा लिख दिया, तो उस वर्ड पे पर्टिकुलरली फोकस नहीं कर पाते हम कि हाँ क्या वर्ड है जो हमें आइडेंटिफाई करवाएगा कि आपको स्ट्रेसेस की वैल्यू इस केस में चेंज करनी है या लेंथ की वैल्यू चेंज करनी है।
तो सिंगल एंगल डिसकंटिन्यूअस स्ट्रट इतना ही लिखा, फिर उस केस में sigma dash is equal to eighty percent consider करना है हमें। फिर उसके बाद आपके पास single angle discontinuous strut connected by two और मोर रिवेट्स, ये रिवेट वाला भी लिखिएगा इनके अंदर, इसमें रिवेट एट ईच एंड, इसके अंदर रिवेट एट बोथ एंड, तो उस केस में दो दो रिवेट या फिर वेल्ड कर दिया एक तरफ, तो उस केस में आपको क्या कंसीडर करना है, इसमें पॉइंट एट, इसमें एज इट इज स्ट्रेस के बराबर। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद विड्थ ऑफ आउटस्टैंड से रिलेटेड ये ईएससी के मेंस क्वेश्चंस में भी आपसे पूछा जाता है कि विड्थ ऑफ आउटस्टैंड जो है that should not be greater than, कि B upon thickness of flange should not be greater than 16 times working stress method के according. Depth of web upon thickness of web should not be greater than 50 times the thickness of, should not be greater than 50 times. Objective के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ याद रख लीजिएगा तो बेहतर रहेगा, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि ईएससी के अंदर मेंस के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें एग्जामिनर साहब जो थे वो थे देवमानुष, उन्होंने तो ये प्रोविजन भी लिख दिए उसमें कि ये चेक कर लेना भाई, इस सवाल को सॉल्व करते वक्त ये भी चेक कर लेना कि क्या ऐसा है या नहीं है, ये अडॉप्ट कर लेना प्रोविजन। तो हो सकता है एसएससी के अंदर ये चीज़ें आपको ये सुविधा ना मिले। अगर आपसे ऐसे पूछता है कि लोकल बकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए I S eight zero zero क्या रिकमेंड करता है, तो लोकल बकलिंग का मतलब होता है कि कोई एक पोर्शन ये ना बकल कर जाए, ये ना बकल कर जाए, ये ना बकल कर जाए, लोकल बकलिंग का मतलब ये होता है। तो लोकल बकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए जो बी है, बी आपके पास क्या है, विड्थ ऑफ आउटस्टैंड, जितना ये बाहर निकल रहा है वो upon thickness of flange should not be greater than 16, depth of web upon thickness of web should not be greater than 50। तो ये आपके पास कंडीशंस है वर्किंग स्ट्रेस मेथड की। Width of outstand upon thickness of flange should not be greater than 8.5, ये आपके पास लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग आ जाता है। बिल्ट अप सेक्शंस की ज़रूरत कब पड़ती है, जब मार्केट में अवेलेबल हमारे पास सेक्शंस होते हैं वो अगर सफिशिएंट नहीं होते हैं हमारे लोड को कैरी करने के लिए, तो जितना क्रॉस सेक्शनल एरिया हमें चाहिए होता है, अभी अभी जो क्वेश्चन हमने किया ना, अगर हमें पता है कि इस मेंबर के ऊपर लोड कितना आने वाला है तो हम क्या करेंगे, सिंपली उसकी मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस से एरिया को मल्टीप्लाई कर देंगे। अब फॉर अ गिवन मटेरियल कि वो कंप्रेशन में मैक्सिमम कितना स्ट्रेस ले सकता है ये तो फिक्स रहेगा, और मार्केट में जो अवेलेबल सेक्शन है उनका एरिया भी फिक्स हो जाएगा, तो उनकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी फिक्स निकल करके आ जाएगी। लेकिन अगर हम चाहें तो हम बिल्ट अप सेक्शन यूज़ कर लेंगे, एक चैनल सेक्शन ऐसे यूज़ किया, दूसरा चैनल सेक्शन ऐसे यूज़ किया, इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज कर सकते हैं हम, इनका सेक्शन मॉडुलस हम चेंज कर सकते हैं, रेडियस ऑफ गायरेशन चेंज कर सकते हैं, स्लेंडरनेस रेशियो इफेक्टिव निकल करके जो आएगा वो चेंज हो जाएगा। तो सारी चीज़ें हम खेल सकते हैं उनके साथ। तो इसीलिए क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम बिल्ट अप सेक्शंस यूज़ करते हैं जिसमें जितना एरिया हमें चाहिए होता है वो एरिया हम यहाँ के थ्रू अडॉप्ट कर लेंगे।
तो इसीलिए बिल्टअप सेक्शंस हम यूज़ करते हैं। अब दो चैनल सेक्शन को ऐसे ज्वाइन करवा दिया, ऑपोजिट फेसिंग करवा दिया, दो I section use कर लिए, चार एंगल सेक्शन यूज़ कर लिए। इनको साइड से अगर हम देखेंगे तो ये लेसिंग होते हैं इंक्लाइंड मेंबर, लेसिंग के थ्रू ज्वाइन करवा सकते हैं, और बैटन्स होते हैं हॉरिजॉन्टल मेंबर, तो बैटन्स के थ्रू ज्वाइन करवा सकते हैं, लेसिंग एंड बैटन्स दोनों के थ्रू करवा सकते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन आपको लेसिंग का दिख रहा है, उधर वाला बैटन का दिख रहा है, दोनों के भी कॉम्बिनेशन आपको मिल सकते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपसे पूछेगा कि लेसिंग जो है इसका radius of gyration, radius of gyration एक ऐसा डिस्टेंस होता है जिसका स्क्वायर करके एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्रोवाइड कर देता है। तो अगर बी इसकी विड्थ है, टी इसकी थिकनेस है, तो root of I by A कर देंगे, B T cube upon twelve into B T, यहाँ से आ गया आपके पास टी बाई रूट ट्वेल्व। तो डायरेक्टली रेडियस ऑफ गायरेशन अगर किसी लेसिंग का पता करना है या लेसिंग फ्लैट का पता करना है, फ्लैट समझ में आ गया, शुरू में हमने डिस्कस किया था वो। Next objective question, slenderness ratio of lacing कितना कंसीडर किया जाता है, तो मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो लेसिंग का 145 कंसीडर करना है। एंगल होगा कितना, 40 से लेके 70 डिग्री होगा। अगर आपने रिवेट्स यूज की हैं, वेल्ड किया है तो 60 से 90 तक लेके जा सकते हैं। डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, लेसिंग की लेंथ से रिलेटेड, लेसिंग की विड्थ से रिलेटेड, लेसिंग की थिकनेस से रिलेटेड और लेसिंग के रेडियस ऑफ गायरेशन, लेसिंग का मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो। फिक्स्ड पांच क्वेश्चन है लेसिंग से रिलेटेड जो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, चाहे छोटा सा न्यूमेरिकल दे देगा, चाहे डायरेक्ट एज इट इज पूछ लेगा। Radius of gyration T by root twelve, maximum slenderness ratio आपके पास 145, एंगल कितना, एंगल आपके पास 40 टू लेकर 40 से 70 तक, वेल्डिंग है तो 60 से लेकर के 90 तक का। लेंथ ऑफ लेसिंग से रिलेटेड अगर हम बात करें तो अगर आपने सिंगल लेसिंग इस्तेमाल की है तो sorry thickness of lacing, thickness of lacing जो आप कंसीडर करते हैं वो होगा इफेक्टिव लेंथ अपॉन 40 टाइम्स अगर सिंगल लेसिंग है ऐसे वाली, अगर डबल लेसिंग है, ये ऐसे भी यूज कर रखी है आपने, अगर डबल लेसिंग है ऐसे क्रॉस बना बना के यूज कर रखी है आपने, तो उस केस में क्या होगा, इफेक्टिव लेंथ बाय 60, इतना कम से कम विड्थ होना चाहिए। ये आपसे डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में पूछता, पूछता है। इफेक्टिव लेंथ लेसिंग की अगर सिंगल लेसिंग कर रहे हैं तो एज जो लेंथ आपकी होती है उसी के बराबर ही कंसीडर करेंगे। डबल लेसिंग के केस में 0.7 टाइम्स ले लेंगे, वेल्डिंग के केस में भी 0.7 टाइम्स लेंगे। Minimum width of lacing member, जितना आपको रिवेट का डायामीटर दिया हुआ हो उसका ऑलमोस्ट 3 टाइम्स कर लीजिएगा। Minimum width of lacing member जो है वो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, almost 3 times the nominal dia of rivet consider कर लीजिएगा। रिवेट का डाया अगर आपके पास है 20 एम एम तो 20 इंटू थ्री सिक्सटी, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं minimum width of lacing member. Minimum thickness already देख ली हमने कि लेंथ के करस्पॉन्डिंग आप ऑब्जर्व करते हैं, लेंथ अपॉन 40 सिंगल लेसिंग के केस में, इफेक्टिव लेंथ अपॉन 60 डबल लेसिंग के केस में आपको ये याद रखनी है वैल्यूज। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है हमारे पास नेक्स्ट, लोकल बकलिंग को अगर आपको प्रिवेंट करना है, लोकल बकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम कहते हैं कि किसी कंपोनेंट को लोकल बकलिंग से बचाना है अगर हमें, तो उसका स्लेंडरनेस रेशियो 50 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और उस कंपोनेंट का स्लेंडरनेस रेशियो 0.7 टाइम्स पूरा का पूरा जो आपका कॉलम है उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कहने का अर्थ है कि अगर आप ये चाहते हैं कि मुझे इतने पर्टिकुलर लेंथ में बकलिंग को प्रिवेंट करना है, तो इस पर्टिकुलर मेंबर का जो स्लेंडरनेस रेशियो है वो 50 से ज़्यादा ना हो और इतने पर्टिकुलर मेंबर का स्लेंडरनेस रेशियो पूरे ओवरऑल कॉलम के स्लेंडरनेस रेशियो के 70% से ज़्यादा ना हो। So slenderness ratio of that component should not be greater than 50, should not be greater than 0.7 times the slenderness ratio of column. Tack rivet अगर आपने यूज कर रखी है तो उस केस में 40 से ज़्यादा या 0.6 टाइम्स ऑफ कॉलम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। At the end of lacing system at top and bottom tie plates जो है वो प्रोवाइड कर दी जाती है, जिन्हें बैटन प्लेट्स हम बोलते हैं। फोर्सेस की अगर हम बात करें तो फोर्स जो है वो V by two cosec theta या फिर two V by N cot theta आपके पास इन लेसिंग्स के अंदर आते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछता है, लेसिंग को डिजाइन किसके लिए किया जाता है? लेसिंग को डिजाइन किया जाता है ट्रांसवर्स शीयर के लिए। याद रखना है किसके लिए डिजाइन करते हैं, ट्रांसवर्स शीयर के लिए, जिसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, जिसकी वैल्यू होती है 2.5% ऑफ कॉलम लोड के लिए या फिर एक्सियल लोड के लिए। ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट्स में क्वेश्चन दिए हुए होंगे जिसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा, lacing is designed for 2.5% of axial load. Incomplete answer है। लेसिंग को डिजाइन करते हैं ट्रांसवर्स शीयर के लिए, जिसकी वैल्यू किसके बराबर कंसीडर की जाती है, 2.5% ऑफ एक्सियल लोड के बराबर कंसीडर की जाती है। सो लेसिंग्स आर डिजाइंड फॉर, अगर आपको वर्ड दिखे तो आपको चूज करना है कि ट्रांसवर्स शीयर फोर्स के लिए डिजाइन करते हैं जिसकी वैल्यू होती है 2.5% ऑफ कॉलम लोड के बराबर। और फोर्सेस की अगर हम बात करें तो V by two sine theta या V by four sine theta depending upon single lacing है या डबल लेसिंग आपके पास है। बैटन के केस में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की इफेक्टिव लेंथ बैटन कॉलम की 10% से बढ़ा देते हैं, लेस्ड कॉलम की 5% से बढ़ा देते हैं। Minimum number of battens 4 use करते हैं और बैटन्स जैसे प्रोवाइड किए जाते हैं, एक ये जै-, जैसा है इसका सिमिलर उस तरफ ऑपोजिट साइड पे भी प्रोवाइड किया जाएगा, इस तरीके से प्रोवाइड करते हैं। इफेक्टिव स्लेंडरनेस रेशियो ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर ही लिया। Next effective depth, effective depth की अगर हम बात करें, effective depth should not be less than the distance between centroid component of the member. Effective depth of members should not be less than, alpha से कम नहीं होनी चाहिए। जो डेप्थ ऑफ मेंबर, ये आप यहां पर देख लीजिए, ये वाला एक चैनल सेक्शन, ये दूसरा चैनल सेक्शन, इन दोनों के सीजी से लेकर के सीजी तक का जो डिस्टेंस है वो अगर हमने अल्फा बोला तो इफेक्टिव डेप्थ जो है आपकी बैटन की वो अल्फा से कम नहीं होनी चाहिए। Effective depth should not be less than twice the width of one component. एक प्लेन में टॉप व्यू से देखेंगे तो अगर ये बी है तो इस बी के ट्वाइस से भी कम नहीं होनी चाहिए ये इफेक्टिव डेप्थ ऑफ बैटन। फिर उसके बाद थिकनेस ऑफ बैटन की अगर हम बात करें तो थिकनेस ऑफ बैटन इस कॉल, इस चैनल और इस चैनल के सीजी का जो बीच का डिस्टेंस था जिसे हमने अल्फा से डिनोट कर रखा था, तो वो अल्फा बाई 50 से ज़्यादा ही रहना चाहिए। फिर उसके बाद लोकल बकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए, जैसे अगर हम चाहते हैं कि ये जो मेंबर था यहाँ से लेकर के यहाँ तक लोकली बकल ना हो जाए, ये इतना मेंबर ऐसे बेंड ना कर जाए, तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि इसका स्लेंडरनेस रेशियो 50 से कम रहे, 0.7 टाइम्स कॉलम जो है उसके स्लेंडरनेस रेशियो से कम रहे। वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, C upon radius of gyration. C मतलब इन दोनों मेंबर्स के बीच का यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस, यानी कि इफेक्टिव लेंथ इतने मेंबर की अपॉन रेडियस ऑफ गायरेशन इसी की, जिसकी लोकल बकलिंग की बातें हो रही हैं। तो ये प्रोविजन तो सेम लेसिंग में जो पढ़ा वही था, बस बैटन्स जो है इनकी इफेक्टिव डेप्थ अल्फा से कम नहीं होनी चाहिए, दोनों मेंबर के सीजी के बीच का डिस्टेंस, इसके विड्थ ट्वाइस ऑफ बी, एक सिंगल मेंबर की मेंबर की प्लान में ये जो विड्थ आ रही है इससे कम नहीं होना चाहिए, अल्फा बाई 50 से ज़्यादा इसकी थिकनेस होनी चाहिए, और ये वाले लोकल बकलिंग वाले प्रोविजंस जो हैं ये तो है ही। इंटरमीडिएट बैटन के लिए depth three by four alpha two B के बराबर, टू बी इनसे ज़्यादा होनी चाहिए। फिर उसके बाद कॉलम स्प्लाइसिंग की बात करें तो कॉलम स्प्लाइस कर देने का मतलब कॉलम की लेंथ बढ़ा देने से होता है। कॉलम स्प्लाइसिंग के अंदर हम बात कर रहे हैं कि कॉलम की जब स्प्लाइसिंग करते हैं, क्यों करते हैं? ताकि उसकी लेंथ बढ़ा पाए। हमारे पास मार्केट में डेजिग्नेटेड लेंथ जो है वो फिक्स लेंथ के ही कॉलम आते हैं, फिर उनकी लेंथ अगर बढ़ाना चाहते हैं तो स्प्लाइस प्लेट्स प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। ये फ्लेंज पे प्रोवाइड कर रहे हैं या वेब पे प्रोवाइड कर रहे हैं, इसके ऊपर आ जाएगा कि फ्लेंज वाली स्प्लाइसिंग है या वेब वाली है। अगर आपके एंड्स जो हैं कॉलम के वो एकदम स्मूथ है, अगर आप कॉलम जो है आपका उसके एंड्स कि इस कॉलम का एंड ऊपर वाले का और नीचे वाले का स्मूथ है, तो हम ये मान लेंगे कि 50% लोड तो डायरेक्ट ऐसे ट्रांसफर हो रहा है कॉन्टैक्ट टू कॉन्टैक्ट, एक कॉलम के दूसरे कॉलम के ऊपर डायरेक्ट बियरिंग एक्शन के थ्रू तो 50% हो रहा है, और बचा हुआ 50% लोड कॉलम से आएगा इस प्लेट पे, प्लेट से फिर यहाँ पर जाएगा कुछ इस प्रकार से। अब इस तरफ भी यूज कर रखी है, इस तरफ भी यूज कर रखी है, तो अकॉर्डिंगली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा लोड आधा आधा इन प्लेट्स में। तो अगर मश-, जो कॉलम के एंड है वो मशीन्ड है या स्मूथ है तो P by two load bearing action के through, P by two splice के थ्रू जाएगा। अगर वहां पर मोमेंट भी प्रेजेंट है, मोमेंट भी आ जाता है, तो एम बाई एच मोमेंट की वजह से भी फोर्स आ जाएगा। हमने बोला P by two load transfer होगा डायरेक्ट बियरिंग एक्शन के थ्रू, बचा हुआ पी बाई टू पी बाई फोर इस तरफ से, पी बाई फोर इस तरफ से, पी बाई टू तो डायरेक्ट यहां से ऐसे निकल गया। तो पी बाई फोर एक प्लेट के ऊपर लग रहा है, पी बाई फोर एक प्लेट के ऊपर लोड आ रहा है, मोमेंट भी आ गया तो एम बाई एच भी उसके अंदर एड ऑन कर लेंगे हम। स्प्लाइसिंग कहां से कहां तक की जानी चाहिए, ऑब्जेक्टिव में ये भी क्वेश्चन आपसे पूछता है। स्प्लाइसिंग कहां पर करते हैं, स्प्लाइसिंग करते हैं H by three to H by four from the top या फिर बॉटम ऑफ द फ्लोर, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट, अगर मशीन्ड नहीं है, दोनों एंड्स स्मूथ नहीं है, कॉलम को एक कॉलम को दूसरे के ऊपर रखा, दोनों एंड्स अगर स्मूथ नहीं है तो उस केस के अंदर क्या होगा, अब सारा का सारा लोड स्प्लाइस प्लेट्स के थ्रू ट्रांसफर होगा। दो प्लेट्स अगर यूज कर रखी हैं तो पी बाई टू यहाँ से, पी बाई टू यहाँ से ट्रांसफर होगा। और फिर अगर मोमेंट भी लग रहा है तो हर प्लेट के अंदर टोटल लोड कितना आ जाएगा, P by two plus M by H आ जाएगा। बस इतनी सी चीज याद रखनी है। वेब के ऊपर अगर स्प्लाइसिंग कर रहे हैं तो वेब पे भी ऐसे प्लेट यूज कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या पूछ सकता है कि अगर वेब स्प्लाइसिंग करेंगे तो रिवेट के ऊपर कितने शियरिंग प्लेन बनेंगे, तो रिवेट के ऊपर एक शियर प्लेन ये, दूसरा शियर प्लेन ये आ जाएगा आपके पास। अगर वेब स्प्लाइसिंग करेंगे तो टोटल होल्स कितने किए जाएंगे, एक होल इस प्लेट में, एक होल इसके अंदर, एक इसके अंदर, तीन होल्स किए जाएंगे। तो ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो सिंपल अपनी समझ से कर सकते हैं कि इस रिवेट को ऐसे अगर इंसर्ट करना है तो इस प्लेट में एक होल, एक इसमें, एक इसके अंदर, तीन होल्स टोटल किए जाएंगे। फिर उसके बाद कॉलम बेसिस के ऊपर आए अगर हम, तो कॉलम बेस के अंदर आपको एक चीज़ तो ये याद रखनी है, permissible tensile stress of bolt used in column base is 120 MPa, ये हम यूज करते हैं, आपसे अगर ऑब्जेक्टिव में पूछता है तो। ये छोटे से प्यारे से फॉर्मूले अगर आपको याद रह पाए तो याद रख लीजिएगा कि थिकनेस ऑफ बेस प्लेट कितनी करते हैं, वरना अब तक तो एज सच पूछा नहीं गया है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें गजेट बेस, तो गजेट बेस के अंदर जब भी लोड्स बहुत ज़्यादा लार्ज होते हैं उस केस में गजेट बेस का इस्तेमाल होता है। Critical section for bending moment क्या होता है, is at the toe of gusset plate. Gusset plate के टो के ऊपर ही क्रिटिकल सेक्शन जो होता है बेंडिंग के लिए होता है। ये आपको ऑब्जेक्टिव में याद रखना है। ग्रिलेज फाउंडेशन, जहां पर भी सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी कम होगी वहां पर ग्रिलेज फाउंडेशन यूज किया जाएगा। ऑब्जेक्टिव में यही क्वेश्चन आपसे वो पूछता है। डिस्ट्रीब्यूशन एरिया बहुत ज्यादा लार्ज होता है इसके अंदर। बीम से संबंधित क्वेश्चन क्या पूछेगा, M by I equals to sigma by Y equals to E by R. Simple से न्यूमेरिकल होंगे इस क्वेश्चन से रिलेटेड। लेटरली अनसपोर्टेड बीम का मतलब है कि बीम, बीम के कंप्रेशन फ्लेंज को साथ में नहीं कास्ट कर रखा है स्लैब के। अगर स्लैब के साथ मोनोलिथिकली कास्ट कर रखा है तो वो लेटरली सपोर्टेड या फिर लेटरली रिस्ट्रेन्ड बीम हो जाएगी। तो बस ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है कि हम बोलते हैं कि वेब शीयर में अच्छा होता है, तो वेब का एरिया इतना ना मान करके वेब का एरिया पूरा ऊपर से लेकर के नीचे कंसीडर करेंगे, वेब का एरिया पूरा ये कंसीडर करेंगे। तो इसीलिए इफेक्टिव एरिया ऑफ वेब जो माना जाता है वो total depth of beam into thickness of flange के बराबर, थिकनेस ऑफ वेब के बराबर कंसीडर करते हैं। ये आपके पास यहाँ पर थिकनेस ऑफ वेब आ गया, और ये यहाँ से यहाँ तक टोटल डेप्थ ऑफ बीम, तो D into D into T W. तो शियर स्ट्रेस जब कैलकुलेट किया जाएगा, shear force upon D into T W हम कंसिडर करते हैं। तो ऑब्जेक्टिव में भी ये एज इट इज स्टेटमेंट ही दिया गया था कि बीम के डिजाइन के लिए हम एरिया जो कंसिडर करते हैं effective area, that is total depth of beam into thickness of web, ये कंसीडर किया गया। फिर उसके बाद वेब बकलिंग जो होती है वो इस तरीके से मेंबर यहाँ पर बकल कर जाएगा। वेब क्रिपलिंग और वेब बकलिंग में डिफरेंस क्या है? वेब क्रिपलिंग कंसंट्रेटेड लोड्स के कारण होती है कि जब जंक्शन होता है जहां पर ये फ्लेंज और वेब का जो जंक्शन है यहाँ पे वो क्रिपल कर जाता है, यहाँ पे वो क्रिपल कर जाता है कुछ इस प्रकार से ऐसे, तो इसे बोल देते हैं वेब क्रिपलिंग हो जाना। नेक्स्ट गैंट्री गर्डर्स की अगर हम बात करें तो गैंट्री गर्डर्स पर एक तो ग्रेविटी लोड्स लगते हैं, वर्टिकल लोड, एक लोड लगेगी जब ये ट्रॉली मूव करेगी और दूसरा ये क्रेन ब्रिज जब मूव करता है। एक तो ट्रॉली मूव करेगी और एक ब्रिज जब मूव करता है। ट्रॉली या crab left to right move करेगी और ये इनटू द प्लेन ऐसे मूव करेगा इस रेल के ऊपर, ये आपको याद रखना है। Objective questions, objective question electrically operated अगर क्रेन है तो वर्टिकल लोडिंग में अब एक तो ग्रेविटी लोड्स लग गए, ग्रेविटी मतलब इन सबका जो वेट है उसकी वजह से आ गया। अब ये जो क्रेन मूव करेगी, क्रेन रुकेगी, क्रैब मूव करेगा, रुकेगा, क्रैब तो इसके ऊपर ऐसे चलेगा, ट्रॉली या क्रैब इस तरीके से, और ये क्रेन ब्रिज मूव करेगा ऐसे इनटू द प्लेन आगे आएगा पीछे जाएगा। तो इनकी वजह से आपको कितना, इनके इंपैक्ट की वजह से, चलने की वजह से, रुकने की वजह से बार बार, उनकी वजह से लोड के अंदर कितना और एडिशन करके कंसीडर करें हम। तो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन अगर है तो 25% कंसीडर कर लीजिएगा मैक्सिमम स्टैटिक व्हील लोड का, मैक्सिमम स्टैटिक रुके हुए लोड के करस्पॉन्डिंग जो आप बात कर रहे हैं उसका कर लीजिए। मैनुअली ऑपरेटेड अगर आपके पास क्रेन है तो मैनुअली ऑपरेटेड के केस में 10% आप कंसीडर करेंगे। फिर आते हैं बात horizontal force transverse to the rail. ये रेल थी, इस रेल के ट्रांसवर्स डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल फोर्स जो है, तो उस केस में आप इसकी वजह से, ट्रॉली की वजह से आएगा। अब ये, ये horizontal force transverse to the rail की, ये ट्रॉली ऐसे मूव की फिर वापस ऐसे आई, तो ये ट्रांसवर्स टू द रेल, ये रेल थी यहाँ पर। इसके केस में अगर हम बात करेंगे तो इसके केस में कैसे कंसीडर करेंगे हम, देखिएगा। Horizontal force transverse to the rail के केस में अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड अगर आपके पास क्रेन है तो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन के केस में ये जो ट्रॉली थी हमारी, इस ट्रॉली या जो क्रैब है इसका 10% वेट आप ऐड कर लेंगे। मैनुअली ऑपरेटेड अगर है तो उस केस में आप इसका 5% अडॉप्ट कर लेते हैं। Horizontal force along the rail, अगर ये पूरा का पूरा क्रैब, ये जो, अ, क्रेन ब्रिज है, ये क्रेन ब्रिज पूरा का पूरा ऐसे मूव कर रहा था, तो इस डायरेक्शन में, इनटू द प्लेन वाली डायरेक्शन में, रेल की डायरेक्शन में हम जो अडॉप्ट करेंगे तो पूरा ये जो जितना वेट आ रहा था इन सब की वजह से, और जब ये रुका हुआ होता तो उस केस में जो वैल्यू होती उसका 5% और एड ऑन कर दीजिए आप। Clear? Permissible stresses in gantry girder ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। बस गलतियां कहां पर होती हैं, गलतियां यहां पर होती है, ये 50 टन और 500 किलो न्यूटन जो है इनके केस में गड़बड़ होती है। याद रह पाएगा 50 टन या 500 किलो न्यूटन, ऑब्जेक्टिव में देख लीजिएगा कि उसने टन में बोला है या किलो न्यूटन में बोला है। जैसा एग्जाम्पल क्वेश्चन हमने किया 200 किलो न्यूटन वाला, उसमें देखने में ऐसा प्रतीत होता है कि हमें ये फॉर्मूला यूज करना है। सॉरी 200 किलो न्यूटन था तो हाँ, ये 50 टन अगर हम याद रखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग हमें ऐसा ही लगेगा कि ये वाला फॉर्मूला यूज करना है ग्रेटर देन 50 टन वाला, जबकि क्वेश्चन में यूनिट किलो न्यूटन में दी हुई थी। तो इनमें कंफ्यूज मत होइएगा, ये याद रखिएगा बस कि कौन सा यूज करना है। और बताएं क्या हालचाल, सब बढ़िया? 1 ton is how many newton? एक टन में होते हैं 1000 किलो, फिर इंटू 9.81 कर लीजिए। सब बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं। प्लेट गर्डर क्या होती है? टेस्ट में पहले 120 आते थे, टेस्ट से याद आया, आज टेस्ट करेंगे हम, आराम से टेंशन फ्री होकर के वो टेस्ट दीजिएगा। कुछ क्वेश्चंस जान के ऐसे आएंगे जो आप कर ही ना पाएँ, 15 से 20 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपसे होंगे ही नहीं। पहले ही मानकर चल लीजिएगा कि मास्टर जो है वो आज घर पे लड़ लड़ा के आया है तो वो आप ही पे गुस्सा उतार रहा है, 15 से 20 सवाल तो गलत करवाएगा। बाकी जो आए उनमें से जज कर लीजिएगा कि कितने आप कर पाए कितने आप नहीं कर पाए।
चलो आगे बढ़े, लेट्स स्टार्ट। प्लेट गर्डर कहाँ यूज करते हैं? प्लेट गर्डर जो है, प्लेट गर्डर इस्तेमाल होता है जैसे बिल्टअप कॉलम हम बनाते हैं ना, अपनी मर्जी से अपने हिसाब का कॉलम बना लेते हैं। जैसे आप में से बहुत सारे गेमर मित्र हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग आप मार्केट से जो सी पी यूज़ या जो कंप्यूटर लैपटॉप आते हैं वो नहीं खरीदते हैं, आप कहते हैं मैं अपना असेंबल करूँगा अपने अकॉर्डिंग, मुझे कितना ग्राफिक कार्ड चाहिए, मुझे कितना मेमोरी चाहिए, कितना सी पी यू यूसेज, किस टाइप की हार्ड डिस्क या जो सी पी यू केस है वो कैसा होना चाहिए, मॉनिटर कैसा होना चाहिए, ये सारी चीज़ें तो आप खुद असेंबल करते हैं अपने अकॉर्डिंग, बिल्टअप कंप्यूटर बना लेते हैं हम। वैसे ही यहाँ पर बिल्टअप कॉलम्स या बिल्टअप बीम्स की बात कर रहे हैं, तो बिल्टअप कॉलम हम ऑलरेडी देख चुके, अब बात आ रही है बिल्टअप बीम्स की या प्लेट गर्डर बोल देते हैं। इसके अंदर एंगल सेक्शंस का यूज़ किया हमने, एंगल सेक्शन के साथ साथ में हमने यहाँ पर एक प्लेट यूज़ की और नीचे एंगल सेक्शन फिर से। अब ये वेब प्लेट है, इस वेब प्लेट का वो हिस्सा जो कि इस फ्लेंज वाले पोर्शन में दबा हुआ है, एम्बेडेड है, उसे हम क्या बोल देते हैं, वेब इक्विवेलेंट बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव में वेब इक्विवेलेंट की वैल्यू भी पूछता है। सिमिलरली वेब इक्विवेलेंट यहाँ पर, वेब इक्विवेलेंट यहाँ पर। आप चाहें तो कवर प्लेट्स भी यूज़ कर सकते हैं, एक प्लेट ऊपर एक प्लेट नीचे, तो ये फ्लेंज प्लेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर डेप्थ जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक वेब की क्लियर डेप्थ को डी वन से हमने डिनोट किया। कंप्रेशन फ्लेंज मतलब इस फ्लेंज की बात हो रही है, कंप्रेशन फ्लेंज के अंदर जो वेब इक्विवेलेंट कंसीडर किया जाता है वो वेब इक्विवेलेंट कंसीडर किया जाता है एरिया ऑफ वेब बाय 6 से। अगर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है कि find out the if area of flange is या एरिया ऑफ कंप्रेशन फ्लेंज इतना इतना सो एंड सो दे रखा है आपको, तो आपको total area of compression flange पूछेगा, तो उस केस में एरिया ऑफ फ्लेंज तो ऐड करना ही होगा। या फिर मान लीजिए इस एंगल सेक्शन, इस एंगल सेक्शन, इनके एरियाज दे दिए, प्लेट दे दिया, उसका एरिया भी अगर आपको दे दिया। पूरा क्वेश्चन ही देख लीजिए, क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है। क्वेश्चन में आपको वो दे देगा, लेट से इसका एरिया 1000, इसका एरिया 1000, इसका एरिया 2000, और अब जो वेब प्लेट इस्तेमाल हुई इस वेब प्लेट का एरिया आपको दे दिया 6000। तो आपसे पूछेगा what is the, what is the net या what is the effective compression flange area. तो आपको इफेक्टिव कंप्रेशन फ्लेंज एरिया क्या बताना है, आपको ये पोर्शन देखना है पूरा, आपको कौन सा पोर्शन देखना है? आपको ये वाला पोर्शन पूरा देखना है। इस पूरे पोर्शन के अंदर क्या क्या ऑब्जर्व करेंगे हम? एक तो एरिया 2000, एक ये 1000, एक ये 1000, तो हमारा एरिया आ जाएगा 2000 plus 1000 plus 1000 plus area of web by 6। Area of web plate है 6000, तो 6000 बाय 6, तो 5000 ओवरऑल आंसर हमारा आ जाएगा। 5000 ओवरऑल एरिया आ जाएगा। समझ गए क्या कहना चाह रहे हैं हम? यही ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। ऑब्जेक्टिव में आईईएस में क्वेश्चन कैसे आया था? उसके अंदर क्वेश्चन ऐसे आया था कि the effective area of compression flange is considered as, चार ऑप्शन दे दे और उन ऑप्शंस में करेक्ट आंसर जो चूज करना था वो ये था कि area of flange plus area of web by 6, बस इतना ऑप्शन दिया हुआ था। तो उसमें समझ में आ गया हमें कि ये एरिया ऑफ फ्लेंज कैलकुलेट कर लीजिएगा सारा, और ये जो वेब इक्विवेलेंट बीच में ये जो छोटा सा पोर्शन है इसके लिए आपको ये एरिया भी काउंट करना होगा, एरिया ऑफ वेब बाय 6। तो ऐसा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा था। रिपीट सर, रिपीट में दो, दो हज़ार ये हो गया, हज़ार ये, हज़ार ये, तो कितना हुआ 4000 तो आ गया। अब ये जो बीच में वेब इक्विवेलेंट बचा, ये एरिया कितना मानते हैं, ये वेब इक्विवेलेंट वाला एरिया मानते हैं area of web by 6। तो एरिया ऑफ वेब प्लेट आपको 6000 दे रखा है। तो इस तर-, इतने का एरिया जो कैलकुलेट करते हैं उसमें इस एंगल सेक्शन का, इसका, यहाँ अगर कोई प्लेट यूज की उसका, और ये जो बीच में वेब इक्विवेलेंट बच गया इसका। फ्लेंज में एंगल का एरिया अगर वो फ्लेंज वाले पोर्शन में कंट्रीब्यूट कर रहा है तो ले रहे हैं। सर ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं क्या? ऐसा हमने खुद बनाया है, ऐसा आया हुआ है। चलें आगे, नेक्स्ट टेंशन फ्लेंज की अगर हम बात करें तो टेंशन फ्लेंज के अंदर आप एरिया ऑफ फ्लेंज जितना होगा उसमें area of web by 8 add कर देंगे अगर आपसे यहाँ पर ये टोटल एरिया पूछा जाता है या इफेक्टिव एरिया फ्लेंज का आपसे पूछा जाता है। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट चीज, पहली इंपॉर्टेंट चीज प्लेट गर्डर में ये है। फिर उसके बाद आपसे प्लेट गर्डर में ये थोड़ी बहुत और कहानियां, इनमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो, वो देख लीजिए। इसमें है आपके पास कि self weight of plate girder कितना कंसिडर किया जाता है, तो जो लोड उस पर आ रहा है W by three hundred kilo newton per metre adopt करेंगे, या लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग आप लेंगे 1.5 डब्ल्यू अपॉन 300 या फिर डब्ल्यू बाई 200 कह लीजिए। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो वेब बकलिंग कब होगी कब नहीं होगी। Clear depth, clear depth upon thickness of web 85 से कम है तो वेब बकलिंग नहीं होगी।
अगर 85 से ज़्यादा है तो वर्टिकल स्टिफनर्स की ज़रूरत पड़ेगी आपको। 200 से ज़्यादा है अगर, तो उस केस में आप हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स प्रोवाइड करेंगे अबव न्यूट्रल एक्सिस, यानी कि ये स्टिफनर्स जो प्रोवाइड कर रहे हैं न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर प्रोवाइड करेंगे। ये वर्टिकल स्टिफनर्स आ गए, ये हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स आ गए, ये प्रोवाइड करेंगे ताकि ये बकल ना हो, ये प्लेट आपकी ऐसे बकल ना हो। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं, अगर effective depth upon thickness of web 250 से ज़्यादा है तो vertical stiffener and additional horizontal stiffener provide किए जाएंगे न्यूट्रल एक्सिस पर। 400 से ज़्यादा है तो सेक्शन को रीडिजाइन ही करेंगे। After providing all the stiffeners, lesser clear dimension of the web panel should not exceed 180 mm। ये जो वेब का पैनल बन गया, इस पैनल के जो डायमेंशन है वो 150 टाइम्स थिकनेस ऑफ वेब से ज़्यादा एक्सीड ना करे। ग्रेटर क्लियर डायमेंशन जो वेब पैनल का है वो 270 थिकनेस ऑफ वेब से ज़्यादा एक्सीड ना करे। लेसर वाला इन दोनों में से छोटे वाला, ये पैनल जो बना इस पैनल का छोटा डायमेंशन 180 TW से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसका बड़ा डायमेंशन 270 TW से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। टेंशन मेंबर्स, आधे से ज़्यादा टेंशन मेंबर हमारा वहीं पर कवर हो जाता है जहां पर हम बात करते हैं कनेक्शंस की, तो वहीं पे हमने देख लिया था उसका। Gross section yielding, net section rupture, block shear failure. Gross section में मतलब पूरा का पूरा प्लेट का जो सेक्शन है वही पूरा यील्ड कर रहा है। नेट सेक्शन रप्चर जहां पर होल्स है वहां से वो मेंबर फेल हो रहा है। ब्लॉक शेयर फेलियर में एक पूरा का पूरा ब्लॉक जो है वो सेपरेट आउट हो गया। तो ग्रॉस सेक्शन यील्डिंग के अंदर F Y upon gamma M naught into gross area consider करेंगे और पार्शियल फैक्टर सेफ्टी मटेरियल के लिए 1.1 यहाँ पर यूज होता है। नेट सेक्शन रप्चर में अब नेट एरिया कंसिडर किया जाएगा, एरिया ऑफ होल्स हटा करके कंसिडर किया जाएगा। 0.9 F U upon gamma M one के बराबर आ जाता है ये। ब्लॉक शेयर फेलियर में कि पहले शेयर के अंदर यील्ड करा, टेंशन में पूरा का पूरा कट गया, फ्रैक्चर हो गया, या फिर टेंशन में यील्ड किया और शेयर के अंदर वो कट गया, फ्रैक्चर हो गया, तो इनके केस में यहाँ पर ब्लॉक शेयर फेलियर के छोटे छोटे प्यारे प्यारे फॉर्मूले। मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, ये सारा टेबल कंप्रेशन मेंबर में आ गया। लॉन्ग जॉइंट किसको बोलते हैं? अगर रिवेट्स यूज किए आपने और लेंथ ऑफ जॉइंट जो है वो 15 टाइम्स द नॉमिनल डाया से ज़्यादा है अगर ओवरलैप का लेंथ, तो उस केस में उसे लॉन्ग जॉइंट कहा जाएगा। वेल्ड किया है तो 150 टाइम्स थिकनेस ऑफ थ्रोट से ज़्यादा अगर है तो उसे लॉन्ग जॉइंट कहा जाएगा, ये आपको याद रखना है। ग्रिप लेंथ ऑलरेडी हमने डिस्कस कर ली थी। शियर लैग का इफेक्ट क्या होता है? Shear lag non uniform straining को शियर लैग बोलते हैं। आपने यहाँ से इसके ऊपर फोर्सेस लगाए, जहां फोर्सेस लगे वहां से ज़्यादा इलोंगेट हो गया, जहां पर नहीं थे वहां पर कम हो गया। ये यूनिफॉर्मली स्ट्रेन नहीं हुआ, यहाँ पर मेंबर के डायमेंशन ज़्यादा बढ़े एज कंपेयर टू जितना मिड पे आया यहाँ पर। तो नॉन यूनिफॉर्म स्ट्रेनिंग को कहते हैं शियर लैग। जैसे आप बोलते हैं ना कि सर क्लास चल रही है, ऑडियो या वीडियो का लैग हो रहा है, एक चीज़ दूसरे से पीछे रह रही है, तो वैसे ही शियर लैग कर गया, शियर यहाँ ज़्यादा आ गया, यहाँ कम हो गया, शियर लैग का इफेक्ट आ गया। अब इनको कहाँ देखने को मिलता है हमें?
हमें जैसे मान लीजिए कोई एंगल सेक्शन था, अब इस एंगल सेक्शन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस एंगल सेक्शन को, अगर इस एंगल सेक्शन को हमने किसी प्लेट से कनेक्ट कर दिया, लेट से यहाँ पर कोई एक प्लेट यूज कर लिया हमने, इस प्लेट से इसको कनेक्ट किया, तो अब होगा क्या, यहाँ पर एक रिवेट यूज कर ली हमने, एक क्या लाइन ऑफ रिवेट्स यूज कर ली यहाँ पर, तो उस केस में अब यहाँ पर कनेक्टेड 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 कनेक्टेड, तो इस प्लेट से ये एंगल सेक्शन का ये वाला लेग ही कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड नहीं है, ये आउटस्टैंड वाला बाहर निकलने वाला ये वाला कनेक्टेड नहीं है। तो ऐसे केस में जब भी इनके ऊपर फोर्सेस आएंगे ना, तो ये प्लेट के ऊपर फोर्स यहां पर लग रहा है और इस एंगल के ऊपर जो फोर्स लगेगा, इस एंगल पर लगने वाला फोर्स जो है वो ज्यादातर कहां से ट्रांसफर होगा, इस कनेक्टेड लेग से होगा। तो कनेक्टेड वाले लेग में ज्यादा डायमेंशनल चेंजेस आएंगे एज कंपेयर टू अनकनेक्टेड। तो अनकनेक्टेड वाले के अंदर जो स्ट्रेन है वो पीछे रह गया, तो इसीलिए हम इसको बोल देते हैं कि यहाँ पर शियर लैग इफेक्ट आ गया। इसके लिए हम क्या करते हैं कि ये लेग भी पार्टिसिपेट कर पाए इस लोड कैरिंग ऑपरेशन के अंदर, तो इसके लिए हम लग एंगल का इस्तेमाल कर लेते हैं। यहाँ पे एक एंगल लेंगे, लग एंगल लगा देंगे इसके ऊपर। अब जब ये लग एंगल इसके ऊपर लग गया तो उससे क्या फायदा हो जाएगा, उससे अब ये जो अनकनेक्टेड लेग था ये भी डायरेक्टली ऐसे कनेक्ट हो गया, इससे इनडायरेक्टली कनेक्ट हो गया। लग एंगल की मदद से ये एंगल सेक्शन का अनकनेक्टेड लेग अब इसके साथ कनेक्ट हो गया, ये इसके साथ हो गया। ठीक है, तो लग एंगल क्या काम करते हैं ये आप यहां से देख लीजिए कि जैसे एक चैनल सेक्शन भी हो सकता है। अब इस चैनल सेक्शन को अगर ऐसे कनेक्ट किया हमने तो ये वेब वाला पोर्शन तो इस प्लेट से कनेक्टेड है, लेकिन ये फ्लेंज ये फ्लेंज कनेक्टेड नहीं है। तो ऐसे केस में यहां पर काम करेगा, यहां पर मदद करेगा हमारी कौन, ये लग एंगल। एक लग एंगल ऊपर लगा दिया, एक नीचे लगा दिया। अब इसके अनकनेक्टेड लेग भी इसके अंदर पार्टिसिपेट कर पा रहे हैं। अब अगर लग एंगल ना यूज करते तो क्या होता, लग एंगल अगर ना यूज करते तो उस केस में हमें क्या करना पड़ता, इनको ज्वाइन करवाने के लिए, लग एंगल अगर यूज ना करते तो इसको ज्वाइन करवाने के लिए ये हमारी गजट प्लेट थी, और ये जो लेंथ ऑफ कनेक्शन है कि इस एंगल सेक्शन को जब हमने इसके ऊपर रखा तो कितनी दूर तक रखे कि ये इतना लोड कैरी कर पाए, तो ये लेंथ ऑफ कनेक्शन ज्यादा बढ़ाना पड़ता, ओवरलैप ज्यादा कराना पड़ता, ज्यादा दूर तक ज्वाइन करवाना पड़ता, तो लेंथ ऑफ कनेक्शन बढ़ जाता। शियर लैग के कारण लेंथ ऑफ कनेक्शन की जरूरत ज्यादा पड़ती, लेंथ ऑफ कनेक्शन की जरूरत ज्यादा पड़ती, क्योंकि शियर लैग में हो क्या रहा है कि एरिया सिर्फ और सिर्फ ये वाला पार्टिसिपेट कर रहा है, ये एरिया तो पार्टिसिपेट कर ही नहीं रहा। तो जिस वजह से हम तो कह रहे थे कि ये, ये चैनल सेक्शन यूज कर लीजिए, इस चैनल सेक्शन का ओवरऑल इतना एरिया है जो कि स्ट्रेंथ में कंट्रीब्यूट करेगा। अब हम कह रहे हैं भाई कर ही नहीं रहा है ये, इतना एरिया है ही नहीं, तो फिर कैसे इस एरिया को यूज में लेके आए? तो नेट एरिया में ये तभी कंट्रीब्यूट कर पाएगा जब हम यहाँ पर लग एंगल्स यूज कर लेंगे, वरना इसमें शियर लैग का इफेक्ट आ जाएगा, तो वो शियर लैग इफेक्ट को कंसिडर करना पड़ेगा। तो अब हमने यहाँ पर इसकी लेंथ ज्यादा ना देनी पड़े, हमें लेंथ ऑफ कनेक्शन ज्यादा ना हो जाए, इसके लिए लग एंगल यूज कर लेंगे। लग एंगल होने से क्या होगा कि लेंथ ऑफ कनेक्शन कम देनी पड़ेगी, इस एंगल को, इस चैनल सेक्शन को इस गजट प्लेट पर कम दूरी तक ओवरलैप करवा के ही काम चल जाएगा। तो लेंथ ऑफ कनेक्शन रिड्यूस हुआ, एफिशिएंसी इंक्रीज हुई हमारे जॉइंट की, और ओवरऑल यहाँ पर शियर लैग इफेक्ट जो है वो भी एलिमिनेट हो जाता है इससे। अब ये आ गया लेग एंगल का यूज, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, जब भी हम एरियाज कैलकुलेट करेंगे ना, टेंशन मेंबर के अंदर एरियाज कैलकुलेट करेंगे ना, जैसे कि एक आपके पास एक प्लेट थी, उसके ऊपर एक एंगल सेक्शन लगा हुआ है, तो अब इस केस में इस एंगल सेक्शन के ऊपर जो लोड आ रहा है ना, उस लोड के लिए पूरा एरिया A1 plus A2 नहीं कंसीडर किया जाएगा। जो टोटल एरिया होगा या नेट एरिया होगा वो A1 plus A2 नहीं कंसीडर करेंगे। A1 A2 क्या है? A1 इस कनेक्टेड वाले लेग का एरिया, A2 unconnected वाले लेग का एरिया, तो पूरा नहीं कंसीडर करेंगे। हम कहेंगे कि नेट एरिया जो होगा वो कितना होगा, वो नेट एरिया A1 plus कुछ k टाइम्स ऑफ A2 होगा। अनकनेक्टेड लेग के अंदर शियर लेग का इफेक्ट कंसीडर करेंगे हम, ये याद रखना है आपको। अब आगे बढ़ते हैं। सो लोड कैरिंग कैपेसिटी किसी टेंशन मेंबर की कैलकुलेट करनी है तो उस केस में हम कहेंगे कि वो एक्सियल टेंशन में कितना स्ट्रेस ले सकता है, इंटू नेट एरिया कर लीजिए। लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो F Y upon one point one gross area के करस्पॉन्डिंग, नेट एरिया के corresponding point nine F U upon one point two five, ये आप कंसीडर करते हैं। रिवेटिंग के केस में हम कैलकुलेट ऑलरेडी कर चुके हैं कि load carrying capacity of plate कैसे पता करना है। लोड कैरिंग कैपेसिटी अगर एंगल सेक्शंस के लिए पता करेंगे तो उस केस में देखिएगा क्या होता है। अगर सिंगल एंगल टेंशन मेंबर है जो कि गजट प्लेट से कनेक्ट हुआ, तो सिंगल एंगल टेंशन मेंबर अगर गजट प्लेट से कनेक्टेड है तो उस केस में उसका नेट एरिया कंसीडर किया जाएगा A one plus K times of A two, जहां पर शियर लैग इफेक्ट की value three A one upon three A one plus A two के बराबर कंसीडर करेंगे। ए वन ए टू क्या है? ए वन ए टू है ये जो कनेक्टेड लेग वाला एरिया और ए टू अनकनेक्टेड वाले लेग का एरिया, ये कंसीडर किए जाएंगे। अब इनकी वैल्यूज कैलकुलेट करने के लिए ए में से टी माइनस कर दीजिए, इंटू ए में से डी माइनस करके थिकनेस से मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये छोटा सा ट्रायंगल अलग से हटा दीजिए, तो A minus D into minus T by two into T. Unconnected leg के लिए सिमिलरली आप पता कर सकते हैं और वहां रिवेट वाला होल नहीं है। तो three A one upon three A one plus A two आपको याद रखना है। अगर दो एंगल्स को बैक टू बैक प्लेस किया गया, बीच में एक टैक रिवेट भी लगाई गई, तो उस केस में five A one upon five A one plus A two हो जाएगा। अगर टैक रिवेट बीच में नहीं लगाई गई तो उस केस में ये इंडिविजुअली बिहेव करेंगे पिछले केस की तरह, three A one upon three A one plus A two. Next case आ जाता है गजट प्लेट के ऑपोजिट साइड में हमने एंगल सेक्शन जब यूज कर लिए तो उस केस में A one plus K times of A two आपको याद रखना रखा हुआ है आपने, और के की वैल्यू बस वन आप याद रख लीजिएगा, सिंपल यही पुट करना है। Effective area of plate girder, tension वाला, कंप्रेशन वाला, ये ऑलरेडी देख चुके। चलें नेक्स्ट आगे बात करते हैं रूफ ट्रस। रूफ ट्रस के अंदर डेफिनेशन याद रखनी है आपको। परलिन क्या होते हैं? परलिन ऐसे हॉरिजॉन्टल मेंबर हैं जिनको बीम की तरह डिजाइन करते हैं, ट्रसेस के अक्रॉस ये चलते चले जाते हैं। एक ट्रस ये हो गया, दूसरा ट्रस ये हो गया, तीसरा ट्रस ये हो गया, इनके अक्रॉस ऐसे ये चल रहे हैं। Horizontal beam spanning between the adjacent trusses. फिर उसके बाद आते हैं एपेक्स। एपेक्स कहते हैं इस टॉप वाले पॉइंट को। फिर उसके बाद आते हैं हमारे बियरिंग। बियरिंग मतलब वो सपोर्ट जहां पर ट्रस का लोड ट्रांसफर हो रहा है, तो इस दीवार पे या कॉलम्स पे ट्रांसफर ये हो रहा है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आते हैं हमारे पास बॉटम कोड्स। बॉटम कोड मतलब ये वाली जो कोड आपके पास आ गई, इसको बॉटम कोड बोल देते हैं। कैंटिलीवर्ड पोर्शन, इस सपोर्ट के बियॉन्ड जितना जा रहा है वो कैंटिलीवर्ड पोर्शन हो गया, ये कैंटिलीवर्ड स्ट्रट कहलाएगा यहाँ पर। फिर उसके बाद आती है कॉर्ड। कॉर्ड में आपके पास ये एक टॉप कोड आ गई, ये दूसरी टॉप कोड जिन्हें राफ्टर्स के नाम से हम जानते हैं। ये मेन मेंबर्स हैं जो कि ज्वाइन करवा, ये इस ट्राइंगल को फॉर्म कर रहे हैं, ट्रस को फॉर्म कर रहे हैं। फिर उसके बाद आते हैं हील। तो हील वो पॉइंट है जिसके ऊपर आपके टॉप कोड और बॉटम कोड जो हैं वो इंटरसेक्ट करते हैं या फिर मिलते हैं। अब इंटर को, ये आपके पास टॉप, ये बॉटम, यहाँ पे आके ये इंटरसेक्ट हुए तो ये हील कहलाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन आ जाता है जॉइंट। जॉइंट आपको यहाँ पर ये दिखाई दे रहे हैं, जॉइंट्स या नोड्स जहां पर ये राफ्टर और ये मेंबर्स जो हैं ये मिल रहे हैं। Point of intersection of one or more webs within a chord. Node या node point, point of intersection of two or more members, दो या दो से ज्यादा मेंबर्स जैसे कि इस केस में यहां पर मिल रहे हैं तो ये नोड कहलाएगा या नोड पॉइंट कहलाएगा। नॉमिनल स्पान जो आपका होता है, nominal span distance between outside edges of the supports या वॉल प्लेट्स, वॉल प्लेट्स या सपोर्ट्स के बाहर का जो डिस्टेंस है। क्लियर स्पान अंदर का डिस्टेंस सपोर्ट्स के जो होता है वो क्लियर स्पान। ओवरहैंग जितना पोर्शन एक्स्ट्रा जा रहा है उसको ओवरहैंग बोल सकते हैं। अब ओवरहैंग के अंदर पैनल किसको बोलते हैं? पैनल दो जॉइंट्स के बीच का जो डिस्टेंस है यहाँ पर, ये आपके पास ये पैनल्स आ जाते हैं। प्लम कट क्या होता है कि अगर आपने किसी मेंबर को ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में कट कर दिया, जैसे आपने इस मेंबर को ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में कट किया तो ये प्लम कट है। अगर आप इसे स्क्वायर कट करते तो मतलब ऐसे ला करके इसको स्क्वायर कट करते, जैसे ये मेंबर आ रहा था। इस मेंबर को कट करने के दो तरीके हो सकते हैं, एक तो प्लम कट, प्लम कट करने का मतलब अब इसकी शेप कुछ ऐसी हो जाएगी। दूसरा हो सकता था स्क्वायर कट, कि मेंबर आपका ऐसे आ रहा था और इसको आपने ऐसे कट कर दिया, स्क्वायर कट कर दिया। तो प्लम कट या स्क्वायर कट, I hope आपको समझ में आ गए होंगे वर्टिकल डायरेक्शन में। सोफिट और फेशिया जो सामने से दिखता है हमें जो पोर्शन, that is fascia, नीचे से देखेंगे वो सोफिट वाला पोर्शन कहलाता है। फिर आते हैं हम स्प्लाइस पॉइंट, स्प्लाइस पॉइंट मतलब जहां पर ये वाली राफ्टर, ये राफ्टर था, ये आपके पास था, यहाँ पर कॉर्ड था, सॉरी राफ्टर नहीं कॉर्ड, ये जो बॉटम कॉर्ड थी इनको ज्वाइन करवा दिया स्प्लाइस प्लेट की मदद से, तो स्प्लाइस पॉइंट हो गया वो। स्क्वायर कट अभी अभी हमने जस्ट डिस्कस ही किया है। टॉप कॉर्ड राफ्टर हो गया। स्टब एंड किसको बोल देते हैं? स्टब एंड मतलब वो ट्रायंगल पूरा हुआ नहीं, ये जो ट्रस का पूरा ट्रायंगल नहीं हुआ, इसकी जगह अगर इधर वाला ट्रस मैं हटा देता, इधर से इधर वाला ट्रस अगर मैं हटा देता, तो इस केस में अब ये एंड क्या हो जाता, स्टब एंड हो जाता। अब ट्रस हमारा लास्ट से बस ऐसा ही दिखता, पूरा ट्रायंगल नहीं फॉर्म होता। यहीं पर सपोर्ट्स लगा देते, दीवारें अगर हम लगा देते तो ये स्टब एंड कहलाता। वेब ऑलरेडी डिस्कस कर लिया हमने। टाइप्स ऑफ रूफ ट्रसेस कुछ आप खुद से ये होमवर्क में रीड कर सकते हैं, इतना एज सच इनसे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अभी तक नहीं आए हैं। देन क्वेश्चंस किस किस से रिलेटेड पूछे हुए हैं। लाइव लोड लास्ट ईयर इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। लाइव लोड की अगर हम बात करें तो स्लोप ऑफ रूफ ट्रस अगर 10 डिग्री से कम है तो लाइव लोड 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर कंसीडर किया जाएगा। अगर 10 से ज़्यादा है तो जितना ज़्यादा है, क्वेश्चन में मान लीजिए आपको दे दिया कि 15 डिग्री है तो 15 माइनस दस, 5 डिग्री ज़्यादा है वो, तो 0.75 माइनस 0.01 इंटू वो जो एक्सेस वाली वैल्यू है। लाइव लोड की वैल्यू अगर 20 डिग्री से ज़्यादा है, अगर वो ट्रस का एंगल 20 डिग्री से ज़्यादा है तो उस केस में थीटा माइनस टेन कर देंगे आप यहाँ पर। So live load is reduced by 20 newton per meter square for each one degree above 10. ये आप याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट्स फॉर्म में भी पूछ सकता है आपसे। लाइव लोड 0.4 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। स्नो लोड की वैल्यू 2.5 न्यूटन पर metre square for 1 mm depth of snow. और अगर स्लोप 50 से ज़्यादा है तो स्नो लोड को कैलकुलेट करने की आपकी ज़रूरत नहीं है। Dead load L by three plus six आप कंसीडर कर सकते हैं। लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आया था वो कुछ इस प्रकार से था कि दो परलिन के बीच का डिस्टेंस आपको दे रखा था, तो एक परलिन ये, दूसरा परलिन ये, इनके बीच के डिस्टेंस दे रखे हैं, दो ट्रसेस के बीच का डिस्टेंस दे रखा था आपको। तो इस केस में देखिए, एक परलिन ये, दूसरा परलिन ये, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आपको दे दिया, एक ट्रस ये, दूसरा ट्रस ये, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आपको ये दे दिया, तो इस पैनल के डायमेंशंस आ जाएंगे आपके पास। बाकी लोड्स की वैल्यू आपको क्वेश्चन के अंदर दे रखी थी, वो कैलकुलेट करनी थी, और साथ ही साथ में जो आप लोड कैलकुलेट करेंगे उसके अंदर 30 डिग्री का एंगल आपको दिया हुआ था रूफ ट्रस का, तो उसके लिए ये डिडक्शन भी करना था। 20 न्यूटन का डिडक्शन जो आप करते हैं 20 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर फॉर हर एक डिग्री के लिए, वो डिडक्शन करने थे बस इसमें। फिर स्पेसिफिकेशंस ऑफ ट्रस के अंदर next objective statement based questions, वो आपसे ये पूछ सकता है कि कॉस्ट ऑफ ट्रस जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है स्पेसिंग के, जितना दूर दूर बनाएंगे ट्रसेस को दूर दूर रखेंगे, जैसे इस केस में देखिए कि ये वाला ट्रस इस ट्रस से जितना दूर दूर होगा उतना ही कॉस्ट कम होगा।
Cost of purlin is directly proportional to square of spacing of trusses, कि जितना ज्यादा ट्रस के बीच में स्पेसिंग रखेंगे, इस ट्रस से इस ट्रस की, इस ट्रस से इस ट्रस की स्पेसिंग जितनी दूर रहेगी उतना ही इन परलिन्स का कॉस्ट बढ़ जाएगा। तो परलिन्स का कॉस्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ स्पेसिंग के। The cost of roof covering is directly proportional to spacing of truss. तो जितनी ज़्यादा ये स्पेसिंग होगी उतना ही ये जो रूफ कवरिंग है वो भी स्ट्रॉन्ग देनी पड़ेगी हमें, तो उसका भी उतना ही ज़्यादा बढ़ जाएगा ये रूफ स्पेसिंग के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ओवरऑल कॉस्ट को मिनिमाइज करने का तरीका क्या है? Twice the cost of purlin plus roof covering should be equal to cost of truss. ये आपको यहां पर याद रखना है। ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। Steel design की पीडीएफ जो है वो ऑलरेडी टेलीग्राम पर अपलोडेड है, same PDF as it is आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और नेक्स्ट पीडीएफ जो हमारी एक इरिगेशन इंजीनियरिंग की बची विद क्वेश्चंस वाली, वो मैं अपलोड कर दूंगा अभी थोड़ी देर में। एंड क्वेश्चंस जो भी हमारे यहाँ Steel Design के questions objective point of view से, क्योंकि हमने बहुत सारे कोडल प्रोविजन यहाँ देखे, उन्हीं कोडल प्रोविजन को क्वेश्चंस की फॉर्मेट के अंदर एक बार फिर से हम देखेंगे। तो उस सेशन के लिए स्टे ट्यून्ड, आपको मैं अपडेट कर दूंगा वो सेशन कब होने वाला है। आरसीसी और steel दोनों के कोड के प्रोविजंस इंपॉर्टेंट है, या तो ये करेंगे एक दिन में दोनों ही कर लेंगे, या दो दिन अडॉप्ट कर लेंगे, एक एक दिन उनके सेशंस हम कर लेंगे। थैंक यू सो मच और मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। अगर आपने इस सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो आप इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। मेरा नाम है sandeep jyani, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।